हाँ जी, चलो भाई, आखिर वो दिन आ ही गया जब हम लोगों को स्टार्ट करना है रिवीजन। पहला चैप्टर पहला चैप्टर नो डाउट हम डेरिवेटिव से पहला चैप्टर लेते हैं और अगला चैप्टर जो फॉरेक्स का होगा, शेड्यूल आपको पता है कब फॉरेक्स रिवीजन होने वाला है। तो उस फॉरेक्स में देखो, रिवीजन में दो बातें याद रखना है, आपको टेस्ट देना ही होगा और टेस्ट देना है तो वो कहाँ मिलेगा, इस डेरिवेटिव का आप रिवीजन करोगे, उसके बाद आप टेस्ट के लिए तैयार हो जाओगे। तो अगला जब रिवीजन आएगा उसके डिस्क्रिप्शन में जब चेक करोगे तो उसमें जो पिछला रिवीजन हुआ है, मतलब ये वाला चैप्टर डेरिवेटिव, उसका टेस्ट पेपर होगा, ठीक है, ताकि आपका रिवीजन हो गया है, उसके बाद आप टेस्ट के लिए तैयार हो। दूसरा है कि कुछ क्वेश्चंस जो है वो नए आए हुए हैं, तो सर वो यहाँ कवर्ड है क्या, नए क्वेश्चन को हमें थोड़े अच्छे से करना पड़ेगा, तो वो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक करोगे तो उस नए क्वेश्चन की, उन नए क्वेश्चंस की लिंक आपको मिल जाएगी, वो आपको अलग से करना है रिवीजन वीडियो के अलावा, ठीक है। और क्या डाल रखा है डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में मैंने और डाल रखा है कि हम थोड़ा फास्ट फास्ट चलेंगे, रिवीजन चल रहा है, पर कुछ बच्चों को ऐसा लगता नहीं हमको ये डिटेल में समझना है, तो वो डिटेल में समझना है तो उसका भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है कि कोई कॉन्सेप्ट में थोड़ा स्पीड से चल रहा हूँ पर आपको समझ में नहीं आया, तो वो वीडियो, वो वीडियो अगर मेरे यूट्यूब में डला हुआ है, वो कॉन्सेप्ट्स अगर यूट्यूब चैनल में है तो वो आपको मिल जाएगा, वो आपको डिस्क्रिप्शन में चेक करना होगा, ठीक है जी, ठीक है सर। चाहे वो क्वेश्चन ही क्यों ना हो, क्वेश्चन भी मैंने डिटेल में समझा रखा है, तो क्वेश्चन नंबर करके मैं वहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा बेटे, तो वो आपको मिल जाएगा। बस यही कुछ बातें याद रखना है रिवीजन में। आ, मैं ये मान के चलूँगा कि आप रिवीजन कर रहे हो, आप पहली बार मुझसे नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है जी, हाँ जी सर। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग Derivatives. पूरा कंप्लीट रिवीजन है, थोड़ा सा टाइम लगेगा रिवीजन में, पर कंप्लीट है, सारे क्वेश्चंस कवर कर लिया है मैंने आपके स्टडी मटेरियल के और एग्जाम के भी, कॉन्सेप्ट है और कॉन्सेप्ट के साथ क्वेश्चंस भी करें। तो हम आखिर डेरिवेटिव समझने की एक बार फिर से कोशिश करें। बहुत कुछ लिखा हुआ है आगे, बहुत कुछ लिखा हुआ है, पर वो जो बहुत कुछ लिखा है उसको रीड करने के पहले हमें थोड़ा बहुत तो समझना ज़रूरी है। नो डाउट आपको आता है, पर रिवाइज कर ले तो हाँ सर रिवाइज हो जाए तो मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तैयार हो जी? यस।
एक पर्सन है राम, राम को क्या लग रहा है कि शेयर का मा-, शेयर प्राइस किसी भी एक पर्टिकुलर कंपनी का शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है, ठीक है, शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है, तो राम प्रॉफिट कैसे कमा सकता है सर? मार्केट से शेयर खरीद कर रख ले आज और कुछ समय बाद, और मान लो आज शेयर का प्राइस कितना है, आज ले ही लेते, इसको बोलो सी एम पी मतलब करंट मार्केट प्राइस, आज एक सौ दस रुपये। अगर शेयर का प्राइस आज एक सौ दस रुपये और राम को ऐसा लग रहा है कि आज से कुछ समय बाद, आज से तीन महीने बाद शेयर का प्राइस बढ़ेगा, तो राम प्रॉफिट कैसे कमाएगा सर? सर सीधी सी बात है, आज शेयर खरीदेगा, तीन महीने बाद मान लो शेयर का प्राइस वन फिफ्टी हो गया तो वन वन ज़ीरो का परचेस किया और वन फिफ्टी का बेच देगा, चालीस रुपए की कमाई हो जाएगी मान लो। और अगर शेयर का प्राइस गिर गया तो, अगर शेयर का प्राइस पचास रुपए हो गया, फिफ्टी रुपीज़ हो गया, क्या करोगे? हाँ सर, इसमें तो राम को लॉस हो जाएगा। राम के साथ समस्या ये है, वो प्रॉफिट तो कमाना चाहता है, बोले प्रॉफिट हो जाए तो बहुत है, पर लॉस रिस्क नहीं लेना चाहता। समस्या यही है, प्रॉफिट हो जाए तो वो मेरा, पर लॉस हो तो मैं उसको बियर नहीं करना चाहता, भैया लॉस नहीं, बस प्रॉफिट प्रॉफिट हो जाए, काश ऐसा हो। क्या ऐसा हो सकता है? हाँ। और किसके हेल्प से? Derivatives के हेल्प से। वही मैं समझाने जा रहा हूँ, बिल्कुल धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। रिवीजन है, मैं जानता हूँ रिवीजन है, पर रिवीजन मतलब मैं हवा में तो नहीं पढ़ा सकता ना सारी चीज़ें। ठीक है सर, तो सर क्या करें? अब बीच में कौन आया? बीच में आ गया स्टॉक एक्सचेंज। आगे जो लिखा हुआ ना सब यही डिस्कस हो जाएगा। स्टॉक एक्सचेंज बोलता है कि साहब राम, आप चिंता मत करो, आपको लॉस वॉस नहीं होने वाला। अगर शेयर का प्राइस चालीस रुपए हो गया, मान लो आपने एक सौ दस का शेयर खरीदा और तीन महीने बाद शेयर का प्राइस चालीस हो गया, तो बोले लॉस होगा ना, आप लॉस की चिंता मत करो, आपको प्रॉफिट ही होगा। बोले कैसे? बोले एक काम करते हैं हम लोग, अब सुनना बेटे, राम स्टॉक एक्सचेंज के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, कॉन्ट्रैक्ट। और कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा होगा? कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा होगा कि राम, आप आज से, आपको लग रहा ना शेयर का प्राइस बढ़ेगा, तो बोले आज मत खरीदिए शेयर, आज से तीन महीने बाद आना और यही शेयर हम आपको कम दामों में दे देंगे। मार्केट में प्राइस कुछ भी हो वो उससे हमें कोई मतलब नहीं, चलो ना कॉन्ट्रैक्ट बना ही लेते हैं, टेंशन क्यों ले रहे। तो क्या लिखा है? बोले राम, इस कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है Ram has right To buy share after three months at rupees, चलो और कम में दे देंगे 106। आज मार्केट में प्राइस क्या, उससे भी हमको कोई मतलब नहीं। राम एक कॉन्ट्रैक्ट बनाया जा रहा और उस कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कि राम आपके पास राइट है कि आज से 3 महीने बाद आप यही शेयर जो आपको लग रहा है ना शेयर, यही शेयर हम आपको 106 में दे देंगे, 106 रुपए में दे देंगे। राम कहता अच्छा, बोले हाँ, और आज बोले, बोले बस आज आपको कॉन्ट्रैक्ट करना साहब और कुछ नहीं करना। बोले ठीक है, ये भी हो गया। चलो जी कॉन्ट्रैक्ट बन गया। और इस कॉन्ट्रैक्ट में राम ने कहा अच्छे से सोच लो, अगर शेयर का प्राइस बढ़ा, शेयर का प्राइस मार्केट में बढ़ गया, 200 रुपये हो गया, तो बोले ठीक है मैं आपसे शेयर खरीद लूँगा 106 रुपये में, वो भी मुझे आज नहीं खरीदना, 3 महीने बाद खरीदना। लेकिन बोले अगर शेयर का प्राइस 50 रुपीज़ हो गया तो, तो स्टॉक राम से कह रहा कि मत आना ना भाई, मत खरीदना हमसे। हमने कहा वाह, इससे अच्छी बात तो हो ही नहीं सकती। ठीक है, अब हुआ क्या, अब राम ने कहा कि इसके लिए कुछ पैसे लगे। बोले हाँ इसके लिए कुछ पैसे देने पड़ेंगे। बोले अच्छा, बोले हाँ, और बोले ज़्यादा नहीं, इस कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू आपको देना पड़ेगा, और बोले आपको सिर्फ और सिर्फ 8 रुपये देना पड़ेगा। सर ये 8 रुपये कहाँ से आया? मन से लिख रहा हूँ सारी चीज़ें। और इसको मालूम है क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है प्रीमियम अमाउंट, प्रीमियम। और ये सर ये कब देना होता है? ये आज ही देना पड़ेगा कि हाँ बेटे जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है उस दिन देना पड़ेगा। इट मीन्स राम अपने जेब से ये जो कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है ना इसकी वैल्यू देना पड़ेगा। अब वो कॉन्ट्रैक्ट की रिसिप्ट मुझे मिली, ये रिसिप्ट मुझे मिली, मैं राम हूँ, ये रिसिप्ट मुझे मिली और बदले में मैंने 8 रुपये दे दिया। किसको दिया? स्टॉक एक्सचेंज को। उसका आगे क्या होगा वो बाद में सोचेंगे। और ये रिसिप्ट मुझे मिल गई और 3 महीने बाद ये रिसिप्ट, ये कॉन्ट्रैक्ट पेपर लेके मैं स्टॉक एक्सचेंज के पास जाऊंगा और उससे शेयर 106 रुपये में खरीद लूंगा, टेंशन खत्म। और मार्केट में जितना भी प्राइस बढ़ जाए मैं तो खुशी का ठिकाना नहीं। सर अगर शेयर का प्राइस कम हो गया तो 40 रुपये हो गया तो, तो राम कहता फिर तो मैं जाऊंगा ही नहीं। पर हाँ उस कंडीशन में मेरा लॉस है, और कितने का लॉस है? 8 रुपये का।
यहाँ तक ठीक? हाँ सर। अच्छा सर, सर एक बात बताओ, इसकी इस, इस ये जो रिसिप्ट है, इसको रिसिप्ट, इसके लिए आपने पैसा कितना दिया? इसके लिए मैंने आठ रुपये ही दिया। मेरा सर तीन महीने बाद आप लेकर जाओगे? हाँ सर। ये रिसिप्ट आप ही लेके जाओगे कि कोई और भी लेकर जा सकता है? कोई और भी लेकर जा सकता है, ठीक है, तो खुशी का ठिकाना नहीं। अगले दिन आठ रुपये दिया है, किसने दिया है इसका आठ रुपये? राम ने दिया। किसको? स्टॉक एक्सचेंज को। आठ रुपये में खरीदा है ये रिसिप्ट। और कितने महीने बाद जाना? तीन महीने बाद। अगले ही दिन शेयर की प्राइस एक सौ चालीस रुपये हो गई। आज कितनी प्राइस है? एक सौ दस, और कितनी हो गई? एक सौ चालीस, वन फोर जीरो। शेयर का प्राइस एक सौ चालीस हो गया। एक पर्सन आया, राम से बोलता, राम राम ये रिसिप्ट मुझे बेच दो। बेच सकते हो ना, कोई दिक्कत नहीं है। बोले हाँ मैं बेच सकता हूँ। बोले मैं चला जाऊंगा तीन महीने बाद, प्लीज़ मुझे दे दो। और आपने इसको कितने में खरीदा रिसिप्ट? बोले आठ रुपये में। तो बोले ठीक है मैं आठ रुपये दे देता हूँ आपको। राम कहता नहीं भाई नहीं, इस रिसिप्ट की वैल्यू अब बढ़ गई है। क्यों बढ़ गई है? क्योंकि शेयर का प्राइस बढ़ गया है। इट मीन्स इस रिसिप्ट की वैल्यू डिराइव कहाँ से हो रही है? शेयर के प्राइस से। शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो इसकी भी वैल्यू बढ़ेगी। इसका नाम क्या है? डेरिवेटिव। ये क्या है? ये एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, जिसके पास जाएगा किस वो स्टॉक एक्सचेंज के पास जाके, पर ये इसकी वैल्यू बढ़ती है या कम होती है वो डिपेंड किस पे करता है। इसकी कोई वैल्यू है वो किस, ये डिराइव कहाँ से होती है इसकी वैल्यू? अंडरलाइंग एसेट, वो शेयर भी हो सकता है, गोल्ड भी हो सकता है, सिल्वर भी हो सकता है। मैं मीनिंग समझाने की कोशिश कर रहा हूँ जो बुक में लिखा है, हालांकि कुछ नहीं है, शर्त लगी है और उस शर्त के लिए आपने पैसे दिए, लॉटरी की टिकट खरीदा आपने, आठ रुपए दे चुके हो, प्राइस बढ़ेगा तो हम जीत जाएंगे, और प्राइस कम हुआ तो बस आठ रुपए तो दिया भैया, लॉस हो जाएगा, क्या फर्क पड़ता। अल्टीमेटली शर्त ही लगा रहा है। ठीक है, एक बार रीड कर ले। अभी क्या किया है? अभी कुछ नहीं किया, मैंने एक एक चीज डिस्कस करूंगा। अभी हमने क्या समझने की कोशिश किया है? डेरिवेटिव। डेरिवेटिव क्या है अगर ठीक से देखोगे, हाँ जी सुनोगे, डेरिवेटिव क्या है? तो डेरिवेटिव के लिखे, डेरिवेटिव एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है और इसकी जो वैल्यू है वो डिराइव करती है कहाँ से? अंडरलाइंग एसेट्स। जिन्होंने जिन्होंने मुझसे क्लास लिया वो कॉपी खोल के बैठ जाए, यही तो लिखा है सब कुछ। और अंडरलाइंग एसेट में शेयर भी आ सकता है, stock, bonds, currency, stock index वगैरह। हालांकि डेरिवेटिव क्या है? बैटिंग करने का एक इंस्ट्रूमेंट है। ठीक है, अभी क्या पढ़ रहा है? अभी सिर्फ हम डेरिवेटिव डिस्कशन कर रहे हैं। अब डेरिवेटिव में हमें क्या करना है? वैसे डेरिवेटिव में तीन चीज़ें पढ़ना होता है, ऑप्शन, फ्यूचर और इंटरेस्ट रेट। इंटरेस्ट रेट के लिए अलग चैप्टर कर दिया, तो हमें दो चीज़ें पढ़ना है इसमें। कौन कौन से कॉन्ट्रैक्ट पढ़ना है? ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट पढ़ना है और forward and future, ultimately future contract पढ़ना है, ऑप्शन और फ्यूचर। ठीक है, अब पहले क्या डिस्कस कर रहा है, पहले कर रहा हूँ ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। उसको हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। तो हमें एक तो Besics डिस्कस करना है, दूसरा ऑप्शन का वैल्यू डिस्कस करना और Option Strategy डिस्कस करना। ये वाला जो है ना, ये इंपॉर्टेंट है, वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन इंपॉर्टेंट है। Besics में तो कुछ है ही नहीं है कि अब देखते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या दिखना है, Besics पढ़ना जरूरी, समझना जरूरी। तो ठीक है सर, Besics ही कर ले सबसे पहले। यस, यहाँ यहाँ मैं डिस्कस कर रहा हूँ, इसी चार्ट में सब कुछ समझाने की कोशिश करूँगा आपको। ठीक है जी, तो यहाँ तक अभी स्टोरी चल रही थी। एक्चुअली ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ना, इस कॉन्ट्रैक्ट का नाम क्या है सर? इस कॉन्ट्रैक्ट का नाम है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। और राम को क्या लग रहा था? राम को लग रहा था कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा। अगर इसको बढ़ेगा, ऐसा लग रहा है कि बढ़ेगा, तो ये जो ऑप्शन खरीदेगा इसका नाम है, ऑप्शन का नाम है call option. It means sir, जब हमें ऐसा लगता है कि प्राइस बढ़ने वाला है तो हम कॉल ऑप्शन खरीद लेते हैं, जब ऐसा लगता है कि प्राइस गिरने वाला है तो पुट ऑप्शन खरीद लेते हैं। सर बस एक बात और पूछना चाहते हैं कि आज से तीन महीने बाद शेयर का प्राइस मान लो बढ़ गया तो राम को फायदा हो जाएगा। हाँ, राम को शेयर मिल जाएगा। और कितने में मिलेगा सर? एक सौ छह रुपए में। हालांकि इसको स्ट्राइक प्राइस या फिर एक्सरसाइज प्राइस बोलते हैं। स्ट्राइक प्राइस, जिस रेट पर शेयर खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है उस रेट को हम यहाँ ऑप्शन में क्या नाम देते हैं? एक्सरसाइज प्राइस या स्ट्राइक प्राइस। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आ गई। तो सर राम को हंड्रेड परसेंट श्योर है कि तीन महीने बाद एक सौ छह रुपये में शेयर मिल जाएगा। हाँ, तो सर शेयर लाकर कौन देगा? Stock exchange. Sir stock exchange कोई शेयर बेचने का काम थोड़ी नहीं करता, वो तो ब्रोकर है। हाँ बेटे, उसको कोई और पर्सन डिलीवर करेगा, ये पर्सन डिलीवर करेगा। इसका नाम क्या लिख दूं? श्याम। It means Shyam कहता है कि स्टॉक एक्सचेंज आप चिंता ना करो, अगर शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो स्टॉक एक्सचेंज आपको टेंशन, मैं कहीं से भी शेयर ला कर दूंगा। It means अगर शेयर का प्राइस 150 हो गया मार्केट में तो मैं 150 का शेयर खरीदूंगा मार्केट से, कोई दिक्कत नहीं, और कितने में दे दूंगा? 106 में दे दूंगा। राम आप चिंता मत करो, ये आपको शेयर नहीं चाहिए ना तो मैं पैसे ही दे दूंगा ना भाई, जितना भी आपका मेरा 150 माइनस 106, आपका प्रॉफिट कितने का हो रहा था राम? 44 का ना, चलो मुझसे 44 रुपया ले लो, शेयर नहीं तो 44, ऐसा भी कर सकते हैं और ऐसा ही होता अक्सर।
कैश सेटलमेंट ही होता है। पर ठीक है, मैं मसाला लगाकर समझ, एक्चुअली पूरी बात समझ में आ जाए तो ठीक है। सर अगर बोले हाँ 150 हुआ तो मैं 150 में खरीद कर आपको 106 रुपये में दे दूंगा, बात खत्म। और अगर शेयर का प्राइस 40 रुपये हुआ तो बोले 40 रुपये हुआ तो मैं 40 में खरीद कर राम को फोर्स करूंगा कि राम आप मुझसे ये शेयर 106 में खरीद लीजिए। भाई साहब श्याम ऐसा कर ही नहीं सकता। It means Ram के पास राइट है, चाहो तो वो आए चाहो तो ना आए। और आएगा कब? जब शेयर का प्राइस बढ़ेगा, 150 रहेगा। और अगर 40 हुआ तो राम के प्रेशर नहीं डाल सकते, राम का ऑब्लिगेशन नहीं है। अच्छा, it means Shyam के पास ये राइट नहीं है कि वो उसको बुला ले। सर तो श्याम का तो लॉस ही लॉस है। हाँ ना बेटे, श्याम को पूरी तरह से कॉन्फिडेंस है कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा नहीं, कम ही होने वाला। इसलिए श्याम क्या करता है, बोलता है ठीक है जी राम आएगा तो बता देना, मैं शेयर मार्केट से खरीद के डिलीवर कर दूंगा। पर वो जो है कॉन्ट्रैक्ट का पैसा, जो प्रीमियम अमाउंट है, वो स्टॉक एक्सचेंज आप नहीं रखोगे, वो किसको ट्रांसफर हो जाएगा? श्याम को ट्रांसफर हो जाएगा। श्याम के पास ये 8 रुपये मिल जाएगा। किसको मिलेगा? श्याम को। हालांकि इसका नाम है, और इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है ऑप्शन राइटर या ऑप्शन सेलर भी बोलते हैं। ऑप्शन राइटर अच्छा है। और सर इसको क्या बोलते हैं? इसका नाम है ऑप्शन होल्डर। ठीक है जी, यहाँ तक राम को कितना मिला? 8 रुपए। शेयर का प्राइस 150 हुआ तो भाई राम क्या करेगा? मार्केट से खरीदेगा, श्याम को दे देगा। 8 रुपये तो मिल चुका है, तो भी राम को महंगे में खरीद के सस्ते में देना ही पड़ेगा 106। पर अगर शेयर का प्राइस 40 रुपये हुआ, 40 रुपये, तो सोचो राम आएगा ही नहीं, तो श्याम के जेब में कितना है? 8 रुपये। तो मैक्सिमम प्रॉफिट इसको कितने का हो सकता? 8 रुपये का। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई? चलो जल्दी जल्दी बात करते हैं। तो ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में टोटल मिलाकर कितनी पार्टी दिख रही है आपको? सर स्टॉक एक्सचेंज उसको छोड़ दो, दो पार्टी, एक का नाम क्या है? ऑप्शन होल्डर, एक का नाम क्या है? ऑप्शन राइटर। इसके पास राइट है पर ऑब्लिगेशन नहीं है इसका। इसके पास राइट नहीं है साहब, इसका ऑब्लिगेशन है, देना ही पड़ेगा। ठीक, इसका प्रॉफिट कितना हो सकता है? जितना शेयर का प्राइस बढ़ेगा उतना प्रॉफिट, और शेयर का प्राइस कम हुआ, अगर कॉल ऑप्शन की बात करें, प्राइस बढ़ेगा तो अनलिमिटेड प्रॉफिट, और कम हुआ तो लॉस। पर सिर्फ कितने का? अनलिमिटेड लॉस नहीं, सिर्फ प्रीमियम का। और इसका मैक्सिमम प्रॉफिट क्या हो सकता है? प्रीमियम।
इसने एक बार आठ रुपए दिया तो दिया, लगेगा तो जाएगा, नहीं लगेगा तो नहीं जाएगा, और इसका तो अनलिमिटेड लॉस हो सकता है। यहाँ तक ठीक है, ठीक है। और इसके अलावा इसको क्या देना पड़ता, प्रीमियम। ये भाई साहब का रिस्क है, इसलिए इसको क्या जमा करना पड़ता, मार्जिन मनी। ये डिस्कशन करने में टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ इसको मार्जिन मनी जमा करता है। और ये क्या चाहेगा, ये क्या चाहेगा साहब, हो जाए मार्केट बहुत हाई जाए, हाई, और अगर कम भी गया, बहुत कम गया तो भी दिक्कत नहीं, सिर्फ आठ रुपये ही जाने वाला है। It means ये कहेगा बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन हो तो मज़ा आ जाएगा, वॉलेटिलिटी। और ये कहेगा भाई वॉलेटिलिटी कम हो तो ज़्यादा अच्छा, जितना बढ़ेगा ना उतना मैं बर्बाद हो जाऊंगा, ये बोल रहा है। तो दो पार्टी होती है, ऑप्शन भी दो होते हैं। कॉल ऑप्शन, अगर इसको ऐसा लग रहा है कि प्राइस बढ़ेगा तो ये कॉल ऑप्शन भी खरीद सकता है, अगर इसको ऐसा लग रहा है कि प्राइस कम होगा तो ये कौन सा ऑप्शन खरीद सकता है, पुट ऑप्शन। ठीक है, पुट ऑप्शन के विषय में मैं बहुत ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर सकता, पर अभी इतनी बात समझ लो, ये भाई साहब अगर प्राइस बढ़ा तो कॉल ऑप्शन खरीदेगा, अगर प्राइस कम होगा तो पुट ऑप्शन। अ, बच्चे ना गलती क्या करते हैं, वो ऑप्शन राइटर और पुट ऑप्शन होल्डर एक ही समझ लेते हैं। अगर जहां आपको ये दिक्कत है साहब, तो फिर आपको बेसिक की क्लास मेरी देखनी पड़ेगी, जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, जिसको भी ऐसा कंफ्यूजन हो रहा है कि हुआ क्या है, वो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जाकर देखें। तो पढ़े आगे, यस। तो ये पढ़ रहे हैं कि option contract is a contract in which option holder, option holder की मैं बात कर रहा हूँ, उसके पास राइट है बस ऑब्लिगेशन नहीं है। किस चीज़ का राइट है, या तो बाई करने का या सेल करने का underlying asset at pre determined price, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्राइक प्राइस। और प्रीमियम पेड करना पड़ता है एडवांस में, और ये किसको ट्रांसफ़र हो जाता है, ऑप्शन राइटर को ट्रांसफ़र हो जाता है। ये डिस्कशन हो चुका है, आगे बढ़ रहे हैं। तो कितने पार्टी होती है साहब, टोटल मिलाकर दो पार्टीज होती हैं, एक होता ऑप्शन होल्डर और एक होता ऑप्शन राइटर। इसका राइट होता है, इसका ऑब्लिगेशन होता है, इसको प्रीमियम जमा करना होता है ऑप्शन होल्डर को और श्याम को मार्जिन मनी। इसका प्रॉफिट अनलिमिटेड हो सकता पर लॉस सिर्फ प्रीमियम, प्रीमियम दिए बात खत्म। इसको भाई साहब सिर्फ प्रीमियम का फायदा होगा, लॉस तो प्राइस बढ़ेगा तो लॉस तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ये कहेगा कि वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा हो तो मज़ा आएगा, और ये कहेगा वॉलेटिलिटी कम से कम होना चाहिए। ठीक है, ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं? ऑप्शन दो टाइप के होते हैं। एक होता है कॉल। कॉल ऑप्शन में आपको क्या लगता है कि प्राइस बढ़ेगा तो हम कॉल ऑप्शन खरीदेंगे, और हमको ऐसा लग रहा है कि प्राइस कम होगा तो हम कौन सा ऑप्शन खरीदेंगे, पुट ऑप्शन खरीदेंगे। यहाँ तक ठीक है? हाँ बोलो। हाँ जी, वापस आ रहा हूँ।
तो अभी तक हमने रिवीजन में ये बातें डिस्कशन किया था, अब हम लोग आगे चल रहे हैं। आपको पता है सर ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट जो है स्टॉक एक्सचेंज से वो तीन महीने का है, ये जीरो पीरियड, ये तीन महीने, ठीक है। हाँ जी सर, मान लो अगले ही दिन शेयर का प्राइस 150 हो जाए, अगले ही दिन नेक्स्ट डे 150 रुपये शेयर का प्राइस हो गया, 106 में खरीदने की बात हुई थी, अगले ही दिन 150 हो गया, तो क्या राम स्टॉक एक्सचेंज के पास अगले ही दिन जाकर बोल सकता है कि लाओ भाई शेयर दे दो, मैं आज ही एक्सरसाइज करना चाहता हूं, मैं नहीं वेट करना चाहता तीन महीने बाद, आज फायदा दिख रहा तो आज ही एक्सरसाइज कर सकते कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, कि तीन महीने का ही वेट करना पड़ेगा। डिपेंड करता है कि ऑप्शन अमेरिकन है कि यूरोपियन। अमेरिकन ऑप्शन बीच में कभी भी एक्सरसाइज किया जा सकता है अंत तक, एंड तक, पर यूरोपियन ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ लास्ट में एक्सरसाइज किया जा सकता। आप होते तो कौन सा ऑप्शन खरीदने थे, अमेरिकन खरीदते कि यूरोपियन खरीदते? अमेरिकन बीच में कभी भी एक्सरसाइज कर सकते हो और लास्ट में भी कर सकते हो, और जहां फायदा दिख रहा वहां करो। पर यूरोपियन बीच में भले शेयर का प्राइस 200 पहुंच जाए चाहे 2000, आप बीच में एक्सरसाइज नहीं कर सकते, लास्ट में ही कर सकते। तो सर इस हिसाब से अमेरिकन ऑप्शन अच्छा है और हर कोई अमेरिकन ही खरीदेगा ना। हाँ बेटे बिल्कुल सही, लेकिन अमेरिकन ऑप्शन में प्रीमियम ज़्यादा लगता है, ये जो आठ रुपये है ना, हो सकता है ये अठारह लग जाए, तो इसलिए यूरोपियन ऑप्शन सस्ता पड़ता है। देखते तो बस मैंने वही समझा है कि ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं। तो कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन के अलावा ये भी ध्यान देना, ये आएगा आपको जरूरत पड़ेगी इसकी। दो ऑप्शन होते हैं, अमेरिकन और यूरोपियन। तो लिखा है अमेरिकन ऑप्शन, कैश फ्लो के यूरोपियन ऑप्शन कब एक्सरसाइज हो सकता है? ओनली ऑन मैच्योरिटी, जबकि अमेरिकन ऑप्शन कब एक्सरसाइज हो सकता है? पहले भी हो सकता है या फिर ऑन मैच। हालांकि अमेरिकन में प्रीमियम अमाउंट क्या होता है? ज़्यादा होता है। ठीक है जी, एक दो एग्जाम्पल कर लेते हैं, ज़्यादा अच्छा है तो क्या समझ में आ जाएगा। मिस्टर ई इंटरेस्टेड है शेयर खरीदने में। भाई शेयर खरीदने में इंटरेस्टेड है, कोई शेयर खरीदने में क्यों इंटरेस्टेड होगा? सर उसको लग रहा होगा कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा, हाँ, लेकिन डर भी तो है, एफ्रेड। और किस बात का डर है? कहीं शेयर का प्राइस कम ना हो जाए। It means इसको लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा, लेकिन मन में डर है कहीं शेयर का प्राइस कम हो गया तो, तो क्या किया जाए? तो बोले he does not purchase share, बोले शेयर मत खरीदो, कॉल ऑप्शन खरीदो। स्ट्राइक प्राइस कितना? तीन सौ।
थ्री हंड्रेड। अब प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है? Thirty five, premium thirty five. Option कब एक्सरसाइज होगा, कौन सा ऑप्शन है जी? कॉल ऑप्शन है। तो सर तीन सौ से ऊपर जाएगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज कर दिया जाएगा, थ्री हंड्रेड से ऊपर। और बीपी कितने में आएगा सर? भगवान शेयर का प्राइस इतना बढ़ाए कि हमारा जो प्रीमियम गया है वो भी रिकवर हो जाए, मतलब बीपी कितने में आएगा? Three thirty five. तो क्या पूछ रहा है? बीपी निकालिए। और क्या पूछ रहा है? प्रॉफिट लॉस, ये इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर पूछता है प्रॉफिट लॉस। और पे ऑफ मतलब ग्राफ, ग्राफ तो आता ही नहीं है तो हम ग्राफ की बात नहीं करेंगे, देखते हैं। तो बीपी कितने में आएगा? थ्री थर्टी फाइव। और उन्होंने शेयर का प्राइस दिया है कुछ, अगर दो सौ पचास रुपया शेयर कब एक्सरसाइज होगा, कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज, जब तीन सौ से ऊपर जाएगा। टू फिफ्टी हुआ तो एक्सरसाइज नहीं होगा, प्रीमियम का ही loss, premium gross pay off मतलब प्रीमियम से पहले, और प्रीमियम और माइनस होगा, ठीक है। अगर दो सौ सत्तर हुआ तो एक्सरसाइज ही नहीं होगा, अगर दो सौ नब्बे हुआ तो एक्सरसाइज ही नहीं होगा, थ्री हंड्रेड हुआ तो एक्सरसाइज, थ्री ट्वेंटी हुआ, थ्री ट्वेंटी तो एक्सरसाइज होगा। कितना लॉस? ट्वेंटी रुपीज का प्रॉफिट है, प्रॉफिट ट्वेंटी का प्रॉफिट है, लेकिन प्रीमियम भाई जो शुरू में दिया ये तो कब का है? ये ग्रॉस पे ऑफ का मतलब कब? ग्रॉस पे ऑफ का मतलब क्या हुआ? ग्रॉस पे ऑफ का मतलब ये हुआ कि जिस दिन आप ऑप्शन एक्सरसाइज करो उस दिन प्रॉफिट की लॉस, प्रॉफिट बीस का, लेकिन जो शुरू में दिया है वो माइनस करो ना यार, प्रेजेंट वैल्यू पे मत जाना बस, तो फिफ्टीन का लॉस। और यहाँ चालीस का प्रॉफिट, थर्टी फाइव काटने के बाद पाँच का प्रॉफिट। इस तरह से ये स्टेटमेंट में ये आपको आता है तो ये आपको अच्छे से करना पड़ेगा। और एक एग्जांपल लेते हैं, और इस बार पुट ऑप्शन का पे ऑफ वगैरह आपको नहीं आता है, जिसको डिटेल में समझना है तो वो बेसिक मैंने डेमो का डिस्क्रिप्शन डाल रखा है, ठीक है। और एक क्वेश्चन एग्जांपल, मिस्टर जी को लग रहा है कि शेयर का प्राइस क्या होने वाला है, गिरने वाला। तो भाई साहब उन्होंने गिरने वाला है, गोइंग टू फॉल, तो क्या खरीदेंगे? पुट ऑप्शन। कितना एक्सरसाइज प्राइस? फोर हंड्रेड, फोर एटी, और फोर एटी से कम होगा तो फायदा, पुट ऑप्शन, प्राइस गिरेगा तो फायदा। और प्रीमियम कितना गया? चालीस। तो बीपी पूछ रहा है, बीपी मतलब भगवान शेयर का प्राइस कम कर दीजिए और इतना कीजिए कि मेरा जो चालीस जा रहा है वो तो आ जाए, चालीस मुझे प्रीमियम देना पड़ेगा ना, तो बीपी कितने पे आएगा सर? फोर फोर जीरो। और आपको क्या निकालना? प्रॉफिट लॉस, पे ऑफ आता नहीं है, मतलब ग्राफ बनाने के लिए हमको आता नहीं है, तो हम उस मैटर पे बात नहीं करेंगे।
तो देखते हैं बीपी कितने पे आ गया, 440। आपको देखना है ग्रॉस, तो एक्सरसाइज प्राइस कितना, 480 से कम होगा तो एक्सरसाइज। मैं यहाँ लिख लेता हूँ क्योंकि कई बार इसको देख के कंफ्यूजन हो जाता है। 480 से कम होगा तो एक्सरसाइज, 400 हुआ कम है एक्सरसाइज, 80 का ग्रॉस पे ऑफ, लेकिन प्रीमियम काटने के बाद 40 रुपए का नेट पे ऑफ, या इसी को क्या बोलते हैं, profit and loss. Profit and loss पूछेगा या नेट पे ऑफ पूछेगा, इस तरह से। ऐसे 420 हुआ तो क्या एक्सरसाइज होगा, यस। अगर 440 हुआ तो एक्सरसाइज होगा, यस। और जहां 480 से 480, 480 या उससे ऊपर गया लैप्स, तो ये लैप्स हो गया, 40 का आपको क्या हो गया, लॉस। और आपको पे ऑफ बनाने के लिए नहीं आता तो प्लीज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हो। दोनों जो एग्जाम्पल थे वो हमारे स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन नहीं थे। ये जो क्वेश्चन है ये हमारे स्टडी मटेरियल का है। चलो देखिए, यस, पढ़ते क्या लिखा हुआ, ये अच्छा क्वेश्चन है। लिखा the equity share, the equity share of VCC limited is quoted 210, current market price है 210, 3 मंथ कॉल ऑप्शन इज अवेलेबल, 6 रुपए कॉल ऑप्शन का प्रीमियम 6 रुपए, और पुट ऑप्शन भी है और उसका प्रीमियम कितना है भाई, 5 रुपए। ठीक है सर, आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है net pay off to the option holder. Option आपने खरीदा है और दोनों के लिए स्ट्राइक प्राइस कितना है, 220। या तो आपने कॉल ऑप्शन खरीदा या तो आपने पुट ऑप्शन खरीदा। कॉल ऑप्शन प्राइस बढ़ेगा तो पुट ऑप्शन प्राइस गिरेगा। तो अगर शेयर का प्राइस 200, 210, 220, 230, 240 इस तरह से। तो चलो स्टार्ट करते। कॉल ऑप्शन 220 से के ऊपर में एक्सरसाइज, तो यहाँ लैप्स, यहाँ लैप्स, यहाँ लैप्स, यहाँ एक्सरसाइज, यहाँ एक्सरसाइज, वही किया होगा।
Lapse lapse lapse, exercise exercise. और इसके अलावा इन्होंने किसी अलग तरीके से कर रखा है, आपको जो फॉर्मेट मैंने दिया आप उसमें कर सकते हो। इन्होंने कहा यार दोस्तों, इन्होंने एक्चुअल में शेयर खरीदने की बात किया, आप सीधी सीधी लैंग्वेज में कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, ठीक है सर। और छः रुपये आपका कितना है प्रीमियम का। हम क्या करते थे, 230, 10 का प्रॉफिट, 10 में से 6 गए कितना आ गया 4, यहाँ कितना 20 का प्रॉफिट, 20 में से 6 गए कितना आ गया 14। सीधा सीधा करो ना यार, क्यों इतना घुमा के करें। मैं जो प्रेजेंट में जो टेबल बनाया है ना, वो टेबल से भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं। ऐसे किसका करोगे, पुट ऑप्शन, स्ट्राइक प्राइस कितना है 220, 220 से कम में एक्सरसाइज एक्सरसाइज एक्सरसाइज, यहाँ कितना 20 और यहाँ कितना 10, 20 माइनस 5 15, 10 माइनस 5 5, बाकी एक्सरसाइज ही नहीं होगा तो मैक्सिमम लॉस कितने का होगा, प्रीमियम अमाउंट। ये स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है जी, करना पड़ेगा आपको। ये वाला पॉइंट क्या बोल रहा है, इस पे फोकस करना। Also indicate the price range at which the call and put option may be gainfully exercise. भाई गेनफुली फायदा होना चाहिए एक, मतलब वो बीपी पूछा। एक बात बताओ कि कॉल ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस कितना है 220, अगर 221 हुआ तो एक्सरसाइज होगा, हाँ, पर क्या फायदा होगा, फायदा नहीं होगा। समझने की कोशिश करो, वो बोल क्या रहा, बोल रहा साहब एक्सरसाइज करने से फायदा भी हो जाना चाहिए। तो भाई 220 और 6 226 से ऊपर जाएगा तब फायदा होगा कॉल ऑप्शन में। गेनफुली एक्सरसाइज 221 221 पे एक्सरसाइज तो होगा पर गेनफुली एक्सरसाइज नहीं होगा। 226 पर के ऊपर जाता है तो एक्सरसाइज भी है और गेनफुली एक्सरसाइज भी है। ऐसे मतलब सर बीपी पूछ रहा है ना, हाँ जी, और इसका कितना हो जाएगा 215, वही उन्होंने किया है 226 और 215। तो ये क्वेश्चन था, और ये क्वेश्चन कहाँ से था, ये क्वेश्चन था हमारा स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन था, ठीक है जी, ठीक है सर, आगे चले। यस, अब मैं आपसे एक बात बताता हूँ, सुनना ध्यान से। कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन ये काफ़ी कुछ हमारे समझ में आ गया, हम लोग अब आगे चल रहे हैं। अब बात ये है, अब ध्यान से समझना, ये इंपॉर्टेंट बात है। हाँ बहुत कुछ लिखे। आज शेयर का प्राइस कितना है 110, हाँ, और आज स्ट्राइक प्राइस कितना है 106।
मतलब सर मार्केट प्राइस ज़्यादा होना चाहिए, हाँ, और आज ही ज़्यादा है, और कितने रुपए से ज़्यादा है सर? आ, चार रुपए का तो अभी तुरंत फायदा दिख रहा है सर, तुरंत अभी की अभी फायदा है चार रुपए का। प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है? प्रीमियम देना पड़ रहा आठ रुपए। सर एक बात बताओ, जब फायदा है चार रुपए तो प्रीमियम हमको आठ रुपए क्यों देना पड़ रहा है? भाई साहब अभी आज एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, आपके पास टाइम है, और कितने महीने का टाइम है आपके पास? तीन महीने का टाइम है। तो ये जो आठ रुपए दे रहे हो ना, इसमें अभी का भी फायदा है। अभी का फायदा को मैं बोलूंगा इंट्रिंसिक वैल्यू। और आप अभी के फायदे की बात मत करो, आने वाले तीन महीने भी तो है, बीच में कभी भी एक्सरसाइज कर सकते हो, या यूरोपियन है तो भी आप लास्ट में तो एक्सरसाइज करोगे ही करोगे। तो आप जो बचे हुए ये चार रुपए क्या है? इंट्रिंसिक वैल्यू, और जो चार रुपए वो टाइम की वजह से दे रहे हो, इसलिए इसको क्या बोल रहा हूं मैं? Time value. जो आप प्रीमियम देते हैं उसको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। जो अभी आपको फायदा दिख रहा है, दिस इज इंट्रिंसिक वैल्यू, और अभी क्यों टाइम बचा हुआ है तो उस टाइम के लिए जो पैसे दे रहे हैं, क्योंकि बीच आज भी एक्सरसाइज और बाद में भी एक्सरसाइज, उसको क्या बोलते हो आप? Time value. सर अगर शेयर का प्राइस 107 रहता तो मान लो, मान लो 107 रहता तो, तो अभी फायदा है क्या? हाँ, कितने का फायदा? मार्केट प्राइस ज़्यादा है सर, एक रुपए का, तो एक रुपए क्या हो जाएगा सर? उस कंडीशन में एक रुपए हो जाएगा इंट्रिंसिक वैल्यू और सात रुपए होता टाइम वैल्यू। मतलब जो फायदा वो इंट्रिंसिक वैल्यू, जो अभी अभी फायदा वो इंट्रिंसिक वैल्यू। सर अगर 106 होता तो, तो अभी फायदा है कि जीरो। अच्छा तो फिर यहाँ क्या है सर? फिर यहाँ होता इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो और पूरा की पूरा आठ रुपए क्या हो जाता? Time value. ठीक है सर, और सुनो सुनो, अगर ये सौ रुपए होता तो, तो ये तो लॉस हो गया। हाँ वैसे तो लॉस नहीं है पर लॉस तो सर ये इंट्रिंसिक वैल्यू, इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो ही होता है, इंट्रिंसिक वैल्यू कभी माइनस में नहीं आएगा। जो भी आप पैसे दे रहे हो आठ रुपए, वो किस चीज़ के लिए दिए? वो टाइम वैल्यू के दे रहे हैं। इट मीन्स फायदा है तो इंट्रिंसिक वैल्यू है, अगर फायदा नहीं है तो इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो है, इंट्रिंसिक वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकती। ठीक है जी। दूसरे लफ्जों में मैं बोलूं, शेयर का प्राइस पहले कितना था? 110। क्या अभी फायदा है? हाँ, तो ऐसे ऑप्शन को बोलते in the money, in the money, in the money. और अगर ये सर 106 होता तो ऐसे ऑप्शन क्या दोनों बराबर है? हाँ, इसको बोलते हैं एट द मनी।
और अगर, अगर ये हंड्रेड होता तो, तो प्रॉफिट नहीं है तो लॉस दिखाई दे रहा है अभी, इसको बोलते हैं आउट ऑफ द मनी। तो ऑप्शन कितने टाइप के अगर देखा जाए तो ऑप्शन तीन टाइप के, इन द मनी प्रॉफिट है, एट द मनी बराबर इक्वल प्रॉफिट नहीं है, out of the money loss है। तो दूसरे लाइन, अगर ऑप्शन इन द मनी है तो इंट्रिंसिक वैल्यू आएगा, अगर option out of the money है या एट द मनी तो इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं आएगा, सबकी सब क्या होगा, टाइम वैल्यू होगा। अ, सर ये स्पीड से हो गया ना, स्पीड से हो गया, पर मैं मजबूर हूँ बेटे, इसलिए मजबूर हूँ क्योंकि मैं डिस्कस कर चुका हूँ, तो वापस समझाने का मतलब नहीं है। तो सुनो ध्यान से क्या लिखा है आपको पढ़ना, in the money, at the money, out of the money, intrinsic value और टाइम वैल्यू। अब सुनना, कॉल ऑप्शन में कब फायदा है, जब मार्केट प्राइस ज़्यादा हो। कॉल ऑप्शन मतलब प्राइस बढ़ना चाहिए, प्राइस ज़्यादा है तो, तो प्राइस ज़्यादा है, करंट मार्केट प्राइस ज़्यादा है तो इन द मनी, बराबर है तो एट द मनी, और कम है, करंट मार्केट प्राइस कम है तो आउट ऑफ द मनी। ऐसे पुट ऑप्शन में प्राइस कम होगा, होना चाहिए, अगर प्राइस कम है, प्राइस कम है तो in the money, at the money, out of the money. ठीक है। इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू आपको मैंने इसको वॉलेटिलिटी प्रीमियम भी बोलते हैं, टाइम वैल्यू को वॉलेटिलिटी प्रीमियम बोलते हैं। तो दो पार्ट होते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू। अब पढ़ना अच्छे से क्या लिखा है, if option is in the money then difference between current market price and exercise price is called intrinsic value. If option is out of the money and at the money then intrinsic value will be zero. और टाइम वैल्यू कैसे निकालते हैं, if option is in the money, in the money है, इन द मनी मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू है, तो प्रीमियम अमाउंट में से इंट्रिंसिक वैल्यू माइनस कर दीजिए तो टाइम वैल्यू हो जाएगा। लेकिन अगर option out of the money है, एट द मनी है, तो पूरा की पूरा क्या हो जाएगा, टाइम वैल्यू हो जाएगा। इस पर मैंने एक एग्जाम्पल भी उठा रखा है, आ गया तो क्या लिखा है जरा पढ़ते हैं। लिखा, consider the data relating to stock content in the following table, determine both the intrinsic value and time value in each of the cases. अब सोच के बताना ऑप्शन कौन सा है, कॉल, ये एसेट प्राइस मतलब करंट मार्केट प्राइस। क्या करंट मार्केट प्राइस ज़्यादा है? हाँ ज़्यादा है तो दस रुपये का फ़ायदा दिख रहा है और पंद्रह रुपये प्रीमियम, तो पाँच रुपये क्या हो जाएगा, टाइम वैल्यू। ठीक है, सिंपल है। कॉल ऑप्शन है, क्या करंट मार्केट प्राइस कम दिख रहा है? यस, तो फ़ायदा तो दिख ही नहीं रहा है, मार्केट प्राइस ज़्यादा होना चाहिए, तो दो रुपये पूरा की पूरा किया जाएगा आपका टाइम वैल्यू। ठीक है, ऐसे ही करते जाना है। पुट मेरे ख्याल से एक आध में कहीं मिस्टेक थी, ये कॉल ऑप्शन है। क्या करंट मार्केट प्राइस कम है तो टोटल जितना भी बीस रुपये दिख रहा है, बाईस रुपये, करंट मार्केट प्राइस ज़्यादा होना चाहिए, तो बाईस रुपये कौन क्या कहलाएगा, बाईस रुपये टाइम वैल्यू। हाँ ठीक है, ये तो कोई दिक्कत नहीं है।
150 पुट प्राइस क्या होना चाहिए? कम, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, कम, और बाकी क्या कम है? कम है तो 25, तो 25 रुपये इंट्रिंसिक वैल्यू, 5 रुपये क्या हो जाएगा टाइम वैल्यू। क्या ये क्वेश्चन आप कर लोगे? हाँ सर, एग्जाम में आया है? नहीं, एग्जाम में आता तो मैं यहाँ लिखता एग्जामिनेशन क्वेश्चन, एग्जाम में नहीं आया। सर आ, इसमें क्या काम आने वाला है? आगे काम आएगा इंट्रिंसिक वैल्यू, जब मैं बाइनोमियल जब आगे आऊँगा ना वैल्यू ऑफ ऑप्शन, तब काम आएगा। ठीक है जी, ठीक है सर। पॉइंट नंबर 6 पे थोड़ा थियोरेटिकल पार्ट है, कर लेते हैं, काम आएगा। तो तीन लोग होते हैं, हेजर्स, स्पेकुलेटर्स और एक होता है आर्बिट्रेजर। सम, समझना बेटे, जब हमें डॉलर की ज़रूरत पड़ती है फ्यूचर में, डॉलर की ज़रूरत है फ्यूचर में, तो डॉलर खरीद सकते हो किससे? बैंक से। कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो। उस कॉन्ट्रैक्ट का नाम क्या होता है? Forward contract. हमें डॉलर की ज़रूरत है और हमें डर है कि कहीं डॉलर का रेट बढ़ ना जाए। इट मीन्स हमें डर है कि डॉलर का रेट बढ़ ना जाए, तो डॉलर खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट टू बाय। तो भाई खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट या कॉन्ट्रैक्ट टू बाय कौन कौन कर सकता है? तीनों कर सकते हैं। पहला सुनना, मुझे फ्यूचर में किसी को डॉलर पे करना है, पे करना है। आज डॉलर का रेट कम है पर फ्यूचर में मुझे डर है कि कहीं डॉलर का रेट बढ़ ना जाए, तो भाई रिस्क है कि नहीं? हाँ, कहीं डॉलर बढ़ गया तो मुझे महंगे में डॉलर खरीद, रिस्क है, और उस रिस्क को कवर तो करना पड़ेगा भाई। उस रिस्क से बचने के लिए मुझे कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। हालांकि मेरा नाम क्या है? मेरा नाम हो जाएगा, हैज करने की कोशिश कर रहा हूं, मेरा नाम क्या हो जाएगा? हेजर्स। रिस्क से बचने के लिए मुझे कुछ कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ा। हालांकि दूसरे टाइप के भी लोग हैं, उनको पता है डॉलर सस्ता हो जाएगा, डॉलर जो है वो नहीं, इन्हें भी पता है डॉलर महंगा होने वाला, महंगा, इट मीन्स एक कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, डॉलर कितना हो जाएगा, इसको भी ऐसा लग रहा, मुझे अभी लग रहा, हालांकि मेरा कोई रिस्क विस्क नहीं है, कोई किसी का इसे एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं किया, पर मुझे ऐसा लग रहा वाकई यार डॉलर महंगा होने वाला है। कितने का होने वाला? सत्तर रुपये का होने वाला डॉलर, सत्तर का। कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं और कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं बैंक से कि बैंक हम आपसे डॉलर कितने में खरीद लेंगे, साठ साठ में खरीदेंगे, किसी को कुछ देना नहीं है, सत्तर रुपये में बेच देंगे। कितने का प्रॉफिट है? दस का। क्या कोई रिस्क था? नहीं। एग्जिस्टिंग कोई रिस्क था? नहीं, मतलब मुझे किसी को देना वेना नहीं था, मैंने रिस्क से बचने के लिए कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया, मैं तो प्रॉफिट, मैंने स्पेकुलेशन किया। मेरा नाम क्या है? स्पेकुलेशन। इसके और भी एग्जाम्पल और तरीके से भी मैंने समझाया रखा है, वो चेक, स्पेकुलेटर्स बोला जाता है।
प्रॉफिट कमाने के लिए काम किया, हालांकि रिस्क है बेटे। तीसरा आर्बिट्रेजर, ये क्या होता है, दो कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा, एक बैंक में डॉलर चल रहा है कितने का, साठ रुपए का, और एक बैंक है जहां डॉलर चल रहा है कितने का, सत्तर का। तो एक बैंक में कॉन्ट्रैक्ट करेगा खरीदने का, क्या बैंक में अलग अलग रेट हो सकते हो सकते हैं। और एक बैंक में कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, हालांकि इतना नहीं होता डिफरेंस, पर चलो ठीक है, एक बैंक में कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है डॉलर बेचने का, तो भाई दो कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, एक का साठ में खरीदेगा, एक बैंक में सत्तर में बेचेगा, तो बोलो कोई लॉस है क्या, हो ही नहीं सकता। दिस इसका नाम क्या होता है, आर्बिट्रेजर। तो तीन लोग पार्टिसिपेट करते हैं Derivative Market में, कौन कौन, हेजर्स और कौन, स्पेकुलेटर्स और कौन, आर्बिट्रेजर्स। वही बात यहाँ लिखी है, तीन लोग पार्टिसिपेट करते हैं। एक होता है हेजर्स, उसको ऑलरेडी किसी से लेना देना होता है, एग्जिस्टिंग एक्सपोजर, ठीक है, रिस्क को अवॉइड करने के लिए लॉन्ग पोजीशन भी ले सकता है, शॉर्ट पोजीशन, भाई डॉलर खरीदने का भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, डॉलर बेच आने वाला है तो डॉलर बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। एक होता है स्पेकुलेटर्स, कोई एग्जिस्टिंग एक्सपोजर नहीं होता है, ये सिर्फ प्रॉफिट बनाने के लिए, प्राइस एक्सपेक्टेशन उनको जो लगता है उसके हिसाब से प्रॉफिट बनाने के लिए काम करते हैं। लॉन्ग शॉर्ट पोजीशन ले सकते हैं, हाँ इनको लॉस भी हो सकता है। तीसरा होता है आर्बिट्रेजर्स, इनको भी कोई लेना देना नहीं होता कि कहीं एक्सपोर्ट किया इंपोर्ट किया, कुछ नहीं, ये प्रॉफिट करते हैं मिस प्राइसिंग। अलग अलग बैंक है, एक बैंक से खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट, एक बैंक में बेचने का कॉन्ट्रैक्ट, इसमें स्किल यूज करते हैं, ठीक है, लॉन्ग और ये दोनों पोजीशन एक साथ लेते हैं, खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट और बेचने का कॉन्ट्रैक्ट, दोनों कॉन्ट्रैक्ट करना ही पड़ेगा तभी इनको प्रॉफिट होगा, लॉस तो हो ही नहीं सकता आर्बिट्रेजर में। सर थ्योरी आ, कम है चांसेस आने के, लेकिन एक बात है, ये शब्द यूज हो गया फॉरेक्स में, आर्बिट्रेज बोलूँगा या फिर डेरिवेटिव में आर्बिट्रेज बोलता हूँ या फिर हेजर्स बोलता हूँ तो काम आते हैं। एक होता है शॉर्ट सेलिंग, शॉर्ट सेलिंग का क्वेश्चन है भाई, शॉर्ट सेलिंग पे क्वेश्चन आया हुआ है, और वो भी सुनो क्वेश्चन क्या नहीं आरटीपी में डला हुआ है, चलो उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक, जो मेरे एडिशनल क्वेश्चन है ना उसमें शॉर्ट सेलिंग का क्वेश्चन है, तो प्लीज़ देखोगे। शॉर्ट सेलिंग क्या होता है, कुछ नहीं, ये एक पर्सन है और इसको ऐसा लग रहा है कि मार्केट में आज से कुछ समय बाद शेयर का प्राइस गिर जाएगा, शेयर का प्राइस गिर जाएगा, ठीक है, किस कौन सी कंपनी का, रिलायंस का। कोई एक पर्सन है उसके पास रिलायंस का शेयर रखा हुआ है, और रिलायंस का शेयर उसने ऐसे नहीं रखा कि भाई दो चार दिन में बेचूंगा, बोले मैं मैंने इन्वेस्टमेंट कर रखा लॉन्ग टर्म के लिए, एक आध साल दो साल तक बेचने का तो कोई चांस ही नहीं है, चाहे शेयर का प्राइस गिरे चाहे बढ़े, मुझे मतलब नहीं है। तो ठीक है भाई, ये कहता है एक काम करता हूँ, इस पर्सन से बोलता है, इस पर्सन, सर नाम तो लिखना पड़ेगा यार, इसका एक लिख देता हूँ, इसका बी। तो बी कहता है ए से कि सुनो सुनो सुनो, मुझे शेयर उधार ले दीजिए। ये शेयर उधार लेगा किससे, ए से, बोरो करेगा शेयर, और फिर शेयर का शेयर वापस कर दूंगा तीन महीने में। बोरो किया शेयर और इसको क्या कर दिया, किसी को सेल कर दिया, सोल्ड कर दिया किसी पर्सन को। ठीक, यहां से शेयर उधार लिया और किसी को सोल्ड कर दिया, और फिर तीन महीने बाद मार्केट से शेयर खरीदेगा, मार्केट से खरीदेगा और इसको, इस पर्सन को वापस कर देगा रिलायंस का शेयर। और मार्केट में क्योंकि इसको मालूम है कि शेयर का प्राइस कम हो रहा है, तो क्या है, लेस प्राइस, कम प्राइस में खरीदेगा और वापस कर देगा। सीधी सी बात है। शॉर्ट सेलिंग क्या है, स्टॉक लेंडिंग स्कीम कुछ नहीं है, किसी से मैंने बोरो किया और बेच दिया आज की कीमत पे, सस्ते महंगे दामों में, तीन महीने बाद सस्ते में खरीदूंगा, सामने वाले को वापस कर दूंगा। यहां तक बात समझ में आती है। दूसरा, सर इस पर्सन का प्रॉफिट कैसे होगा? प्रॉफिट दिख ही रहा आपको, सस्ता हो जाएगा तो सस्ते में खरीद के हम वापस कर देंगे, मेरा प्रॉफिट, मेरा मतलब इसकी बात कर रहा हूँ। ठीक है सर। सर इसको प्रॉफिट कैसे होगा? जो भाई साहब उधार दे रहा शेयर, इसको कुछ चार्जेस मिलेगी, स्टॉक लैंडिंग चार्जेस बोलते हैं। ये फ्री में नहीं देगा, कहेगा भाई मैं आपको शेयर उधार दे रहा हूँ, बदले में मुझे कुछ पैसे चाहिए, वो पैसे उसको मिल जाएंगे। ठीक है सर, इसका लॉस भी हो सकता है कि हाँ इसका लॉस हो सकता है। लॉस कैसे हो सकता है? शेयर अगर मार्केट में महंगा हो गया तो भैया महंगे में खरीद के वापस करना पड़ेगा, प्राइस बढ़ा तो। दूसरा, अगर रिलायंस ने डिविडेंड अनाउंसमेंट कर दिया, डिविडेंड दिया, तो वो डिविडेंड तो जिसको शेयर बेचा है उसको चला गया डिविडेंड। तो डिविडेंड अगर बीच में रिलायंस ने अनाउंसमेंट किया तो फिर क्या होगा? तो फिर ये पर्सन जो है वो जिससे शेयर उधार लिया था उसको डिविडेंड का कंपनसेशन भी देना पड़ेगा। खैर डिटेल में मैंने समझाया हूँ, एक बार रफली पढ़ लेते हैं। शॉर्ट सेलिंग एक स्पेकुलेटिव एक्टिविटी है, प्रॉफिट कमा रहा है ये पर्सन, क्या सोच के कि शेयर बियरिश है, बियरिश प्राइस गिरेगा ये सोचकर। ठीक है, ठीक है सर। शॉर्ट सेलिंग में क्या होता है, जो शॉर्ट सेलर है वो बोरो करता है, शॉर्ट सेलर है बोरो करेगा स्टॉक किससे, स्टॉक लैंडर से, और बेच देगा किस पर, करंट मार्केट प्राइस। क्या व्यू, क्या सोचकर कि भैया हम बाद में खरीद लेंगे लोअर प्राइस पे और रिटर्न कर देंगे हम स्टॉक लेंडर को। इसको फायदा कैसे होगा, प्राइस डेप्रिसिएशन से, और जो शॉर्ट सेल करने से जो पैसा मिला ना, शॉर्ट सेल किया ना यार इन्होंने बेच दिया, तो ये जो पैसा आया इस पैसे पे क्या कमाएंगे हम, इंटरेस्ट, उस इंटरेस्ट की कमाई।
लॉस कहाँ से हो सकता है भैया? लॉस सर लॉस हो सकता है कि प्राइस एप्रिसिएशन हो गया तो लॉस, प्राइस बढ़ा तो लॉस है। इसके अलावा डिविडेंड, ये मैंने आपको डिस्कस कर दिया। इसके अलावा स्टॉक लैंडिंग चार्जेस भी देना पड़ेगा। और सर लीगल स्टेटस क्या, शॉर्ट सेलिंग तो यहाँ चलता ही नहीं है, हमारे इंडिया में चलता है शॉर्ट सेलिंग, मतलब आप शॉर्ट सेल कर सकते हो पर वो इंट्राडे चलता है वो। खैर इंट्राडे की तो बात ही नहीं करूँगा मैं, अभी टोटल मार्केट पे नहीं जा रहा हूँ, ठीक है। कुछ है ब्रोकर वगैरह जिनको इंट्राडे के अलावा भी शॉर्ट सेलिंग का राइट होता है, पर अभी ये सब रिसर्च करने का टाइम नहीं है भैया, पढ़ो ख़त्म करो, ठीक है, ठीक है सर। इसका एक क्वेश्चन है और इसका क्वेश्चन कहाँ डला हुआ है, इसका क्वेश्चन मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वो क्वेश्चन करोगे। इसका क्वेश्चन आया हुआ है sir ji short seller, short selling पे। चलो जी लास्ट पॉइंट Basics का, expected value of option. Share का एक्सपेक्टेड प्राइस कैसे निकालते हैं, तो कोई शक ही नहीं है। एक्सपेक्टेड मतलब प्राइस 200 भी हो सकता है, प्रोबेबिलिटी 0.2 है, 300 भी हो सकता है, प्रोबेबिलिटी तो आपको पता है। बस ये डिस्कस करना है मुझे, क्वेश्चन के थ्रू डिस्कस कर रहे हैं। एक इन्वेस्टर है, 4 month call option on the equity share of rupees 10 which the current market price कितना है, 132। ये प्रीमियम का अमाउंट है, वो बाद में सोचेंगे। एंड एक्सरसाइज प्राइस कितना है, 150। You expect the price to range between rupees 120 to 190। The expected share price related to probability is given below. ठीक है, कौन सा ऑप्शन है, कॉल। ठीक है, मैं समझाऊंगा इसको आराम से, पहले सुन लेना। ये प्राइस हो सकता है, ये बता रहा है 120, 120, 140, 160, 180, 190, ये प्राइस हो सकता है। तो सबसे पहले मांग रहा है एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस, तो भाई इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस आ जाएगा। इसमें कुछ है ही नहीं करने के लिए, एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस। आप सुनना ध्यान से, सुनना सुनना मैं, मैं क्या बोलना चाहता हूँ। बोल रहा है कि मान लो ऑप्शन, ये पॉइंट नंबर 2 नहीं करवा रहा हूँ, बाद में करूँ। पॉइंट नंबर 3, अगर ऑप्शन आपने होल्ड किया मैच्योरिटी तक, तो बताइए expected value of call option क्या होगा। आप सुनो, सर जी मुझे शेयर खरीदना है, ठीक है, तो मुझे जितना मुझे फ़ायदा क्या होगा, इस रिसिप्ट की कीमत क्या, मैं ये निकालने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जब रिसिप्ट मैं लेकर जाऊंगा तो एक्चुअल में इसकी वैल्यू क्या है, उस समय मुझे इस रिसिप्ट से कितना फ़ायदा हो सकता है। तो आपका एक्सरसाइज प्राइस कितना है सर, एक्सरसाइज प्राइस है 150, तो 150 से ऊपर में फ़ायदा, अगर 120 हुआ तो हम मुझे कुछ फ़ायदा है कि कोई फ़ायदा नहीं है, ऑप्शन लैप्स हो गया। सर 140 हुआ तो कोई फ़ायदा नहीं है, ऑप्शन लैप्स हो गया, प्रीमियम की तो बात ही छोड़ दो।
सर दस रुपये का लॉस हो गया, मैंने कहा ना मैं ग्रॉस पे ऑफ की बात कर रहा हूँ, आज कितना दे रहा हूँ उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैच्योरिटी पे मुझे कितना प्रॉफिट लॉस हो सकता है उसकी बात कर रहा हूँ। सर 160 हुआ तो हाँ 10 का प्रॉफिट हो सकता है, सर 180 हुआ तो सर 30 का प्रॉफिट हो सकता है, और 190 हुआ तो 40 का प्रॉफिट हो सकता है। इट मीन्स इस रिसिप्ट से मुझे 10 का भी प्रॉफिट हो सकता है, 30 का भी हो सकता है, 40 का भी हो सकता है। और 10 का प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.5, 10 इंटू पॉइंट फाइव, फाइव, और 30 का प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी? 0.1 3, और 40 का प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी? 0.156। तो मेरा एक्सपेक्टेड प्रॉफिट कितना हो सकता है? 5 प्लस 3 प्लस 6 कितना? 14। तो अगर मैं कहूं कि मेरे शेयर के प्राइस होती है ना, वैसे मेरे ऑप्शन की वैल्यू निकालना, मेरे रिसिप्ट की एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालना, तो कितना आ गया? 14। तो यही यहाँ उन्होंने निकाला 14 rupees. This is expected value of call option. तो सर करना क्या था? करना कुछ नहीं, gross pay off into probability है और उसका टोटल कर देना, बात खत्म। या दूसरे लैंग्वेज में बोलूँ, इंट्रिंसिक वैल्यू को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देना और उसका टोटल मार देना, दैट्स इट। अब क्वेश्चन में ये वाला पॉइंट क्या बोल रहा था, पॉइंट नंबर 2, इस पे बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है। Value of call option, value of call option at the end of 4 month, ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है? If the exercise price prevails. Sir इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बोले जो प्राइस है ना 4 महीने बाद वो ये कुछ नहीं रहेगी। बोले वो 4 महीने बाद जो है वो जो मार्केट प्राइस है वो 150 ही हो जाएगी। मतलब जो एक्सरसाइज प्राइस रहे है ना, एक्सरसाइज प्राइस वही मार्केट प्राइस रहेगी। सर एक्सरसाइज प्राइस ही अगर मार्केट प्राइस होगी तो कुछ फायदा तो है नहीं है। हाँ जीरो, तो उस समय मेरे ऑप्शन की वैल्यू क्या रहेगी? जीरो ना भाई, बात खत्म। यही बात उन्होंने बोला है, वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन 150 में जीरो। क्या कहना चाह रहा था कि जो मैच्योरिटी पर जो एक्सरसाइज प्राइस है वही प्रिवेल करेगी, वही मार्केट प्राइस रहेगी, फिर तो कोई मतलब नहीं है, ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं होगा, तो ग्रॉस पे ऑफ जीरो। तो इसके बेसिस पे हमें डिसीजन लेना होता है कि हमें ऑप्शन खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। खैर तो सर हमें अब क्या सीखना, अगला पार्ट, अगला पार्ट, पार्ट नंबर 1 Basics खत्म हो गया, पार्ट नंबर 2 पे जाते हैं। This is value of option जो इंपॉर्टेंट है। तो अभी हम थोड़ी देर में कर रहे हैं वैल्यू ऑफ ऑप्शन, तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन की बात करेंगे। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैंने कहा ना ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन पे बात करते हैं।
चलिए जी स्टार्ट करें। तो ऑप्शन का सेकंड पार्ट कर रहे हैं और सेकंड पार्ट का नाम है valuation of option and are option pricing. मैंने पहले भी कहा था ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए ऑप्शन प्राइसिंग, ठीक है सर। तो ऑप्शन प्राइसिंग बेसिकली है क्या, था क्या, क्योंकि रिवीजन चल रहा है। ऐसा था कि यार हमको ऑप्शन खरीदना होता है तो ऑप्शन के लिए हमें प्रीमियम पे करना होता है, प्रीमियम। तो भाई मान लो मुझे रिलायंस के शेयर का थ्री मंथ का कॉल ऑप्शन खरीदना है, तो उस कॉल ऑप्शन के लिए प्रीमियम कितना होगा ये मैंने स्टॉक एक्सचेंज से पता कर लिया, और प्रीमियम जो है वो दिख रहा है पंद्रह रुपये प्रीमियम। इसे आप प्रीमियम बोल सकते हो या इसे बोल सकते हो price of option, fifteen rupees. Option का मार्केट में जो प्राइस चल रहा है वो पंद्रह रुपये या प्रीमियम पंद्रह रुपये। तो भाई मुझे रिलायंस के शेयर का कॉल ऑप्शन खरीदना है कि नहीं खरीदना है, उसकी मुझे वैल्यू पता करना पड़ेगा कि यार ये पंद्रह रुपये देना भी ठीक है कि नहीं है, मतलब वैल्यू। और मुझे जो यहाँ पता करना है वो पता करना है वैल्यू ऑफ ऑप्शन। ऑप्शन की सही वैल्यू क्या है, पंद्रह रुपये है, पंद्रह से कम है, पंद्रह महँगा तो नहीं ले रहा है। और वैल्यू पता किया सपोज कि यार इसकी वैल्यू तो दस ही रुपये है, और जबकि मुझसे मांगा कितना जा रहा है पंद्रह, मत खरीदो, ओवर प्राइस है, महँगा। पर अगर इसकी वैल्यू होती मेरी नज़रों में और बीस रुपए है इसकी वैल्यू, ऑप्शन में बीस रुपए देने को तैयार हूँ, जबकि मुझसे प्रीमियम का सिर्फ फिफ्टीन रुपीज़ मांगा जा रहा है, तो खरीद लीजिए। It means हमें क्या निकालना है, क्या हमें ये प्रीमियम या एक्चुअल प्राइस निकालना ऑप्शन का? नहीं, हमें किस चीज़ का कैलकुलेट करना है, हमें वैल्यू, थियोरेटिकल वैल्यू बोल सकते हैं या वैल्यू बोल सकते हैं, वैल्यू कैलकुलेट करना है, ठीक। तो सर ऑप्शन की वैल्यू कैलकुलेट करने के सबसे पहले मैंने ये लिखा है कि हम कैलकुलेट करेंगे वैल्यू ऑफ ऑप्शन और कंपेयर किससे करेंगे, इसको market price of option that is premium के साथ कंपैरिजन करेंगे और डिसाइड करेंगे कि हमें ऑप्शन खरीदना चाहिए कि नहीं। अगर प्रीमियम का अमाउंट ज़्यादा है तो भाई महँगा है, फिर ख-, मत खरीदिए। अगर वैल्यू ज़्यादा है तो अंडर प्राइस है, खरीद लीजिए। It mean simple सी बात है, हमें वैल्यू निकालना, वैल्यू। और कितनी मेथड्स है, तीन मेथड से वैल्यू निकालने के, तीन तरीके हैं ऑप्शन की वैल्यू निकालने के, तीन तरीके।
पहला Binomial Model, और Binomial Model में तीन अप्रोच से ऑप्शन की वैल्यू निकाला जा सकता है। एक है Risk Neutral Probability Appraoch, एक है Delta Hedging या रिस्क फ्री पोर्टफोलियो अप्रोच, और एक है रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो अप्रोच। तीन अप्रोच है। Binomial Model बोलने से काम नहीं चलेगा, Binomial Model में भी तीन अप्रोच है भाई करने के तरीके। Put Call Parity थ्योरम और BSM. Put Call Parity theorem का कोई क्वेश्चन नहीं है हमारे स्टडी मटेरियल में, तो रिवीजन में मैं इसको नहीं ले रहा हूँ, पर फिर भी कुछ लोगों को ऐसा लग रहा नहीं हमको सीखना है Put Call Parity, तो डिस्क्रिप्शन में मेरा जो वीडियो डाला होगा उसका मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप उससे कर लीजिएगा। और BSM, BSM सर बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर BSM इंपॉर्टेंट है, करना है कि नहीं करना, क्या करना है सर समझा दीजिए। साहब ऐसा है कि BSM के क्वेश्चन एक ज़माने से नहीं आए हैं, इसका मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आएगा नहीं, आ भी सकता है तो जी करना है, ठीक है। तो उस हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी होगी, Binomial Model, ठीक है। अब Binomial Model को सॉल्व करने के, Binomial Model से प्रीमियम की वैल्यू निकालने के तीन अप्रोच है, Risk Neutral Probability, Delta Hedging और रेप्लिकेटिंग। रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो अप्रोच का कोई क्वेश्चन नहीं है तो सवाल ही पे, हालांकि मैंने रेगुलर क्लास में एग्जाम्पल्स लेकर समझाया है, पर बात है रिवीजन की, तो रिवीजन में मैं रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो अप्रोच पे डिस्कशन ही नहीं करूंगा। अब बात आती है क्या Delta Hedging? Yes, Delta Hedging का सिर्फ एक ही क्वेश्चन है और वही क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, तो Delta Hedging का हम सिर्फ वही क्वेश्चन करेंगे और क्वेश्चन के साथ ही समझ लेंगे कि है क्या चीज़, और वैसे आपको आता है। तो सर अब कहने का मतलब क्या हुआ? कहने का मतलब है जी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Risk Neutral Probability Appraoch. अगर क्वेश्चन में बोलेगा सर कि Risk Neutral Probability Appraoch से क्वेश्चन बनाइए, हम तो बना लेंगे, लेकिन क्वेश्चन ये बोलेगा कि Binomial Model से क्वेश्चन बनाइए, फिर कैसा करेंगे? अगर Binomial Model बोला तो साहब आपको Risk Neutral Probability Appraoch ही निकालना, उसी से कैलकुलेट करना, आपको कुछ और नहीं सोचना कि चलो Delta Hedging से काम करें। प्लीज तो स्टार्ट करें। यस सर, हम क्या करने जा रहे हैं, हम वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकाल रहे हैं, और वैल्यू ऑफ ऑप्शन जो है कौन सा वाला, सबसे पहले Risk Neutral. आ जाइए, क्या है जी, Risk neutral probability approach as per binomial model. Binomial only two possible price of stock on maturity, that is maximum price और एक है मिनिमम प्राइस। क्या सर क्या कहना चाहता है? Binomial Model बोलता है भाई कि साहब आप जिस भी शेयर का कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन, आप जो भी ऑप्शन खरीद रहे हो, तो मान लो रिलायंस का ही शेयर है, कितने मंथ के लिए, वन ईयर के लिए तो या तीन महीने के लिए, तो तीन माह बाद इस शेयर का प्राइस दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं। ये एजम्पशन है, एक या तो ज़्यादा होगा प्राइस या तो कम होगा, ज़्यादा दिमाग मत चलाओ, बोले पॉसिबिलिटी दो ही हो सकती है, प्राइस या तो ज़्यादा भी हो सकता, प्राइस या तो कम भी हो सकता। ये इसी एजम्पशन से Binomial Model का क्वेश्चन सॉल्व किया गया, कॉन्सेप्ट ही है। सर सपोज समझाओगे? यस। मान लो आज शेयर का प्राइस कितना है, मान लो आज है पाँच सौ रुपये, आज फाइव हंड्रेड है शेयर का प्राइस, तो आने वाले वन ईयर में, मान लो आने वाले एक साल में या तो शेयर का प्राइस छः सौ हो सकता है या तो शेयर का प्राइस चार सौ होता है। मन से लिखा है, ये कुछ और भी हो सकता है, उससे हमको मतलब नहीं। Binomial Model में ये एजम्पशन ही रहेगी कि दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकता है, एक कम और एक ज़्यादा, और इसी पे पूरा की पूरा कैलकुलेशन है भाई, इसी पर पूरा कैलकुलेशन है, तो बिल्कुल आपको ध्यान से समझनी पड़ेगी मेरी बात। हमने कहा ठीक है, अब क्या कहना चाहते हो? हम ये कहना चाहते हैं, देखो Binomial Model क्या समझा रहा है, बोले हम ये कहना चाहते हैं कि मान लो एक्सरसाइज प्राइस फाइव फाइव जीरो है, ठीक है, और ऑप्शन कौन सा है, कॉल ऑप्शन। हमने कहा ये भी ठीक है, मान लेते हैं कॉल ऑप्शन है और एक्सरसाइज प्राइस या स्ट्राइक प्राइस फाइव फाइव जीरो है। तो बोले आज से एक साल बाद या तो प्राइस छह सौ होगा या तो प्राइस फोर हंड्रेड होगा। अगर छह सौ हुआ तो क्या आप कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करोगे? हाँ जी, कॉल ऑप्शन है, प्राइस बढ़ने पे एक्सरसाइज करोगे। तो बताओ बेटे, कॉल ऑप्शन से पे ऑफ, सी यू का मतलब आपको पता अपर अप, तो सर बोले यहाँ पचास का हमें पे ऑफ मिलेगा, ग्रॉस पे ऑफ, और या तो डाउन हुआ तो जीरो, ऑप्शन लैप्स हो जाएगा, ठीक है यहाँ तक। या तो फिफ्टी रुपीज प्राइस हो सकता, फिफ्टी का ग्रॉस पे ऑफ मिलेगा, इंट्रिंसिक वैल्यू, या तो जीरो। अब मैं आपसे बोल रहा हूं कि बस एक बात बता दो भाई, मान लो छह सौ होने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सिक्स और इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट सिक्स नहीं, इसको पॉइंट सेवन, और इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री। क्या आप एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन बता सकते हो? हाँ बोलो हाँ। एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेड वैल्यू पिछले अभी जस्ट समझा है, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन फिफ्टी का ग्रॉस पे ऑफ हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है point seven plus zero probability in point three, तो टोटल मिलाकर thirty five rupees. Thirty five rupees क्या है? Expected value of option. एक साल बाद हमें एक्सपेक्टेड कितना ग्रॉस पे ऑफ मिलेगा? थर्टी फाइव। ये कब मिलेगा? एक साल बाद। पर हमें तो यहां प्रीमियम का पैसा देना है ना भाई, आज देना आज। तो क्या प्रीमियम की जो एक्सपेक्टेड वैल्यू है इसका क्या प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हैं? हाँ जी सर, थर्टी फाइव को हम डिवाइड कर देंगे, दस परसेंट रेट है तो वन पॉइंट वन जीरो से ख़त्म करो काम, यही तो होता। हाँ बोलो। हाँ हाँ अच्छा सर ये बात है। हाँ कुछ भी नहीं था, मैं रिवीजन नहीं करवा रहा हूँ। मतलब जैसे सर ये सी यू है, इसको हम प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे, यस। और सर ये सी डी है, इसको भी हम प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे, वन माइनस प्रोबेबिलिटी लिख दूं, अगर ये पॉइंट सेवन है तो बचा हुआ पॉइंट थ्री होगा, क्योंकि दो ही तो पॉसिबल प्राइस है। तो सर ऐसे कर सकते सी you into P, हाँ, C D into one minus P divided by one plus R, one plus R की जगह यहाँ आर लिखते हैं। ये मैं आपको करवा चुका हूँ फॉर्मूला। It means हमारे लिए जो फॉर्मूला है ये वाला इंपॉर्टेंट है। सी यू पी मतलब फिफ्टी इंटू पॉइंट सेवन और सी डी मतलब यहाँ जीरो है, one minus point seven, point three भी लिख सकते हो, और divided by rate of interest कितना, one point one zero. This is this is important formula. अगर मैं कहूँ सर कि Binomial Model में आपको दो ही फॉर्मूले पे फोकस करना है, यस, एक तो ये हो गया और ये तो हो जाएगा, इसमें तो यार सीधा सा लॉजिक है। अब दूसरा कौन सा फॉर्मूला, ये समस्या, अब सुनना ध्यान से। दूसरा फॉर्मूला जो है ना वो है प्रोबेबिलिटी का। इसको रफ कर दूं अभी, अब सुनोगे बेटे ध्यान से मेरी बात। दूसरा फॉर्मूला है प्रोबेबिलिटी का। मैंने जिन स्टेप्स में करवा रखा है, आप स्टेप्स में करोगे तो नंबर मिलेगा। पहले गिवन लिख दो, you are वगैरह, फिर ये वाला, ये वाला देखो, मैं एक ये वाला है प्रोबेबिलिटी निकालने का फॉर्मूला, और दूसरा कौन सा है ये वाला फॉर्मूला। सर प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन में दिया रहेगा बेटे, वो वाली प्रोबेबिलिटी नहीं, हमें चाहिए Risk Neutral Probability. और प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला ये है, R minus D divided by U minus D. Probability निकालने का Risk Neutral Probability का फॉर्मूला। सर ये Risk Neutral Probability, हाँ बेटे ये आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, और इसका डेरिवेशन मैंने यहाँ दिया है, हालांकि रिवीजन में डेरिवेशन नहीं करोगे।
ठीक है, कैसे डिराइव हुआ है ये दिया है, पर मैं फिर भी आपसे कुछ कहना चाहता हूँ, बिल्कुल ध्यान से समझना, थोड़ा सा हिंट दे दूंगा, बाकी आप काम कर लोगे। डेरिवेशन ऐसा है, और सुनो बाइनोमियल का तो मेरा डला भी होगा कि यार आज है प्राइस 500, आज शेयर का प्राइस, आज शेयर का प्राइस है पाँच सौ रुपये, कल को शेयर का प्राइस 600 भी हो सकता है, 600, या तो शेयर का प्राइस 400 भी हो सकता है, 400। ठीक है, तो सर एक्सपेक्टेड क्या हो सकता है? एक्सपेक्टेड 600 भी हो सकता है, 600 होने की प्रोबेबिलिटी 0.7, और सर 400 होने की प्रोबेबिलिटी 1 माइनस पॉइंट सेवन। ठीक है, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा सर? एक्सपेक्टेड प्राइस आएगा after one year, expected price. जिन्होंने कर रखा है उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी समझने में कि मैं कहता हूं आज शेयर खरीदूं और एक साल बाद बेचने का सोचूं तो एक साल बाद कितने का बिक सकता है, this into this, this into this, इन दोनों को प्लस कर देना तो क्या आ जाएगा? Expected price. मैंने कहा भाई एक्सपेक्टेड प्राइस ठीक है, पर कम से कम कितने का बिकना चाहिए? मैंने कहा अगर इन पैसों को 500 को मैं बैंक में जमा करता तो 10% इंटरेस्ट मिलता इंटू 1.10, तो अगर मैं बैंक में जमा करता हूं तो 550 मिल रहा है, तो इनको मल्टीप्लाई करने के बाद भी मेरे पास 550 ही तो आना चाहिए। मैं प्रोबेबिलिटी निकालने की कोशिश कर रहा हूं कि यार बैंक में जमा करने से 550 रुपए मिल रहा है, तो शेयर मार्केट शेयर खरीदूं तो भाई एक साल बाद कम से कम 550 रुपए मिलना चाहिए। ठीक है सर, बैंक में पैसा जमा करते हो तो रिस्क नहीं है, पर अगर आप शेयर मार्केट शेयर खरीद रहे हो तो रिस्क नहीं होगी, Risk Neutral है, रिस्क है ही नहीं है, एजम्पशन। और वो प्रोबेबिलिटी मुझे निकालना है, और मैंने कुछ नहीं किया, उसी को डर बैंक में जमा करूं तो सर बैंक में जमा करूं तो 550 और शेयर खरीदूं तो 600 इंटू प्रोबेबिलिटी और 400 इंटू वन माइनस प्रोबेबिलिटी, और इसी को डेरिवेशन से मैंने किसका फॉर्मूला निकाल लिया, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला निकाल लिया, और प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला ये निकल के आ गया। डेरिवेशन डिस्कशन नहीं करूंगा, मैंने पहले भी कहा था आपको दो फॉर्मूले से काम करना है, प्रोबेबिलिटी वाला फॉर्मूला, और सर हमको तो भी इसका डेरिवेशन ढंग से समझना है तो, तो अगर यूट्यूब में होगा मेरा तो मैं डिस्क्रिप्शन में ये भी वीडियो डाल दूंगा। ठीक है जी, ठीक है, सिंपल सी बात है। समस्या क्या है, मैं फिर से, आखिर क्या है बाइनोमियल? बाइनोमियल में हमें वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालना है, और वैल्यू ऑफ ऑप्शन कुछ नहीं है, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन जो है ना, expected value of option divided by 1.10, ये ये सब दिया रहेगा। समस्या सिर्फ प्रोबेबिलिटी की, प्रोबेबिलिटी कहाँ से आएगी, तो प्रोबेबिलिटी का आपको फॉर्मूला ये वाला चेक करना पड़ेगा। सर आर क्या होता है, डी क्या होता है, यू क्या होता है, डी क्या होता है, मैं एक क्वेश्चन के थ्रू बना दूं, एग्जाम्पल नहीं ले रहा हूं इस बार, क्वेश्चन ही ले रहा हूं।
ये क्वेश्चन सर एग्जाम का क्वेश्चन है। हाँ जी एग्जाम का ही क्वेश्चन ले लिया, एग्जाम्पल नहीं क्योंकि एग्जाम्पल में आपका टाइम बर्बाद होता है ना। चले जी, यस, क्या लिखा है? The current market price of an equity shares of Panchayat Limited 420। आज शेयर का प्राइस 420 रुपए। आज से तीन महीने बाद the maximum and minimum price of it is expected to rupees 500 and 400। Simple सी बात आपको समझ में आनी चाहिए। आज शेयर का प्राइस कितना है? 420, ठीक। तीन महीने बाद या तो 500 हो सकता है या तो 400 हो सकता है, प्राइस बढ़ सकता है या तो कम हो सकता है। तो अब मुझे चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। एक तो मुझे चाहिए आर, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला याद है? हाँ सर, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला था R minus D U minus D, ये वाला फॉर्मूला था, ठीक। तो मुझे चार चीज़ें चाहिए, आर डी, तीन ही चीज़ चाहिए। पहले प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला कहाँ से काम करेंगे, ठीक है sir. The risk free rate of interest कितना है? 8%, और कितना पीरियड है जी? 3 मंथ। तो बेटे 8% है तो 3 महीने का कितना परसेंट? 8 इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, तो कितना परसेंट? 2%। तो आर कितना हो जाएगा? 1.02 हो जाता। पर समस्या क्या है, यहाँ गिवन है कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग का फैक्टर, कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग, इसलिए अब मुझे आर का मतलब rate of interest, rate of interest 2% लेता, अगर ये नहीं लिखा रहता तो मैं 1.02 लेता, पर कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग का यहाँ इंफॉर्मेशन दिया है, मतलब मुझे वो लेना पड़ेगा। तो अब देखो मुझे किस किस चीज़ की ज़रूरत है। मुझे चाहिए एक तो आर, और आर का मतलब यहाँ कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग मतलब ई पावर आर टी, वो दिया 1.0202, ठीक। इसके अलावा मुझे क्या चाहिए? You. Price यहाँ कितना है? 500, यहाँ कितना है? 420। तो बोलो प्राइस कितना टाइम्स बढ़ा? 420 से कितना हो गया? 500, तो 1.1905 आर। डी 420, 400 हो गया, तो ये आ गया। अब फॉर्मूला हमारे पास है आर माइनस डी, आर का मतलब सर, आर का मतलब, आर का मतलब आर ये 1.0202, डी दिख ही रहा है आपको, यू दिख रहा है, डी दिख रहा है, तो फाइनली ये आ गया प्रोबेबिलिटी 0.2848। और अगर प्रोबेबिलिटी मिल गया तो सी यू मालूम है क्या? यस, सी यू तो दिख रहा है, कितना रुपए दिख रहा है सी यू? 50 रुपीज। तो 50 इंटू प्रोबेबिलिटी कितनी है इसकी, प्रोबेबिलिटी निकला है 1 पॉइंट, ये निकला है 0.2848। और सर जीरो की प्रोबेबिलिटी, जीरो की प्रोबेबिलिटी लिख दीजिएगा, डिवाइडेड बाय One point zero two zero two answer आ जाएगा। बस बात इतनी सी है यार, और कुछ नहीं। ये आ गया फाइनल यहाँ थर्टीन पॉइंट नाइन सिक्स। ठीक है जी, ठीक है सर। सर पॉइंट ज़ीरो टू का कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग कैसे निकालते हैं, तो ये मैंने आपको कहीं ना कहीं सिखाया होगा, तो प्लीज़ फोर ज़ीरो नाइन सिक्स को यूज करके किस तरह से काम होता है ये आपको पता है, तो मैं इस मैटर पे आपसे डिस्कस नहीं करूँगा ज़्यादा। वैसे टाइम मिला तो आगे देख लेते हैं। ठीक है, बात समझ में आती सर। इन्होंने ये कौन सी मेथड से कर रखा है, ये क्या मेथड है जो इन्होंने क्वेश्चन में कर रखा? कोई मेथड नहीं है बेटे, ये वो वाला जो मैंने ये डिराइव किया ना, उन्होंने इसी से प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला निकाला है। हमें ज़रूरत नहीं है, हम अपना जो कर रहे हैं ना वैसे भी करोगे तो चल जाएगा। It means क्या दो स्टेप्स में ही काम हो सकती है? यस, पहले नंबर पर क्या निकालिए प्रोबेबिलिटी, और दूसरे नंबर पर क्या निकालिए कॉल ऑप्शन का पे ऑफ। हालांकि मैंने जब रेगुलर क्लास में पढ़ाया है तो मैंने कुछ स्टेप्स लिखवाया होगा, और स्टेप में क्या क्या लिखवाएगा कि पहले में आप स्टैंडर्ड नोटेशंस या फिर गिवन करके लिख देना कि आर यू डी इस तरह से। फिर मैंने कहा उसके बाद Risk Neutral Probability, फिर उसके बाद मैंने कहा बाइनोमियल ट्री बना लेना, वही यहाँ प्राइस लिख दिया, यहाँ प्राइस, और उसके बाद वैल्यू ऑफ ऑप्शन। हालांकि एग्जाम में बाइनोमियल ट्री बनाना जरूरी नहीं है, बिना उसके भी काम हो सकता, दो स्टेप्स में काम हो सकता, पहले प्रोबेबिलिटी निकालना और उसके बाद सीधा कॉल ऑप्शन का पे, वो सीधा वैल्यू निकाल लीजिएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन उठाया था, एक क्वेश्चन और आ गया, पढ़े फिर से। यस, लिखा है Sumana wanted to buy share of E L L which has four one one to four ninety two a month later. एक महीने बाद शेयर का प्राइस फोर वन वन हो सकता है या फाइव नाइन्टी टू हो सकता है, ये बता रहा है। अब प्रेजेंट शेयर का प्राइस, प्रेजेंट शेयर का प्राइस फोर ट्वेंटी वन है। Her broker informs her that price of share can be sure up to five twenty two. Broker क्या बोल रहा है? ब्रोकर बोल रहा है सुनो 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 सुनो, चार सौ ग्यारह भी हो सकता है, पाँच सौ बयानवे भी हो सकता है, एक्सपेक्टेड प्राइस क्या हो सकता है? बोले पाँच सौ फाइव ट्वेंटी टू होगा ही होगा, आप बिल्कुल चिंता ना करें। And that she should buy one month call option. और इसलिए बोल रहा है कि वो देखो आज शेयर का प्राइस कितना, बोले आज है चार सौ इक्कीस और फाइव ट्वेंटी टू हो सकता है, तो प्लीज आप कॉल ऑप्शन खरीद लीजिए। ठीक है। In order to be prudent in buying the call, the share price should be more than और एटलीस्ट बोले फाइव ट्वेंटी टू से कम नहीं होना चाहिए, 522 से कम नहीं होना चाहिए। ये इस बात की श्योरिटी ब्रोकर मुझे दे दो। आप बोल रहे हो ना कम से कम 522 होगा तो लिख कर दे दो 522 होगा, पर एश्योरेंस जो है वो ब्रोकर दे नहीं पाया। ठीक है जी सर, यहाँ कहीं भी स्ट्राइक प्राइस है तो स्ट्राइक प्राइस हो सकता है 522, कहीं भी पता नहीं, 522 से ज़्यादा होना चाहिए। दो, she understand the uncertainty of the market, she wants to know the probability of attaining the share price five, 592 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है ये निकालना है ताकि हम कॉल ऑप्शन खरीद सके। Execution price 522 is justified, मतलब वो एक्सरसाइज प्राइस हो गया। यहाँ कहीं भी एक्सरसाइज प्राइस नहीं लिखा है, मैं आपसे यही बोल रहा हूँ। यहाँ बच्चे यहाँ इस क्वेश्चन में ना बड़े फंस गए बच्चे बुरी तरह से। भाई सिंपल सी बात है, प्राइस मैक्सिमम कितना हो सकता है 592, और कम से कम कितना हो सकता है 411। पर स्ट्राइक प्राइस कितना ये दिया नहीं है, आज का प्राइस कितना 421। तो ये लोग कह रहे हैं, इनका ये कहना है कि भाई 522 से ज़्यादा शेयर का प्राइस होगा, कम से कम 522 होगा, तो ये 522 है क्या, ब्रेक इवन पॉइंट वगैरह हो सकता है, हमें मतलब नहीं है। उनका कहना शेयर का प्राइस 522 से ज़्यादा होना चाहिए, पर उन्होंने कहा ये सब छोड़ो, 592 शेयर का प्राइस होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, दैट्स इट। इट मीन्स मुझे क्या, और साथ में आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट 3.60% दे रखा है और उसका ये भी दे रखा है 1.037। It means sir continuously compounding use करेंगे, यस। लेकिन सर अगर ये बोलता 3.6 दे देता 60 और बोलता यूज कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग, तो इसका जो फैक्टर है 1.0 ये कैसे आता, ये कैसे आता, ये इस तरह से आता। अगर आपको ई का निकालना 0.036 का कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग फैक्टर निकालना है तो सबसे पहले इसको डिवाइड कर देना 4096 से, जो भी यहाँ दिया रहेगा, प्लस वन कर देना और इंटू इक्वल टू बारह बार कर देना, तो आंसर आ जाएगा 1037। ये वाला जो गिवन है, और गिवन है तो भगवान से प्रार्थना कीजिए कि बहुत अच्छा किया भगवान। ठीक है, ठीक है सर। पूरी पिक्चर क्या समझ में सर? पूरी पिक्चर ये है कि एक तो हमको लगेगा आर जो कि 1.037 दिया है, एक तो लगेगा यू, तो सर 592 डिवाइडेड बाय आज शेयर का प्राइस कितना है 421, ये कर लेंगे। कुछ बच्चे बोलते हैं नहीं यहाँ 592 नहीं 522, 522 क्यों होना चाहिए भाई, 522 होना चाहिए, उनका ये कहना क्यों होना चाहिए, जबकि यहाँ बोला है कि 592 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है।
Five ninety two divided by four twenty one, तो one point four zero six two. और इसके अलावा मुझे लगेगा डी, डी में कितना जाएगा, four one one, four one one, four one one, four twenty one, nine seven six two. बस सॉल्व कर ली, प्रोबेबिलिटी भर निकालना, इसमें कुछ निकालना नहीं है। ये निकाला डी, ये निकाला यू, इसको सॉल्व कर लिया तो ये आ गया point one four one eight. ये भी आपके स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है, तो प्लीज़ आप नहीं छोड़ोगे। दोनों क्वेश्चन करवाए, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। फिर से बोल रहा हूँ, डायग्राम वगैरह बनाना ज़रूरी नहीं है, जैसे मैंने रेगुलर क्लास में करवाया हूँ आपसे। बना देते तो नंबर मिल जाएगा, नहीं बनाते तो ऐसा मैं ये नहीं बोलूँ कि नंबर कट जाएगा, ठीक है। मतलब प्रेजेंटेशन अच्छी दिखेगी, बाकी नहीं भी करते हो। आई सी ए आई का प्रेजेंटेशन है ये जो लिखा हुआ है, तो टेंशन ही खत्म, ठीक है जी। चलो जी, और एक क्वेश्चन पे चल रहा है, और ये जो क्वेश्चन है ना, ये किसका है, Two period Binomial Model. इसमें होता क्या था, इसमें हम बाइनोमियल, Binomial Model में जो एजम्पशन था उसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। वो बोलता था एक साल बाद दो पॉसिबल प्राइस है। मेरा ये कहना है कि भाई एक साल बाद हम ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है, अगर वो यूरोपियन है तो। अगर अमेरिकन है तो क्या बीच में भी ऑप्शन एक्सरसाइज किया जा सकता है? हाँ। तो आप एक साल, हम छः महीने भी बाद भी तो ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हैं ना, तो आप सीधा एक साल तक क्यों पहुंच रहे हो? आप पहले छः माह सोच कर देखो, अगर मज़ा आ गया और ऐसा लगा कि चलो यहीं एक्सरसाइज कर लेते तो यहीं कर लेंगे, नहीं तो फिर एक साल का सोचेंगे। तो हम वही करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम पहले छः माह, मतलब जो एक साल का पीरियड है उसको दो भागों में हमने बांट दिया, पहले छः माह और उसके बाद फिर एक साल। हम ये पहले डिसाइड करेंगे कि छः माह में एक्सरसाइज करें कि नहीं, वहाँ भी तो दो दो प्राइस हो सकते हैं ना, हम मानते हैं, तो दो प्राइस भाई अगले छः माह में भी तो दो प्राइस हो सकते हैं ना, और उसके बाद एक साल में भी दो प्राइस हो सकते हैं। तो हम का क्या कर रहे हैं, हम जो टोटल पीरियड है ना उसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, इसको हम बोल रहे हैं Two Period Binomial Model. कुछ बच्चों का और ये कहना हो सकता है कि सर हम तीन महीने में भी तो कर सकते हैं ना, हर तीन तीन महीने में सोच के देखेंगे तो ठीक है, वो फिर हो जाएगा फोर पीरियड Binomial Model. हमारे सिलेबस में नहीं है तो हम बात ही नहीं करेंगे। हमारे सिलेबस में जो टोटल पीरियड है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट में हम ट्रायल एंड एरर खेल कर देखेंगे कि यार एक्सरसाइज करना चाहिए कि नहीं, अगर आंसर आया नहीं तो फिर हम एक साल बाद सोचेंगे, अगर आंसर आया हाँ तो छह माह में ही एक्सरसाइज कर सकते हैं। इस तरह से हम काम करेंगे, ठीक है जी।
एग्जाम में क्वेश्चन आया था लास्ट अटेम्प्ट में, लास्ट अटेम्प्ट से पहले वाले अटेम्प्ट में, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल देता हूँ, वो क्वेश्चन जरूर देखोगे, अच्छा क्वेश्चन था। देखिए जी क्या लिखा है, लिखा consider a two year American call option. American मतलब, अमेरिकन मतलब बीच में ऑप्शन एक्सरसाइज किया जा सकता है, यस, तभी तो जरूरत पड़ेगी ट्रायल एंड एरर की। विथ स्ट्राइक प्राइस कितना है 50 और स्टॉक का करंट प्राइस भी कितना है 50। ये एक दिक्कत आ जाती है, हालांकि स्ट्राइक प्राइस कुछ और लिखा, लिखा होता तो ज़्यादा मजा आता। Assume that there are two time period of 1 year and each year the stock price move up or down by 20%. वो कह रहा है कि टोटल पीरियड एक साल का नहीं है, टोटल है 2 साल का, लेकिन आप उसको एक साल और एक साल इस तरह से आप एक साल और एक साल, पहले एक साल में सोच के देखेंगे, फिर हम सेकंड ईयर के एंड में आएंगे। और हर बार शेयर का प्राइस 20% से बढ़ सकता है, कम हो सकता है। रिस्क फ्री रेट कितना है 6%, ठीक है। Using binomial option model calculate the probability of price moving up and down. Also draw, आपको ड्रॉ भी करना है 2 पीरियड, ठीक है, पे ऑफ। तो सुनो इस तरह से, ये नोड बोलते हैं। आज शेयर का प्राइस कितना है 50, 20% से बढ़ सकता है तो 50 प्लस 20% 60 हो सकता है, 50 माइनस 20% 40 हो सकता है। ये फर्स्ट ईयर 60 प्लस 20% 72 हो सकता है, 60 माइनस 20% 48 हो सकता है, 40 माइनस 20% 32 हो सकता है, 40 प्लस 20% 48, तो यही हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, अब एक काम करते हैं हम लोग, यहाँ लिख देते हैं पे ऑफ सी you, sir इसको क्या लिखेंगे सी डी, इसको क्या लिखेंगे सी यू यू लिख देते, और सर इसको क्या लिखेंगे सी यू डी लिख देते हैं, या सी डी यू करके चल जाएगा, और सर इसको सी डी डी लिख देते। मतलब क्या कर रहा है, मैं पे ऑफ निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे बताओ एक्सरसाइज प्राइस कितना है 50, एक्सरसाइज प्राइस है 50, ये वाला 50 नहीं, किस्मत से ये वाला और एक्सरसाइज प्राइस एक जैसा दिया, ठीक है सर। चलो देखें 72 माइनस 50, तो यहाँ पे ऑफ कितना आ जाएगा 22, और यहाँ कितना जाएगा एक्सरसाइज जीरो जीरो। ठीक है सर, यहाँ भी देख ले, यहाँ भी तो एक्सरसाइज कर सकते हैं। यस, यहाँ टेन, यहाँ जीरो। ठीक है, अब ध्यान से, अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी के लिए फॉर्मूला क्या था, R minus D U minus D. R का मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट, और रेट ऑफ इंटरेस्ट देखो कितना दिया है सिक्स परसेंट, तो one point zero six minus point eight divided by one point two zero minus point eight, या तो बीस परसेंट से बढ़ेगा या तो बीस परसेंट से गिरेगा। जब इसकी प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हो तो प्रोबेबिलिटी कितना आ गया पॉइंट सिक्स फाइव। तो अगर मैं कहूँ यहाँ प्रोबेबिलिटी कितनी है पॉइंट सिक्स फाइव, और यहाँ प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री फाइव, यहाँ प्रोबेबिलिटी point six five, point three five. अब ध्यान से समझना मैं क्या कहना चाहता हूँ, अब इंपॉर्टेंट है बेटे मैं जो बोलना चाहता हूँ। Two Period Binomial Model में कभी भी हम बैक कैलकुलेशन करते हैं कि यार या तो बाईस रुपए का पे ऑफ हो मिल सकता, अगर हम सेकेंड ईयर के एंड तक जाते, बैक कैलकुलेशन होगा। अगर हम सेकेंड ईयर के एंड तक जाते हैं तो सर जी या तो ट्वेंटी टू का प्रॉफिट हो सकता है या तो जीरो। तो क्या है एक्सपेक्टेड और उसका क्या प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हैं? यस, twenty two, twenty two into point six five M plus zero into point three five M plus M R C, और डिवाइड करेंगे डिवाइडेड बाय वन पॉइंट जीरो six, तो सर ये आ गया थर्टीन पॉइंट फाइव जीरो। अब सुनना बेटे, सुनना, अब सुनने वाली बात है थर्टीन पॉइंट फोर नाइन एक्चुअली। अब मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, मैं यहां खड़ा हूं, नोड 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 कौन सा, नोड बी पे खड़ा हूं, और नोड बी पे खड़ा होकर सोच रहा हूं कि यार आज एक्सरसाइज करूं कि एक साल तक वेट करूं। प्राइस आज कितना हो चुका है, साठ रुपए। तो मैं सुना अगर आज एक्सरसाइज करता हूं तो मुझे दस रुपए का फायदा हो सकता है, लेकिन अगर मैं फ्यूचर में जाता हूं तो प्राइस इतना पे ऑफ भी मिल सकता, इतना भी पे ऑफ मिल सकता। ये प्रोबेबिलिटी, ये प्रोबेबिलिटी, और उसका प्रेजेंट वैल्यू भी निकाला तो आंसर कितना आ गया थर्टीन पॉइंट फोर नाइन। सवाल बस मुझे ये इन दोनों के विषय में सोचना, अगर आज ही एक्सरसाइज कर लेता हूं तो दस रुपए, अगर फ्यूचर में एक्सरसाइज कर सक, करता हूं तो फ्यूचर में बाईस रुपए पॉइंट सिक्स फाइव मिलेगा, लेकिन वो तो फ्यूचर का वैल्यू, उसका प्रेजेंट वैल्यू, क्योंकि मुझे इससे कंपैरिजन करना है ना दस रुपए से, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू भी निकाला मैंने, तो आ रहा थर्टीन पॉइंट फोर नाइन।
अब मुद्दे की बात यह है कि मुझे यहाँ ही एक्सरसाइज करना है, छोड़ देना उसके बाद, या फिर मुझे वेट करना चाहिए। अगर मैं इंतजार करता हूँ तो मुझे ज़्यादा पैसे मिलने वाले हैं। उसका प्रेजेंट वैल्यू भी निकालिए तो 13.49 मिलने वाला है। क्या करें आप खुद सोच के बताओ। सर इंतजार करो, दस रुपए के लालच में मत पड़िए। कुछ लोग बच्चों का यहाँ कहना था, ये कहना था कुछ बच्चों का कि सर ये तो एक्सपेक्टेड है ना, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। किसने कहा सर इसमें रिस्क है ना थर्टीन? कहाँ रिस्क है, नाम ही है इसका Risk Neutral. अच्छा सर, हाँ जी। और सर मान लो ये बीस रुपए होता तो, तो फिर इसको मैं कैंसिल कर देता, मेरे लिए ये बीस रुपए ही इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। बाकी तो फिर डिटेल में तो ये अब हमारे काम का नहीं है, ये दस रुपए इसको छोड़ो। मेरे लिए यहाँ ऑप्शन की वैल्यू कितनी है थर्टीन पॉइंट फोर नाइन। अब zero into this zero into zero ही आना और यहाँ भी जीरो ही आना, तो फिर तो इसको जीरो ही लेके चला, ठीक है। अब मैं यहाँ खड़ा हूँ, बैक कैलकुलेशन, और मैं यहाँ खड़ा हूँ और मैं सोच रहा हूँ अच्छा यहाँ से मुझे मिलेगा थर्टीन पॉइंट फोर नाइन और इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है पॉइंट सिक्स, और यहाँ से मिलेगा क्या जीरो और इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है पॉइंट थ्री फाइव, डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे वन पॉइंट जीरो सिक्स, तो इस नोट पर वैल्यू आ जाएगी ऑप्शन की। बात समझ में आ रही है सर? यूरोपियन कॉल ऑप्शन होता तो यूरोपियन होता तो यहाँ एक्सरसाइज कर ही नहीं सकते, मुझे यही पकड़ना पड़ता। डिटेल में समझाया हूँ, और ज़्यादा डिटेल सर दो घंटे लगाना इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देता हूँ। मुझे यहाँ ऑप्शन की वैल्यू निकालना तो क्या निकाल सकते हैं? यस, thirteen point four nine into point six five, zero into point three five divided by one point zero six. ये पहले नोट थर्टीन पॉइंट फोर नाइन आया, फिर thirteen point four nine into point six five, zero into point three five, one point zero six, तो ये आ गया। This two period binomial model. Speed से समझाना थोड़ा सा मुश्किल है, पर मैं रिवीजन करवा रहा हूँ ये सोच रहा हूँ, ठीक है। चलिए जी आगे, बाइनोमियल में ही Delta Hedging, इसका क्वेश्चन कॉन्सेप्ट ये था कि डेल्टा क्या है, डेल्टा क्या होता था, और डेल्टा ये होता था सर कि हम जिस शेयर का कॉल ऑप्शन खरीद रहे हैं, शेयर का कॉल ऑप्शन खरीद रहे हैं, तो सर अगर सुना ध्यान से, शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो कॉल ऑप्शन का वैल्यू तो बढ़ेगा। हाँ, शेयर का प्राइस बढ़ने से कॉल ऑप्शन का वैल्यू भी तो बढ़ेगा ना सर? हाँ सर, हाँ बिल्कुल सर। इट मीन्स सर बात ऐसी है, अगर मैं आपसे एक बात कहूँ, सुना ध्यान से, सौ रुपए का शेयर खरीदता हूँ, सौ रुपए का शेयर खरीदता हूँ, शेयर, और प्रीमियम के लिए अगर मैं कॉल ऑप्शन का प्रीमियम खरीदता हूँ तो मान लो मुझे दस रुपये देना पड़ रहा है। फिर से अगर मैं शेयर खरीदता हूँ तो सौ रुपये का, या तो मैं कॉल ऑप्शन खरीदता हूँ तो मुझे प्रीमियम देना है दस रुपये। ध्यान से समझो, शेयर खरीदता हूँ तो मैं क्या सोच रहा हूँ, शेयर का प्राइस बढ़ेगा। कॉल ऑप्शन खरीद रहा हूँ तो मैं क्या सोच रहा हूँ, मुझे फायदा होगा, शेयर का प्राइस बढ़ने से फायदा होगा। मान लो शेयर का प्राइस हो गया एक सौ दस, अगर शेयर का प्राइस बढ़ा तो क्या प्रीमियम ऑप्शन का वैल्यू भी बढ़ेगा? यस, और ये हो गया पंद्रह, फिफ्टीन। बात समझ में आ रही है? जो बच्चा शेयर खरीद रहा है उसको भी फायदा है कितने का, दस का। जो शेयर नहीं खरीद रहा है, जो ऑप्शन खरीद रहा है उसको भी फायदा है कितने का, पांच का। शेयर के प्राइस बढ़ने से ऑप्शन की वैल्यू बढ़ेगी, कॉल ऑप्शन की वैल्यू की। ठीक है जी, हाँ। तो साहब चाहे आप शेयर खरीदिए चाहे आप कॉल ऑप्शन खरीदिए, एक ही तो बात है। पर शेयर खरीदने से कितने का फायदा, दस का, ऑप्शन खरीदने से कितने का फायदा, पांच का। डेल्टा समझते हो? डेल्टा सुना, शेयर का प्राइस बढ़ने से ऑप्शन का वैल्यू भी तो बढ़ रहा है, पर शेयर का प्राइस दस रुपए से बढ़ रहा है, ऑप्शन का वैल्यू दस से नहीं बढ़ रहा है, पांच से ही तो बढ़ रहा है। शेयर का प्राइस बढ़ने से ऑप्शन का वैल्यू बढ़ेगा, पर आधे से बढ़ेगा, आधा। आधा मतलब change in value of option divided by change in price of share is equal to point five. या आप इसको और एक फॉर्मूला मैं आपको समझा दूंगा, बस इतनी बात समझ में आई। पॉइंट फाइव का मतलब समझा सकते हो? हाँ सर, पॉइंट फाइव का मतलब समझ में आ गया कि यार शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो ऑप्शन का वैल्यू भी बढ़ेगा, प्रीमियम भी बढ़ेगा, पर इक्वल नहीं बढ़ेगा, पॉइंट फाइव से आधा ही बढ़ेगा। यहाँ तक ठीक है। और दूसरी बात मैं ये बोल सकता हूँ, अगर आप शेयर खरीदते हो तो दस का फायदा, अगर आप ऑप्शन खरीदते हो तो पाँच का फायदा। आप भगवान करे आपको आधा शेयर खरीदने का मौका मिले तो आधा, एक शेयर पे कितने का फायदा, दस का, तो आधे शेयर पे कितने का, पाँच का। अगर आप आधा शेयर खरीदो तो पाँच का फायदा, अगर कॉल ऑप्शन खरीदो पाँच का फायदा। तो क्या दोनों मेरे लिए एक बराबर है? हाँ, यही मैंने सिखाया था आपको, एक call option is equal to आधा शेयर, ये चीज सिखाया मैंने आपको। ठीक है, याद आया थोड़ा बहुत? सर नहीं आ रहा याद, कोई बात नहीं, नहीं आ रहा तो भी चिंता ना करो, मैं आपको किसी और तरीके से समझा दूंगा। यहाँ रिवीजन ही तो करवाना है, एक्चुअल में कॉन्सेप्ट यही था, पर सुनना ध्यान से, किसी और तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा।
Mister Dayal is interested in purchasing equity shares of ABC. ये वाला क्वेश्चन तो यार मेरा डला हुआ है डिस्क्रिप्शन में, चाहो तो मैं छोड़ सकता हूँ, पर चलो जल्दी जल्दी करते हैं। जो अभी कितने का शेयर है, छः सौ रुपये का, और मिस्टर दयाल को ये लग रहा है कि शेयर का प्राइस सेवन एटी भी हो सकता है और फोर एटी भी हो सकता है। इट मीन्स अभी शेयर का प्राइस है छः सौ रुपये, शेयर का प्राइस सात सौ अस्सी भी हो सकता है या फिर फोर एटी भी हो सकता है। ठीक है जी। In three month the chances of occurring such variance sixty percent and forty percent probability दिया हुआ। A call option on the share of ABC Limited can be exercised at the end of three month, और कितने में एक्सरसाइज हो सकता है, सिक्स थर्टी। कौन सा ऑप्शन है जी, कॉल ऑप्शन। कॉल ऑप्शन। सवाल ये है, एक्सरसाइज प्राइस है छः सौ तीस, तो क्या एक्सरसाइज होगा? यस, वन फिफ्टी सी यू बोल सकते हैं, और सी डी कितना आ गया, जीरो। अब सुनना ध्यान से, डेल्टा निकालना पड़ेगा, क्या मांगा है। सुन, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। What combination of share and option should Mister Dayal select if he wants a perfect hedge. Perfect hedge, hedge का मतलब समझते हो? यस। अब मैं आपसे कुछ बोलना चाहता हूं, जब भी ये बोलेगा कि what combination of share and option, तो आपको Delta Hedging से ही क्वेश्चन करना। जहां भी शेयर और ऑप्शन का कॉम्बिनेशन पूछेगा तो आपको हेज ही करना पड़ेगा, Delta Hedging का। एक्चुअल में क्या है समझाने की कोशिश कर रहा हूं। क्या तीन महीने बाद शेयर का प्राइस सात सौ अस्सी हो सकता है? हाँ बोलो हाँ। चार सौ अस्सी, तो क्या शेयर का प्राइस में चेंज हो सकता है? हाँ सर, सात सौ अस्सी से चार सौ अस्सी हो सकता है। तो शेयर के प्राइस में वेरिएशन है, कितने का चेंज? चार सौ, सात सौ अस्सी माइनस चार सौ अस्सी, सर तीन सौ रुपये का चेंज हो सकता है। ऑप्शन का वैल्यू भी देखो, एक सौ पचास माइनस जीरो, तो एक सौ पचास का चेंज हो सकता है। शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो ऑप्शन का वैल्यू भी बढ़ेगा। कितने से शेयर का प्राइस बढ़ेगा? थ्री हंड्रेड से, तो ऑप्शन का वैल्यू कितने बढ़ेगा? वन फिफ्टी से। ऑप्शन का वैल्यू बढ़ जाएगा। शेयर का प्राइस में चेंज, ऑप्शन का वैल्यू में change, this is delta. Delta आप देखते हैं, शेयर का प्राइस में चेंज, शेयर का प्राइस तीन सौ रुपये से तो ऑप्शन का वैल्यू डेढ़ सौ रुपये से। तो sir Delta Hedging, yes delta क्या निकला? वन फिफ्टी डिवाइडेड बाय थ्री हंड्रेड, तो कितना आ गया? पॉइंट फाइव। बात समझने की कोशिश, फॉर्मूले पे नहीं जा रहा हूँ मैं, फील कर रहा हूँ कि शेयर का प्राइस बढ़ा तो ऑप्शन का वैल्यू भी बढ़ा। तो मेन क्या है? शेयर का प्राइस, तो बेस तो शेयर का प्राइस रखना पड़ेगा ना नीचे, ठीक है। तो डेल्टा, डेल्टा कितना निकला? पॉइंट फाइव। डेल्टा का मतलब क्या हुआ? पॉइंट फाइव। इसका मतलब हुआ साहब एक कॉल ऑप्शन बराबर है आधा शेयर, एक कॉल ऑप्शन बराबर है आधा शेयर।
अगर आपने कॉल ऑप्शन राइट कर रखा, राइट का मतलब समझ, समझ रहे हो, किसी को कॉल ऑप्शन बेच दिया, किसी को कॉल ऑप्शन बेच दिया, उसका कब फायदा होगा? जब शेयर का प्राइस बढ़ेगा। आपको डर, फिर से मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इसी स्ट्रेटजी से क्वेश्चन किया गया। अगर आपने कॉल ऑप्शन राइट किया है, राइट, किसी को कहा कि ठीक है शेयर का प्राइस बढ़ेगा ना तो मेरे से पैसे लेना, टेंशन मत लो, और वाकई शेयर अब प्रीमियम का पैसा रख लेंगे हम बात। आपने कॉल ऑप्शन राइट किया है तो आपको चिंता तो है यार, किस बात की चिंता, कहीं शेयर का प्राइस बढ़ गया तो, तो आपको पैसे देने पड़ेंगे ना। तो भाई साहब आपको हेज करना है, और हेज करने के लिए आप आधा शेयर खरीद के रख लो, क्योंकि मैं वही समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि डेल्टा का मतलब आधा शेयर इज इक्वल टू एक कॉल ऑप्शन, ठीक है। तो इसमें क्या करोगे आप, इसमें आप कॉल ऑप्शन राइट कर दोगे और उसको हेज करने के लिए आधा शेयर खरीद, उधर बढ़ेगा तो इधर भी तो बढ़ेगा, जो बढ़ेगा हम दे देंगे पैसे, ठीक है। यही उद्देश्य था। सबसे पहले आपको जब भी ये पूछेगा आपको डेल्टा निकालना पड़ेगा, डेल्टा का फॉर्मूला होगा आगे देख। To compute perfect hedge we shall compute hedge ratio. Hedge ratio बोल सकते हैं या डेल्टा भी बोल सकते हैं। और C one minus C two S one minus S two ये निकाला तो कितना आ गया पॉइंट फाइव। तो मिस्टर दयाल क्या करेगा, आधा शेयर खरीदेगा, एक कॉल ऑप्शन क्या करेगा, राइट करेगा। आपको ऑप्शन राइटर ही बनना पड़ेगा। तो अब तीन महीने बाद क्या हो सकता है, अब वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालने की कोशिश कर रहा हूं मैं। अब तीन महीने बाद क्या हो सकता है सर, तीन महीने बाद शेयर का प्राइस सात सौ अस्सी भी हो सकता है, ठीक, या तो चार सौ अस्सी हो सकता है। हमने क्या करके रखा है, हमने कॉल ऑप्शन राइट कर दिया और आधा शेयर खरीद के रखा है। अब हम सोच रहे हैं कि तीन महीने बाद दो ही पॉसिबिलिटी है, या तो शेयर का प्राइस सात सौ अस्सी हो सकता है या तो शेयर का प्राइस चार सौ अस्सी हो सकता है। अगर शेयर का प्राइस सेवन एटी हुआ तो क्या होगा, जो आधा शेयर रखा था उसको बेचेंगे, तो बेचेंगे तो आधा शेयर कितने का बिक जाएगा, तीन सौ नब्बे का। लेकिन, लेकिन आपने कॉल ऑप्शन राइट किया, सामने वाला एक्सरसाइज करेगा, और एक्सरसाइज प्राइस कहाँ गया भाई, एक्सरसाइज प्राइस छः सौ तीस, तो हमें देना पड़ेगा एक सौ पचास। तीन सौ नब्बे आएगा शेयर बेचने से, पर एक सौ पचास देना पड़ेगा, तो हमें दो सौ चालीस रुपए का कैश इनफ्लो हो जाएगा। कब होगा, तीन महीने बाद। अगर शेयर का प्राइस चार सौ अस्सी हुआ तो, तो जिसको मैंने कॉल ऑप्शन राइट किया वो तो एक्सरसाइज ही नहीं करेगा, पर आधा शेयर मैं बेचूंगा, चार सौ अस्सी इंटू पॉइंट फाइव, तो आधा शेयर बेचने पे मुझे कितना मिलेगा, दो सौ चालीस मिलेगा कैश इनफ्लो। इट मीन्स मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूँ सर शेयर का प्राइस भले ही कुछ क्यों ना हो जाए, सात सौ अस्सी क्यों ना हो जाए, चार सौ अस्सी क्यों ना हो जाए, किसी भी हालत में मुझे दो सौ चालीस रुपये मिलना मिलना है।
तो अब मैं ये सोच रहा हूँ कि यार आज मुझे एक कब मिलने वाला दोस्तों, चलिए एक साल बाद। तो सर आज शेयर का प्राइस कितना है? 600, और सर मुझे आधा शेयर खरीदना है तो मुझे कितना? तीन सौ, तीन सौ रुपया लगेगा। तो अब मैं ये सोच रहा हूँ यार 300 लगेगा रुपए, पर मैं कॉल ऑप्शन राइट करूंगा तो उससे मुझे प्रीमियम का कुछ पैसा, मिनिमम कुछ पैसा वसूल करूंगा, वो मिनिमम ही तो निकालना। तो 300 लगेगा कब? आज, और कुछ पैसा प्रीमियम से मिल जाएगा, और जो पैसा लगेगा 300 शेयर खरीदने के लगे कुछ पैसा तो प्रीमियम से मिल जाएगा, उसके अलावा जो पैसा लगेगा वो बैंक से ले लूंगा। तो बैंक को विथ इंटरेस्ट मुझे इतना पैसा देना पड़ेगा। विथ इंटरेस्ट, बात समझ में आ रही, 1.025 रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, 3 महीने का फैक्टर ले लिया मैं। बैंक वाले को मुझे चुकाना है, कितना चुकाना जरा सोचते हैं। 300 शेयर खरीदने के लिए लगना चाहिए था, पर प्रीमियम से वसूली हो जाएगी, बचा हुआ पैसे मैं बैंक से ले लूंगा और बैंक वाले को बोलूंगा कि भैया किसी भी हालत में 3 महीने बाद तो मुझे 240 मिलने वाला है, ठीक। तो इस तरह से मुझे प्रीमियम का वसूल कम से कम कितना करना पड़ेगा, 65.85। ये 1.025 कहाँ से आया ये आपको पता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट चेक कीजिएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट कहाँ है भाई, यह 10%, तो 3 महीने का 2.5%। तो प्रीमियम का वैल्यू कितना आया, वैल्यू आया 65.85। सर हम सीधा इसमें Risk Neutral से क्वेश्चन नहीं कर सकते थे कि प्रोबेबिलिटी दिया है, Risk Neutral से कर ही नहीं सकते थे क्योंकि इसमें बोला है combination of share and option, तो Risk Neutral नहीं चलता है, ठीक है। तो पहला बोला डेल्टा निकाल लिया, दूसरा वैल्यू ऑफ ऑप्शन ये भी निकल गया, तीसरा expected rate of return, expected rate of return. अब सुनो मेरी बात को ठीक से, शेयर का प्राइस 780 हो सकता है और शेयर का प्राइस 480 हो सकता है, सी यू और सी टी। तो एक्सरसाइज प्राइस कितना है सर, 630। तो भाई 630 माइनस सात सौ, एक सौ पचास, एक सौ पचास या फिर जीरो। अब जो ऑप्शन होल्डर है, मैं यहाँ ऑप्शन होल्डर के विषय में बात करूंगा, जरा सोचना। ऑप्शन होल्डर तो वो नहीं देख रहा ना कि क्या Risk Neutral Probability, वो Delta Hedging, उसको मतलब नहीं है। वो बोल रहा है आज कितना दूंगा, फ्यूचर में कितना मिलेगा। अब मैं देखो ऑप्शन होल्डर क्या सोच रहा है, ऑप्शन होल्डर सोच रहा है भाई कि यार ये भी आ सकता है और ये भी आ सकता है, क्या एक्सपेक्टेशन है? एक्सपेक्टेशन बोले 150 पे ऑफ आने की एक्सपेक्टेशन है 60% और जीरो आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 40%।
तो एक्सपेक्टेड पे ऑफ कितना आएगा, 150 इंटू सिक्सटी परसेंट। सर तो इनको मल्टीप्लाई करके प्रोबेबिलिटी से तो नब्बे रुपए आएगा सर। यस भाई साहब, जो ऑप्शन होल्डर है वो ये सोच रहा है कि आज मैं पैसे लगा दूं, कितना रुपए मांग रहा है प्रीमियम का, प्रीमियम का मांगा जा रहा है 65.85 और मुझे मिलेगा कितना, 90। तो क्या मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न, सर ये तो लगा रहे हो आज और ये आएगा तीन महीने बाद, बेकार की बात है। मुझे प्रेजेंट वैल्यू थोड़ी निकालना, मुझे निकालना एक्सपेक्टेड रिटर्न। आज लगा के फ्यूचर में कितना आएगा, this is expected rate of return. तो कॉल ऑप्शन होल्डर को मिलेगा 90, एक्सपेक्टेड है, और आज लगा रहा 60, तो परसेंटेज रिटर्न कितना आ रहा है 36.67 परसेंटेज। ये भी पूछा, तो इस क्वेश्चन को आपको याद करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। तीन चीजें पूछा था, आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा आएगा तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन पूछा था और एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न बोला था। ठीक है जी, अब चले BSM की तरफ। Risk neutral probability Appraoch में बाइनोम दो चीजें पढ़ा, सिंगल पीरियड और मल्टी पीरियड, टू पीरियड। इसके अलावा delta hedging, replicating portfolio approach नहीं है, Put Call Parity में करवाऊंगा नहीं, जिसको करना होगा वो डिस्क्रिप्शन में जाकर देख ले। एक्सपेक्टेड, और अब मैं चल रहा हूँ BSM पर, ठीक है जी, वो लास्ट होगा हमारा ऑप्शन में। फिर Option Strategy है थर्ड वाला पार्ट, वो भी कर लेंगे। It means तीन पार्ट थे ऑप्शन के, Basics, दूसरा कौन सा था यार, वैल्यू ऑफ ऑप्शन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और तीसरा Option Strategy. अभी BSM बाकी है तो BSM पहले कर लेते हैं। चलो जी, अब बात करते हैं BSM की, ठीक है। तो BSM में क्या है, BSM सर और क्वेश्चन, क्वेश्चन तो सर ऐसा है कि मैंने एक ही क्वेश्चन लिया है और वो जो क्वेश्चन है वो आपके स्टडी मटेरियल का है। BSM कहना क्या चाहता है, BSM कुछ भी नहीं कहना चाहता। BSM सिंपल Binomial Model में बड़ी सारी समस्याएं थी, और समस्याएं क्या थी वो मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि वो बोलता था कि दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकती है, जबकि प्राइजेस तो बहुत सारी हो सकती है। ऐसे बहुत सारी एजम्पशन थी, तो इसी की वजह से BSM आया। और सिंपल सी बात है, BSM कह क्या रहा, BSM कह रहा कि भाई कॉल ऑप्शन की वैल्यू कैसे निकालोगे, वैल्यू ऑफ कॉल। तो वैल्यू ऑफ कॉल के लिए उन्होंने कहा कॉल ऑप्शन की वैल्यू निकालना, तो इसको मैं सी जीरो ले लेता हूँ, ठीक है। अब एक बात बताऊँ, उन्होंने कहा कुछ बातें मैं आपके साथ कर लूँ। बात इतनी सी है कि शेयर का प्राइस मान लो एक साल बाद आज 500 है, 500 आज 500 है, एक्सरसाइज प्राइस है 550 और शेयर का प्राइस 600 हो सकता है, शेयर का प्राइस 600 हो सकता है। सुनना ध्यान से, एक्सरसाइज प्राइस कितना है 550, शेयर का प्राइस कितना हो सकता है 600 हो सकता है। तो कॉल ऑप्शन की वैल्यू बताइए, दिख रहा है वो लोग अगर एक्सरसाइज करते हैं तो कितने का डिफरेंस है 50, तो कॉल ऑप्शन की वैल्यू कितनी होगी 50। वही तो कर रहे हैं हम, expected value of option, share का price minus exercise price, share का प्राइस ज़्यादा होना चाहिए ना यार, कॉल ऑप्शन में शेयर का प्राइस ज़्यादा होना चाहिए। तो उन्होंने कहा एक काम करो, सिंपल सा उन्होंने एस, एस का मतलब शेयर का प्राइस माइनस ई कर दिया, एस माइनस ई, एस का मतलब स्टॉक का प्राइस, करंट स्टॉक प्राइस, बस इतना है। अब सवाल बस इतना है, शेयर का प्राइस लेना कहाँ का है, शेयर का प्राइस 500 कि 600। और एक समस्या सुनना बेटे, सुनना बेटे ध्यान से, शेयर का प्राइस कब का लेना है हमें, आज का लेना है कि एक साल बाद का लेना है, और एक साल बाद का लेना है तो एक साल बाद का शेयर का प्राइस क्या होगा हमें आज कैसे पता लगेगा। तो उनका ये कहना पड़ा शेयर का प्राइस आज का ही ले लीजिए और उसमें कुछ एडजस्टमेंट कर दीजिए। शेयर का प्राइस आज का मतलब एस कौन सा लेना, एस लेना है जीरो और इसमें कुछ एडजस्टमेंट कर देना है, ठीक। ये तो बात समझ, शेयर का प्राइस कब का लेना, आज का। स्टॉक के प्राइस में से exercise minus exercise price minus करेंगे, जो आएगा वो ग्रॉस पे ऑफ होगा और वही वैल्यू ऑफ ऑप्शन होगा। सर शेयर का प्राइस आज का लिया, ठीक है, एक्सरसाइज प्राइस कब का ले रहे हो आप, एक साल बाद का, कैसे कंपैरिजन हो सकता है? शेयर का प्राइस आज का, एक्सरसाइज प्राइस एक साल बाद का, तो ठीक है ना, उसको भी हम प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो उसका, खुश, प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया ना। अच्छा सर अब ठीक है, ये भी आज का होगा, एक्सरसाइज प्राइस फ्यूचर का, उसमें प्रेजेंट वैल्यू और स्टॉक का प्राइस उसमें कुछ वेरिएशन करेंगे, ये भी आज का प्राइस है, ये भी आज का प्राइस बना लिया बस। पर इसमें कुछ एडजस्टमेंट होगा, इसमें भी कुछ एडजस्टमेंट होगा, जिसके लिए हम जेड टेबल का यूज करेंगे। इसका मतलब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे एन डी वन से और इसको मल्टीप्लाई करेंगे एन डी टू से, एस माइनस ई, यही उन्होंने फॉर्मूला बनाया, S zero into N D one और exercise price into N D two. हालांकि इस पे इस, इस पर मेरा बहुत बड़ा लेक्चर डला हुआ है यूट्यूब में, अगर डिटेल में समझना चाहते हो तो, पर प्लीज़ मत जाओ डेरिवेशन के पीछे, अब भी टाइम ही नहीं है आपके पास।
एस जीरो को मल्टी, बस हो गया खत्म, BSM खत्म। लोग डरते हैं, एस जीरो को मल्टीप्लाई कर देना एन डी वन से और एक्सरसाइज प्राइस को मल्टीप्लाई कर देना एन डी। सर ये है क्या चीज़? ये एक्चुअली प्रोबेबिलिटी है। अब मैं बहुत सारी चीज़ बोलूँगा कि प्रोबेबिलिटी इस बात की क्या शेयर एक्सरसाइज होने के क्या चांसेस है, कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज होने के क्या चांसेस है, इन सब का कोई मतलब नहीं है। इन दोनों को मल्टी, और जिसको मतलब समझना है उसको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, मैं BSM का लिंक दे देता हूँ, ठीक है। तो सर फाइनल क्या समझ में आया? फाइनल कुछ भी नहीं है भाई, आप BSM छोड़कर मत जाओ। क्यों जा रहे हो BSM छोड़ के? बस आपको क्या एस जीरो पता है, हाँ, आपको क्या एक्सरसाइज प्राइस पता होगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू तो निकाल ही सकते हैं। तो सिर्फ क्या एन डी वन और एन डी टू के लिए आप BSM छोड़ के चले जा रहे हो? आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा तो क्यों ऐसा कर रहे हो? ठीक है जी, हाँ सर। अब सवाल ये है कि एन का मतलब, इसके लिए तो आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल देखना पड़ेगा। हमें डी वन और डी टू बस इसका वैल्यू पता लग गया तो लॉटरी लग गई, और कुछ भी नहीं करना है, डी वन और डी टू। और ये थोड़ी सी समस्या है। डी वन का फॉर्मूला है आपके पास L N S zero by E plus bracket में जाएगा R plus variance of stock divided by two into T. हालांकि इसका डेरिवेशन जो हुआ है उसका मतलब मैंने समझाया था, mu sorry X minus mu divided by standard deviation. हालांकि ये मैं समझाया हुआ हूँ BSM में कि ये जो डी वन निकल रहा है ना, ये कुछ नहीं है जेड टेबल, ऐसी तो जेड का वैल्यू निकालते थे ना, ये इसी से बना हुआ है। क्या फॉर्मूला है डी वन का? डी वन का ही फॉर्मूला मुश्किल है बेटे, L N S zero by E plus R plus variance divided by two multiply किससे कर देंगे, टी से, और यहाँ पीरियोडिकल स्टैंडर्ड डेविएशन हो जाएगा। और डी टू तो सिंपल है, D two is equal to D one minus periodical standard deviation. बस मेन ये वाला फॉर्मूला है यार। मैं बस आपसे ये कहता हूँ प्लीज़ BSM मत छोड़ो, इसलिए मत छोड़िए, ये पता है जी, ये पता है, बस डी वन का फॉर्मूला थोड़ा सा मुश्किल है, इसके लिए BSM क्यों छोड़ के जा रहा हो? मत करो, कोई ग्राफ और कोई जेड टेबल या करो बनाने की नहीं है ज़रूरत, आप मत बनाइए, बस फॉर्मूले लगाइए, आंसर निकालिए, ठीक है। ज़्यादा समझने के चक्कर में ना हमें ना चीज़ें मुश्किलें लग मुश्किल लगने लगती है, बहुत ज़्यादा हम डीप में जाने की कोशिश करते हैं, फिर step number one, step number two, step number three, four, five, six, इसलिए बच्चे बोलते हैं सर छोड़ ही देना। क्यों छोड़ो, ये पता है, ये पता है, ये निकाल लेंगे, ये निकालेंगे, ख़त्म करते हैं काम। ठीक है सर, क्वेश्चन के थ्रू समझे कि यस, क्वेश्चन के थ्रू समझ लेते हैं।
From the following data for certain stock, question number seven की मैं बात कर रहा हूँ, ये क्वेश्चन भी स्टडी मटेरियल से लिया गया है। Find the value of call option. Stock का प्राइस दिया है एस जीरो, ई दिया है seventy five. Standard deviation of continuously compounding, standard deviation दिया है, मैच्योरिटी मतलब टाइम दिया सिक्स मंथ, सिक्स मंथ को हम पॉइंट फाइव ईयर्स बोलेंगे, और रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है ट्वेल्व परसेंट। जेड टेबल की वैल्यू दिया है, और सर ना दिया हो तो, तो कुछ नहीं कर सकते, दिया ही रहेगा। पर ये समझना area of the left और राइट वन टेल एरिया दिया, ये यही भर समझाने की कोशिश करूंगा, बाकी और कुछ नहीं। ये दिया है, उसके साथ ये दिया है, इसके अलावा ई एक्सपोनेंशियल या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग का फैक्टर दिया है, नेचुरल लॉग का फैक्टर दिया है। ठीक है जी, ठीक है। अब सबसे पहले इन्होंने कहा यार हम डी वन का फॉर्मूला हमको मालूम है, हमें सी जीरो निकालना है, एस जीरो को मल्टीप्लाई किससे करेंगे, एन डी वन से, minus present value of exercise price, इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे, एन डी टू से। मुझे एक बात बताऊं, मुझे कहीं भी समस्या नहीं है, इसमें कोई समस्या नहीं है, इसमें कोई समस्या नहीं है, बस मुझे डी वन और डी टू में समस्या है। तो डी वन और डी टू सबसे पहले निकाल ले, डी वन का फॉर्मूला है और डी टू का फॉर्मूला है, ठीक है। सबसे पहले डी वन की बात करते हैं, सबसे पहले डी वन की बात करते हैं, डी वन और डी वन में S zero divided by E और S zero divided by E की बात करो, एस जीरो यहाँ कितना है, एटी डिवाइडेड बाय सेवेंटी फाइव, तो सर ये आ गया one point zero six six seven one, और ये नेचुरल लॉग, तो सर इसकी वैल्यू दिया होगा कि क्वेश्चन में 99% वैल्यू दिया होगा, one point zero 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 six six seven का नेचुरल लॉग यहाँ दिया, नेचुरल लॉग वन पॉइंट, और इसकी वैल्यू दिया zero point zero four six six four six, ये वैल्यू आपको दिया रहेगा। इसका नेचुरल लॉग लॉग निकालना है तो लॉग की वैल्यू दिया हुआ है। सर भगवान ना करे ना दिया हो तो एक परसेंट चांस है कि अगर ना दिया हो, ना दिया हो तो निकालने का मैंने मेथड बताया, जिसका भी आपको नेचुरल लॉग लग निकालना one point zero six six seven, उसको स्क्वायर रूट करना बारह बार, माइनस वन करना, इंटू करना फोर जीरो नाइन सिक्स, तो यही आ जाएगा। पर दिया हुआ है तो ज़्यादा समस्या है नहीं। फिर twelve percent into point zero eight into point five time period T, और फिर ये, तो यहाँ कितना निकला point five eight two zero, और डी टू कितना निकला point two nine nine two. पर मुझे डी वन नहीं चाहिए, मुझे चाहिए एन डी वन।
उसका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल मुझे चाहिए N D one point five eight two zero, D one निकल गया था, इसकी जेड टेबल में क्या वैल्यू है मुझे ये निकालना, ये इंपॉर्टेंट है। अब सुनना बेटे ध्यान से समझना, मुझे किस पर वैल्यू चाहिए, मेरा डी वन क्या निकला point five eight two zero. यहां चेक करो क्या पॉइंट फाइव एट टू जीरो का कोई वैल्यू दिया है, नहीं दिया है पॉइंट टू फाइव का, पॉइंट थ्री का, पॉइंट फाइव फाइव का, पॉइंट सिक्स का। तो मुझे अब इंटरपोलेट करना पड़ेगा। मुझे पॉइंट फाइव फाइव का वैल्यू दिया है, मुझे पॉइंट सिक्स का वैल्यू दिया है और इसी के बीच में तो पॉइंट फाइव एट टू जीरो। तो क्या मैं वैल्यू निकाल सकता हूँ इंटरपोलेट करके? यस, ये देखो पॉइंट फाइव फाइव का वैल्यू दिया, पॉइंट सिक्स जीरो का वैल्यू दिया हुआ है और मुझे चाहिए पॉइंट फाइव एट टू जीरो का। तो इन दोनों का डिफरेंस आ रहा पॉइंट जीरो फाइव, तो इन दोनों का डिफरेंस आ रहा है। इट मीन्स जैसे ही मैं ये बढ़ा तो यहाँ इसका वैल्यू क्या हो गया, कम हो गया, कम, याद रखना कम हो गया। मुझे चाहिए, मुझे इसको बढ़ाना तो है पर पॉइंट फाइव फाइव से पॉइंट सिक्स पर नहीं ले जाना है, मुझे बस इतना सा बढ़ाना है, ठीक है। तो अब देखो मैंने कैसे किया, जैसे ही मैं पॉइंट फाइव फाइव पर वैल्यू लेता हूं तो कितना आ रहा पॉइंट टू नाइन वन टू, ठीक है। और जैसे ही मैं पॉइंट ज़ीरो फाइव से चेंज करता हूं तो इतना चेंज हो जाता है, पर मुझे पॉइंट ज़ीरो फाइव का चेंज नहीं करना, मुझे पॉइंट ज़ीरो थ्री टू का चेंज करना, इंटरपोलेट किया हुआ आपने, तो आंसर कितना आ गया पॉइंट टू एट ज़ीरो थ्री। बहुत अच्छी बात है, ये निकल गया। अब समझना मैं क्या कहना चाहता हूँ, दिक्कत ये है कि ये जो एरिया है वो किस तरफ का, वन टेल एरिया है, वन टेल इधर का भी हो सकता है, इधर का एरिया दिया है, जबकि मुझे ये वाला एरिया नहीं चाहिए कभी भी। BSM में हम क्यूमुलेटिव एरिया लेते हैं, हमें मुझे ये, ये वाला एरिया चाहिए, टोटल एरिया चाहिए, जबकि उसने वन टेल एरिया दिया हुआ है। क्या करें, इस पूरे कर्व की वैल्यू क्या होती है वन, तो क्या इसको, क्योंकि मुझे ये वाला एरिया हटाना, बाकी वाला एरिया मुझे चाहिए, तो क्या मुझे वन से माइनस करना पड़ेगा? यस, अगर वन से आप माइनस कर दो पॉइंट टू एट जीरो थ्री, तो ये वाला वैल्यू हो जाएगा point seven nine seven one nine seven, ठीक। हमें BSM में एरिया कौन, याद रखो BSM में कभी भी हमेशा कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग ही यूज होगा। दूसरी बात, BSM में हमें एरिया कौन सा देखना होता है, हमें क्यूमुलेटिव एरिया देखना होता है। तो ये आ गया मेरे ख्याल से डी एन डी टू आप निकाल सकते हो, तो अब कुछ बचा नहीं है, अस्सी इंटू एन डी वन और this divided by N D two, answer आ गया थर्टीन पॉइंट नाइन सिक्स।
अगर मैं आपसे बस एक बात कहूँ, तीन ही तो फॉर्मूले हैं यार, एक है डी वन का फॉर्मूला, एक डी टू का फॉर्मूला और एक सी जीरो। मेरे ख्याल से इस फॉर्मूले में कॉल ऑप्शन में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इसमें तो S zero into N D one करना है minus present value of exercise into N D two करना है, इसमें तो कोई समस्या है नहीं है। डी वन में ही समस्या है तो उतना तो यार मैनेज कर सकते हो, इसके लिए क्या आप BSM छोड़ दोगे? ठीक है जी, बस यही क्वेश्चन कराऊंगा, इसके अलावा क्वेश्चन नहीं कराऊंगा BSM के, बाकी आपको तो प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ऑप्शन क्या खत्म हो गया सर? ऑप्शन खत्म नहीं हुआ, ऑप्शन मुझे तीन पार्ट में करवाना था। फर्स्ट पार्ट में क्या किया था हम लोगों ने? Basics. सेकंड पार्ट में क्या किया? वैल्यू ऑफ ऑप्शन, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Risk Neutral Probability Appraoch. उसमें भी फिर हमने सिंगल पीरियड और, अ, टू पीरियड देखा। Delta Hedging का एक क्वेश्चन करवाया, BSM का एक क्वेश्चन करवाया, Put Call Parity में नहीं करवाया, <coughs> सॉरी। ठीक है जी सर, अब क्या करना है? अब आ जाते हैं part number three, option strategy. Option strategy है, और जिन्होंने मेरी रेगुलर क्लास ले रखा है उन वो तो Option Strategy से थक गए होंगे कि सर पता नहीं क्या क्या Option Strategy है। पर मेरे लिए strap, strip, bull, bearish, butterfly काम के नहीं है, क्योंकि इससे किताबों में कोई क्वेश्चन है नहीं है और एग्जाम में भी कोई क्वेश्चन नहीं आया है। जो आया वो किससे आया? स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल से। अंतर क्या है सर स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल से? अंतर कुछ नहीं है बेटे। जब हमें ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है तो हम कौन सा ऑप्शन खरीदते हैं? Call option. जब ऐसा लगता है कि फ्यूचर में शेयर का प्राइस गिर जाएगा, कौन सा ऑप्शन? Put option. हमको ऐसा लग रहा है कि मार्केट में क्योंकि, अ, यूक्रेन और क्या-क्या वार चल रहा है भाई, जहाँ रूस, मार्केट में ऐसा लग रहा कुछ होने वाला, भूचाल होने वाला, आने वाला, पक्का पक्का आने वाले दो तीन महीने में तो मार्केट में भूचाल आ जाएगा। ये नहीं मालूम कि बढ़ेगा कि कम होगा, पर कुछ ना कुछ होने वाला है। बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है। कौन सा ऑप्शन खरीदना चाहिए? बढ़ेगा तो कॉल सर, गिरेगा तो पुट। भाई मुझे नहीं मालूम ना बढ़ने वाला है कि कम होने वाला है, तो सर दोनों ही खरीद लो ना, कॉल और पुट दोनों खरीद लो। जाएगा क्या? प्रीमियम ही तो जाएगा ना, एक ना एक तो बहुत बढ़ेगा, बहुत बढ़ेगा तो वो जो प्रीमियम है ना वो निकल जाएगा हमारा, और उसके अलावा और कमा लेंगे। ये तो बहुत गिरेगा तो भी दोनों का प्रीमियम काटने के बाद भी कमा लेंगे हम। यस, it means जब भी आपको पता ना चले कि मार्केट बढ़ने वाला है कि कम होने वाला, तो आप स्ट्रेटजी बना सकते हो। आप कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन दोनों एक साथ खरीद सकते हो। अगर आप एक ही एक्सरसाइज प्राइस पे खरीदते हो तो उसको बोलते हैं स्ट्रैडल्स।
और अगर अलग अलग स्ट्राइक प्राइस पे खरीदते तो उसको बोलते हैं स्ट्रैंगल्स। कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन अगर एक ही एक्सरसाइज प्राइस पे खरीदते तो उसको क्या बोलते हैं? स्ट्रैडल्स। और अलग अलग पे खरीदते हैं तो स्ट्रैंगल्स। और उसके अलावा भी मैंने बहुत सारी बात कर रखा है। सर समझाओगे कि थोड़ा बहुत बेटे समझना क्या, मैंने काम की बात कर लिया और डिटेल में पढ़ना तो डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, पक्का डाला होगा। ये लिखा है थ्योरी, हालांकि ये थ्योरी हमारे काम की नहीं, आप रीड कर लीजिएगा। वही मैंने जो बोला था वो बात कर चुका हूँ। मैं सीधे क्वेश्चन पे आता हूँ जो मुझे करवाना है, इससे क्वेश्चन आता है Option Strategy. लिखा mister X establish the following spread on the Delta Corporation stock. Spread लिखा ये स्ट्रेटजी क्या कर रहा भाई मिस्टर एक्स ये बताओ। बोले परचेस किया three month call option, call option ठीक है, प्रीमियम तीस, एक्सरसाइज प्राइस कितना फाइव फाइव जीरो, इससे बढ़ेगा तो एक्सरसाइज, और प्रीमियम का कितना गया तीस। इसके अलावा और क्या परचेस किया है, पुट, प्रीमियम कितना गया पाँच, एक्सरसाइज प्राइस कितना है चार सौ पचास, तो चार सौ पचास से कम होगा तो एक्सरसाइज, ठीक है। डेल्टा कॉर्पोरेशन स्टॉक अभी कितने का है, बोले फाइव हंड्रेड का, प्रॉफिट और लॉस निकालना है अगर शेयर का प्राइस पाँच सौ ही रहता है तो। अगर शेयर का प्राइस पाँच सौ रहता फाइव हंड्रेड, कॉल एक्सरसाइज होगा क्या? नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि बड़ा टोटल प्रीमियम कितना गया मेरे पास है थर्टी फाइव। कॉल ऑप्शन इसलिए एक्सरसाइज नहीं होगा क्योंकि फाइव हंड्रेड से एक्सरसाइज पाँच सौ पचास से ऊपर होना चाहिए, जबकि शेयर का प्राइस पाँच सौ है ना, तो पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, तो टोटल मेरा लॉस कितने का हो जाएगा थर्टी फाइव। अगर थ्री फिफ्टी होता है तो कॉल लैप्स हो जाएगा, पुट एक्सरसाइज कर लेंगे, कितने का प्रॉफिट सौ या लॉस माइनस थर्टी फाइव, तो सिक्सटी फाइव का प्रॉफिट। अगर शेयर का प्राइस बढ़ के छः सौ होता तो पुट गया पचास माइनस पैंतीस, पंद्रह का प्रॉफिट, और इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड कर देना, बस बस इसको आपको पैराग्राफ में लिखना पड़ेगा, ठीक है। बाकी मुझे नहीं लगता कि क्वेश्चन में कुछ है, आप आराम से कर सकते हो। पैराग्राफ इस तरह से रहेगा, नेट लॉस कितने का है पैंतीस सौ का, नेट गेन कितने का है छः हज़ार पाँच सौ का, और यहाँ नेट गेन कितने का है पंद्रह सौ का। तो टोटल हमारा ऑप्शन ख़त्म हो गया। हम्म, थोड़ा सा फास्ट चलना ही था यार, कोई ऑप्शन ही नहीं था हमारे पास, इतना फास्ट नहीं चलोगे तो इस दिन पर। जो लोग पहली बार देख रहे हैं, रिक्वेस्ट है कि उनको ये समझ में नहीं आएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये समझ में नहीं आएगा। जो अगर ऐसा समझते हैं कि बिना क्लास किए हम ये रिवीजन कर लेंगे, भाई क्लास वालों के लिए है ये रिवीजन। चले जी, तो पहला पार्ट हुआ। मुझे दो पार्ट में डेरिवेटिव करवाना था, एक तो था मेरा बोलो ना यार, ऑप्शन और दूसरा कौन सा? फ्यूचर। तो अब बात किसकी करेंगे? अब बात करेंगे फ्यूचर की। सुना ध्यान से, ये हो आप, ये है राम और ये है श्याम, और शेयर का प्राइस आज चल रहा है पाँच सौ। राम को लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा और श्याम को लग रहा है कि शेयर का प्राइस कम हो जाएगा। ये बोलते चलो शर्त लगा लेते हैं। एक जो पोजीशन ले रखा है, पोजीशन, इसने कौन सा पोजीशन ले रखा है? लॉन्ग, और इसने कौन सा पोजीशन लगा है? शॉर्ट। अगर सिंपल लैंग्वेज में बोलूं तो ये अपसाइड बैटिंग किया और ये डाउन। आज से तीन माह बाद शेयर का प्राइस ये बोल रहा है बढ़ेगा, ये बोल रहा है कम होगा। कॉन्ट्रैक्ट बोले चलो कॉन्ट्रैक्ट हो जाए, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। और मान लो शेयर का प्राइस कितना हो जाएगा? पाँच सौ पचास। तो बोलो बेटे कौन जीत गया? सर राम जीत गया। कितने रुपए से? पचास रुपए से। कौन किसको पैसा देगा? श्याम राम को दे देगा। अगर शेयर का प्राइस तीन सौ रुपये हो गया तो अब कौन जीता? अब ये जीत गया दो सौ रुपये से, तो राम श्याम को। सिंपल है, इसमें कोई ऑप्शन वॉप्शन वाला प्रीमियम वीमियम का झंझट ही नहीं है, ठीक। ये कॉन्ट्रैक्ट कौन सा ये है? कौन सा कॉन्ट्रैक्ट? Forward contract. लेकिन यही शर्त अगर बीच में स्टॉक एक्सचेंज होता और वो लगवाता इन दोनों से, तो ये कॉन्ट्रैक्ट कौन सा होता? ये कॉन्ट्रैक्ट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होता। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में फेस टू फेस शर्त लगती है, दोनों पर्सन एक दूसरे को जानते हैं, पर बीच में स्टॉक एक्सचेंज है और दोनों ऐसे, तो फिर कौन काम करता है? स्टॉक एक्सचेंज काम करता है, ठीक। इसमें हालांकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में दोनों पार्टी को मार्जिन जमा करना पड़ता है और मार्जिन में डेली एडजस्टमेंट होता है, ये मैंने डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक। इस पर भी सर थ्योरी है, यस आ सकता है forward contract, future contract, OTC, over the counter, ये सब आ सकता है। तो ये डिटेल में डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, जिनको याद नहीं आ रहा उनको डिस्क्रिप्शन ही चेक करना पड़ेगा, क्योंकि थ्योरी तो मैं यहाँ नहीं पढ़ा सकता, ठीक है सर। तो ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के विषय में बता रखा है कि क्या होता है, बायर को खरीदना पड़ता है, सेलर को, हालांकि शर्त लगती है, बाकी और कुछ नहीं, ये ओवर द काउंटर होता है। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट स्टैंडर्ड होता है, स्टैंडर्डाइज का मतलब का मतलब यार स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू काम कर रहे हो ना, शर्त लगा रहे हो तो ऐसा नहीं कि रात में दस बजे आके शर्त लगाओगे, एक फिक्स टाइम होगा, स्टैंडर्ड लॉट साइज होगा, ये सब कुछ। स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू ट्रेड होता है, मार्जिन जमा करना पड़ता है और काउंटर पार्टी डिफॉल्ट कर नहीं सकती।
काउंटर पार्टी का बीच में स्टॉक एक्सचेंज है, ठीक है सर। दो पार्टी होती है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में, ठीक है, एक होता फ्यूचर बायर और एक होता फ्यूचर सेलर। साहब फ्यूचर बायर को बाय करना पड़ेगा, अल्टीमेटली ये अपसाइड बैटिंग करेगा या इसको लॉन्ग पोजीशन बोलेंगे, ये डाउन साइड बैटिंग करेगा, इसको क्या बोलेंगे हम, शॉर्ट पोजीशन। ठीक, एक बार अंतर देख ले फॉरवर्ड और फ्यूचर में क्या है। फॉरवर्ड में बीच में स्टॉक एक्सचेंज नहीं होता, इसमें स्टॉक एक्सचेंज होता है। कस्टमर अपने हिसाब से किसी भी टाइम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, कितनी भी क्वांटिटी में कर सकता है। यहाँ एक स्टैंडर्ड लॉट साइज होता होगा या स्टैंडर्ड टाइम होता होगा, उसी में आपको करना होता है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में कोई किसी के पास मार्जिन जमा नहीं करना पड़ता करता, लेकिन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में दोनों पार्टी को स्टॉक एक्सचेंज के पास मार्जिन जमा करना होता है और उसमें डेली एडजस्टमेंट होता है। इसका क्वेश्चन है वो मैं करवाना। काउंटर पार्टी डिफॉल्ट कर सकती है, इसमें काउंटर पार्टी डिफॉल्ट नहीं कर सकती, स्टॉक एक्सचेंज बीच में। इसमें ओनली मैच्योरिटी को सेटलमेंट तो इसमें डेली सेटलमेंट होता है। इस पे क्वेश्चन है, क्वेश्चन करेंगे तो बात समझ में आ जाएगी। लेस लेस लिक्विडिटी, लिक्विडिटी कम होती है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, जबकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में यार बहुत सारे लोग होते हैं तो फटाफट से आपको मजे नहीं यार, आपको कॉन्ट्रैक्ट किसी और को ट्रांसफर कर सकते हैं। रूल्स रेगुलेशंस कम होता है फॉरवर्ड में, फ्यूचर में स्टॉक एक्सचेंज है तो ज़्यादा होना ही होना है। ये जनरली हेजर्स यूज करते हैं, स्पेकुलेटर्स यूज कर सकते हैं। सर हेजर्स का मतलब ये वाली लाइन सर समझाओगे सर प्लीज़, उसके लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना ना यार, टाइम कम है ना आपकी। थ्योरी पे क्यों टाइम लगा है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो ज़्यादा अच्छा। स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर क्या होता है, निफ्टी सेंसेक्स और क्या, उस पर भी बैटिंग होती है, ठीक है। और इसका सेटलमेंट कैसे होता है, इन कैश होता है सिर्फ, फिजिकल डिलीवरी नहीं होती, ठीक। हमें बात करनी है न्यूमेरिकल, और न्यूमेरिकल में हमें टोटल मिलाकर चार पार्ट में काम करना है। एक तो सबसे पहले क्या करना, मार्जिन अकाउंट, एक ही क्वेश्चन है। ये दोनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। वेल, हालांकि मार्जिन का क्वेश्चन आया है, वो भी डला हुआ है, न्यू क्वेश्चन के लिस्ट में चले जाना। एक तो वैल्यूएशन ऑफ फ्यूचर ये करना और Beta Management ये करना, दो टॉपिक थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। और फिर कमोडिटी फ्यूचर ये तो है ही नहीं, एक क्वेश्चन है, मतलब हमारे लिए ये दो जो है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो स्टार्ट करते हैं numerical, margin valuation of future, beta management and फिर कमोडिटी फ्यूचर, ठीक है जी। चलो तो <clears throat> स्टार्ट करें। फ्यूचर में सबसे पहले बात करेंगे मार्जिन।
चाहे आप फ्यूचर बायर हो चाहे फ्यूचर सेलर, दोनों ही पार्टी को स्टॉक एक्सचेंज के पास मार्जिन जमा करना होता है। वैसे तो मार्जिन बहुत टाइप के होते हैं, लेकिन हमें जो बात करनी एक इनिशियल मार्जिन, एक मेंटेनेंस मार्जिन और एक वेरिएशन मार्जिन, तीन मार्जिन के विषय में बात करना। सपोज हमारा ये सोचना है, मान लो शेयर का प्राइस है एक हज़ार प्राइस और एक कॉन्ट्रैक्ट में हंड्रेड शेयर्स है, तो टोटल मिलाकर हमारा कॉन्ट्रैक्ट एक लाख रुपए का है। फिर से हम बैटिंग करना चाहते हैं और बैटिंग में प्राइस है, शेयर का प्राइस एक हज़ार और एक कॉन्ट्रैक्ट में हंड्रेड शेयर्स, तो टोटल मिलाकर एक लाख रुपए हो गया। तो स्टॉक एक्सचेंज के पास हम लोगों को, मन से बोल रहा हूँ, मार्जिन जमा करना पड़ेगा और मान लो ट्वेंटी परसेंट बीस हज़ार हमको जमा करना पड़ेगा और बीस हज़ार सामने वाली पार्टी को जमा करना होगा। हमको क्या लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा और सामने वाली पार्टी को लग रहा है कि शेयर का प्राइस कम होगा। हो गई जी, हम दोनों का पैसा जमा है, ये मेरा पैसा, इसको ए बोल देता हूँ, ये सामने वाले का पैसा है बी, शर्त लग चुकी है। और मेरा मानना है कि शेयर का प्राइस सौ रुपये से नहीं, प्राइस तो एक हज़ार है, एक हज़ार से बढ़ेगा और इसका मानना है कि प्राइस एक हज़ार से कम होगा। मान लो अगले ही दिन शेयर का प्राइस एक हज़ार बीस हो गया, एक हज़ार बीस, तो बोलो कौन जीता? ए, बीस रुपये से, तो बीस इंटू सौ, बीस इंटू सौ कितना होता है? दो हज़ार रुपये। ये मेरे अकाउंट में प्लस हो जाएगा, इसके अकाउंट से माइनस हो जाएगा। इसको बोलते हैं मार्क टू मार्केट एडजस्टमेंट। यहाँ तक ठीक है। शुरू में कितना मार्जिन जमा किया था? बीस हज़ार। इसको क्या बोला जाता है? इनिशियल मार्जिन। तो सर आपका टोटल मार्जिन कितना हो जाएगा? मेरा मार्जिन हो जाएगा ट्वेंटी टू थाउजेंड और सामने का वाला का कितना हो जाएगा? एटीन थाउजेंड। इस तरह से डेली बेसिस पर काम चलते रहेगा। सर ये मेंटेनेंस मार्जिन क्या है? सपोज मेंटेनेंस मार्जिन है पंद्रह हज़ार रुपये, इसका मतलब है कि पंद्रह हज़ार रुपये से कम मार्जिन का बैलेंस नहीं होना चाहिए। किसी कारणवश आपको बहुत ज़्यादा लॉस हो गया, आपको आठ हज़ार रुपये का लॉस हो गया, तो आपके पास मार्जिन कितना बचा? दस हज़ार। जबकि मार्जिन कितना मेंटेन करना है सर आपको? सर मार्जिन हमें मेंटेन करना है फिफ्टीन थाउजेंड और मार्जिन का बैलेंस कितना बचा? टेन थाउजेंड। तो क्या मार्जिन फिफ्टीन से कम हो गया? यस, मेंटेनेंस मार्जिन का मतलब एक लिमिट, उससे कम नहीं होना चाहिए। अगर उससे कम होता है तो ये मिस्टर बी से मार्जिन कॉल किया जाएगा। और कितना मार्जिन कॉल किया जाएगा सर? पाँच हज़ार। पाँच हज़ार नहीं, वापस आपको इनिशियल तक पहुंचाना पड़ेगा, आपसे दस हज़ार रुपये और कॉल किया जाएगा। दिस इज वेरिएशन मार्जिन बोलते हैं इसको।
इनिशियल मार्जिन जो शुरू में जमा करते हो, मेंटेनेंस मार्जिन मतलब उससे कम नहीं होना चाहिए, और वेरिएशन मार्जिन का मतलब भाई आपसे मार्जिन कॉल किया जाएगा। ये तीन मार्जिन है जो हमें डिस्कशन करना है। इनिशियल मार्जिन जो आपको जब कॉन्ट्रैक्ट करते हो तब, और initial margin below maintenance margin minimum margin बोल सकते हैं, मिनिमम मार्जिन अमाउंट। और वेरिएशन मार्जिन क्या है, वेरी इनिशियल मार्जिन जब कम हो जाता है तो जो margin extra amount of margin call किया जाता है उस एक्स्ट्रा अमाउंट को क्या कहते हैं आप, वेरिएशन मार्जिन। बाकी आप मार्जिन विड्रॉ कर सकते हो, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ लिखवाया। कभी कभी क्वेश्चन में इनिशियल मार्जिन नहीं दिया होता तो उसको निकालने का एक फॉर्मूला है, mu in plus three standard deviation. इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है यार कि स्टॉक एक्सचेंज मार्जिन कितना कॉल करे आपसे। तो इनका ये कहना कि आप एक काम करो, एवरेज कितना वेरिएशन हुआ है, चेंज कितना हुआ है, हर दिन एवरेज निकालना है, हर दिन कितने रुपए का चेंज, किसी दिन दो हज़ार का, किसी दिन चार हज़ार का, किसी दिन आठ हज़ार का, किसी दिन पाँच सौ रुपये का। तो बोले जो भी पास्ट में चेंज हुआ है उसका एवरेज कर लो। तो average daily change, daily absolute change, absolute का मतलब प्लस प्लस वाला लेना, खैर मैं एवरेज मान लेता हूँ। तो हर दिन चार हज़ार रुपये का चेंज होता है, मतलब अगर बुरे से बुरे सिचुएशन रही तो भी चार हज़ार रुपये का लॉस हुआ है, उससे ज़्यादा का लॉस नहीं हुआ। इट मीन्स एवरेज कर लिया आपने। तो हम ये सोचते हैं यार ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, चार हज़ार का लॉस होगा, और डेविएशन निकाल लेना। तो डेविएशन मान लो आ गया एक हज़ार, एक हज़ार स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना होता है आपको, उससे बोले तीन गुना ज़्यादा ये पकड़ लीजिए तो तीन हज़ार ये, तो टोटल आपसे सात हज़ार मार्जिन का मांगा जाएगा, ताकि स्टॉक एक्सचेंज कहे कि यार एक ही दिन में इतना बुरा लॉस हो गया, पता लगा जितना मार्जिन का बैलेंस था सब सब खत्म हो गया। बोले नहीं, जो चेंजेस हुआ है डेली वो तो पैसा मांगना ही मांगना, और जितना डेविएशन हुआ इससे डेविएशन हुआ होगा, जितना डेविएशन हुआ उससे तीन गुना ज़्यादा पैसा। इट मीन्स आपसे सफिशिएंट मार्जिन मांगना मांगना चाहता है स्टॉक एक्सचेंज। ये डिस्कशन किया हुआ है डिटेल में। मार्जिन का एक ही क्वेश्चन ले रहा हूँ, हालांकि मार्जिन के क्वेश्चन आए हुए हैं पिछले अटेम्प्ट्स में, एक दो दो अटेम्प्ट्स, एक अटेम्प्ट्स पहले, तो मैं आपसे कहूँगा कि वो क्वेश्चन आपको करना है। देखते क्या लिखा। Sensex future are traded at a multiple of 50. Consider the following quotation of Sensex future in a 10 trading days during Feb 2009. आ, वो बोल रहा है कि भाई टोटल मिलाकर 10 दिनों का उन्होंने प्राइस दिया हुआ है, और हाई लो, ना तो हमें हाई से मतलब होता ना तो लो से मतलब होता, हमें सिर्फ क्लोजिंग प्राइस से मतलब, ठीक। और मल्टीप्लायर कितना है 50, एक कॉन्ट्रैक्ट में 50 शेयर्स। अभिषेक बॉट, बॉट का मतलब क्या होता है सर? बाय, बाय का मतलब लॉन्ग पोजीशन, या क्या कह सकते हैं अपसाइड बैटिंग।
अपसाइड बैटिंग। तो अभिषेक ने अपसाइड बैटिंग किया, एक ही कॉन्ट्रैक्ट है मतलब 50, फोर्थ फेब को। एवरेज डेली एब्सोल्यूट चेंज है 10,000 और स्टैंडर्ड डेविएशन है 2,000। मेंटेनेंस मार्जिन 75% of initial margin. You are required to determine the daily balance in the margin account and payment on margin call if any. सीधी सी बात है, मार्जिन 10,000 ये और 2,000 इंटू तीन मतलब 16,000 हो जाएगा हमारा इनिशियल मार्जिन, और मेंटेनेंस मार्जिन होगा 16,000 का 75% 12,000। कौन सा पोजीशन है साहब? Long position, upside betting. Table ऐसे ही बनाना तो ज़्यादा अच्छा है। डे हो जाएगा चेंज इन फ्यूचर प्राइस या प्रॉफिट लॉस बोल सकते हैं, इसको मैं प्रॉफिट और लॉस बोलूँगा ज़्यादा अच्छा। और यहाँ मार्जिन अकाउंट और फोर्थ फेब को, फोर्थ फेब को क्या था रेट तीन हज़ार दो सौ छियानवे रुपये पचास पैसे। बाकी जो मैंने टेबल बनाया वैसे तीन हज़ार दो सौ छियानवे रुपये पचास पैसे ये था। उस दिन सोलह हज़ार रुपये जमा किया था, मार्जिन कॉल कुछ नहीं। अब सुनो बेटे, फिर रेट क्या हो गया तीन हज़ार दो सौ छियानवे के बाद आपका कौन सा पोजीशन है? Long position three two nine four। यार ये तो वैल्यू कम हो गई, तो क्या हो गया लॉस। वो लॉस निकाल लीजिए, सॉरी लॉस कितने का हुआ, दिस इंटू पचास से मल्टीप्लाई करना, लॉस तो ये मार्जिन के बैलेंस से कम हो जाएगा। फिर आप देखते जाओगे फिर लॉस है, फिर मार्जिन के बैलेंस से कम हो गया। याद रखना मेंटेनेंस मार्जिन कितना बारह हज़ार से कम होगा तो देखना पड़ेगा। फिर क्या हुआ, फिर लॉस हो गया नौ सौ पाँच का। अब ध्यान देना मार्जिन बारह हज़ार छः सौ पंचानवे माइनस नौ सौ पाँच, तो मार्जिन बचा ग्यारह हज़ार सात सौ नब्बे। क्या ये ट्वेल्व थाउजेंड से नीचे चला गया? यस। तो क्या मार्जिन कॉल किया जाएगा? यस। कितना मार्जिन कॉल किया जाएगा? क्या वापस बारह हज़ार तक पहुंचाना? नहीं, वापस कहाँ तक? माइनस सोलह हज़ार तक पहुंचाना पड़ेगा। तो चार हज़ार दो सौ दस का मार्जिन कॉल किया जाएगा। याद रखना यहीं फंसते हैं बच्चे। बच्चे क्या करते हैं, बच्चे ये करते हैं कि ग्यारह हज़ार सात सौ नब्बे से वापस कहाँ तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, ट्वेल्व थाउजेंड, जो कि गलत है। वापस आपको सिक्सटीन थाउजेंड तक पहुंचाना। बाकी वही प्रॉफिट लॉस निकालते गए और काम होते गए। ठीक है, तो ये क्वेश्चन था मार्जिन का। और एक और कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं जो कि एक ही क्वेश्चन है जो कि मेरे न्यू क्वेश्चंस की लिस्ट में है, वो आपको करना पड़ेगा। तो टोटल मिलाकर फ्यूचर में मुझे तीन काम करवाने थे, मार्जिन जो मैं आपको करवा दिया, दूसरा थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस ये निकालना पड़ा, ये सीखना है आपको, Theoretical future price, cost of carrying model. अब सुनोगे बेटे, सुनोगे ध्यान से क्या है एक्चुअली।
मान लो, सुनना ध्यान से, मुझे लगता है कि इस शेयर का प्राइस फ्यूचर में एक साल बाद बढ़ने वाला है, क्या किया जा सकता है? सर शेयर खरीद लो। सर कॉल ऑप्शन, ऑप्शन छोड़ दो, ऑप्शन की तो बात ही खत्म हो गई सर। तो आप एक ही कीजिए, आप शेयर खरीद लीजिए, एक साल तक होल्ड करना, एक साल तक होल्ड करना और फिर बेच देना। कैसा आइडिया? मतलब शेयर खरीदने के लिए क्या आज पैसा लगेगा? हाँ, तो आज इस शेयर की कीमत कितनी है? मान लो आज इस शेयर की कीमत है पाँच सौ रुपये। आज खरीदूंगा और एक साल तक होल्ड करूंगा और एक साल बाद मैं बेच दूंगा, जितने का भी बिक जाएगा। मेरा टारगेट है एक साल बाद बेचने का, ठीक है, कोई समस्या नहीं है। पर एक है स्टॉक एक्सचेंज, वो कहता भाई सुनो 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 सुनो, ऐसा मत करो। आपको क्या लग रहा है? मैंने कहा मुझे लग रहा है शेयर का प्राइस बढ़ेगा। तो बोले आज मत खरीदिए, एक कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, एक कॉन्ट्रैक्ट इस पर्सन के, राम नाम लिख दे, राम के और स्टॉक एक्सचेंज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होगा। कॉन्ट्रैक्ट कब होगा? आज, कि ये शेयर हम आपको एक साल बाद दे देंगे, आज पैसे भी देने की जरूरत नहीं है आपको, आप एक साल बाद आइएगा और हमसे पक्का पक्का ले जा लेना। और कितने रुपए का ले जा लेना शेयर? आप पाँच सौ, पाँच सौ पच्चीस का ले जा लेना। आप भी क्या याद रखोगे? क्या करूं, आज शेयर खरीदूं तो पाँच सौ रुपए का मिल रहा है, पर मैं आज पैसे ना डालूं, आज शेयर खरीदने पे आज पैसे फंस जाएंगे, याद रखना। लेकिन आज मैं पैसे ना फंसाऊं, एक कॉन्ट्रैक्ट कर लूं स्टॉक एक्सचेंज के बाद, स्टॉक एक्सचेंज मुझे एक साल बाद वही शेयर पाँच सौ पच्चीस में दे देगा। हालांकि मुझे बेचना है, चाहे आज खरीद के रख लूं, चाहे एक साल बाद खरीद के यहाँ पे, मुझे बेचना ही है। करना क्या है, एक चीज मैंने छुपाया है, वो है बैंक। सर शेयर खरीदोगे तो बैंक से पैसे उधार लेने पड़ेंगे और पैसे आपको दस परसेंट पे उधार मिल जाएगी। तो सर उस हिसाब से हमको शेयर कितने का पड़ा? अगर हम शेयर खरीदते हैं पाँच सौ एक साल के लिए तो पाँच सौ का पाँच सौ पचास रुपये, पचास रुपये हो गए हमारा इंटरेस्ट, तो पाँच सौ पचास रुपये का पड़ेगा सर, पाँच सौ पचास रुपये, फाइव फाइव जीरो, जबकि यहाँ फाइव ट्वेंटी फाइव का मिल रहा है सर, फाइव ट्वेंटी फाइव का। क्या करें सर, बात कीजिए ना आप स्टॉक एक्सचेंज से। यस, स्टॉक एक्सचेंज से बात करेंगे तो यार बात बन जाएगी। अब एक और बात सुनो, एक बात छुपाया है बीच में, लेकिन हम एक्चुअल में आज शेयर खरीदते हैं और कंपनी डिविडेंड अनाउंसमेंट करती है, तो अगर हमारे पास शेयर रहेगा तो हमें डिविडेंड भी तो मिल जाएगा।
और डिविडेंड मिलने वाला है तीस रुपये। अब बोलो क्या करें। अब मैं सोच रहा हूँ, मैंने कहा यार अगर मैं शेयर खरीदता हूँ तो नो डाउट 500 का शेयर आएगा, बैंक वाले को उस पर पचास रुपये इंटरेस्ट का भी देना पड़ेगा, तो टोटल 550 का पड़ा, पर तीस रुपये डिविडेंड भी तो मिलेंगे, तो उस हिसाब से मुझे 520 का पड़ रहा है। मैंने कहा नहीं नहीं, स्टॉक एक्सचेंज आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता, 525 महँगा। बोले नहीं नहीं नहीं, स्टॉक एक्सचेंज बोलता है भाई आप खुद बताओ कि कितना देना चाहते हो। मैंने कहा सुनो, मैं आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूं, पर आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट करने से मुझे क्या फ़ायदा है क्या नुकसान है मैं आपको बता रहा हूं। बोले 500 तो ऐसे भी देना है वैसे भी देना है, और आपके साथ अगर मैं स्टॉक एक्सचेंज के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूं तो ब-, मालूम है इंटरेस्ट आप बचा लोगे मेरा, इंटरेस्ट सेव्ड, लेकिन लॉस क्या है, मुझे डिविडेंड भूलना पड़ेगा, डिविडेंड फॉरगॉन। तो स्पॉट प्राइस आज का price plus interest saved minus dividend foregone, यही बात हुई। तो बस यही बात है, मतलब थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालने का एक फॉर्मूला है, और फॉर्मूला क्या है, formula spot price plus interest saved minus dividend foregone, ठीक है। और हमें यही डिसाइड करना। अब बताओ यहाँ अब मैंने निकाल लिया थियोरेटिकल और वो निकला 520, ये क्या निकला, थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस, ठीक है। अब मैं पूछ-, देखूँगा स्टॉक एक्सचेंज क्या बोल रहा है। अगर स्टॉक एक्सचेंज बोलेगा 540 में ले लेना, और जबकि मैं खरीदता हूं तो मेरे हिसाब, मेरे हिसाब से 520 से ज़्यादा नहीं। सोचो बेटे क्या करें, अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो मुझे शेयर कितने का पड़ रहा है, 540 का। खुद खरीद रहा हूं तो कितने का पड़ रहा है, 520 का। क्या करें सर, खरीदो, बाय करो, फिजिकली बाय करो, स्पॉट, इसको बोलते हैं बाय स्पॉट, क्योंकि सर एक्चुअल फ्यूचर प्राइस जो दिख रहा है वो 540 दिख रहा है, जबकि थ्योरेटिकल जो आप निकाल रहे हैं फ्यूचर प्राइस वो 520 है। तो sir future is over priced, future is over price. तो सर आप एक काम कीजिए, आज ही शेयर खरीद लीजिए, और फ्यूचर जो है फ्यूचर ओवर प्राइस है तो मतलब ही नहीं इसको सेल कर सकते, सेल फ्यूचर बोलते हैं। जो महँगा है उसको बेचो ना यार, sell future. Sir sell future का मतलब वो मैं आर्बिट्रेज में आपको समझाऊँगा। As per cost of carry model, theoretical future price, a fair value future is spot price, interest saved minus dividend forgone. अगर एक्चुअल फ्यूचर प्राइस, ये एक्चुअल दिख रही है, ज़्यादा है 540 है थियोरेटिकल से, तो फ्यूचर इज ओवर प्राइस। पर अगर ये 510 बोलता, 510 बोलता, तो हम इसी से खरीद लेते, this is under priced.
और ये एग्जाम्पल भी मैंने लिया था तो एग्जाम्पल कर सकते हो। फॉर्मूला है अल्टरनेटिव फिर फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या बन सकता है alternative, S one plus R minus D. वही तो भाई जो इंटरेस्ट लगेगा वो इसी पे तो लग रहा है ना यार, तो interest spot price plus interest से उठा ऐसा ना करके ऐसा लिख सकते हैं, चल जाएगा। ठीक, अगर एक्चुअल प्राइस 510 है तो ये क्या होगा, और एक्चुअल प्राइस 505 है तो ये, ये सब एग्जाम्पल में मैंने करवा दिया। ठीक है, मुझे नहीं लगता इस केस में आपको दिक्कत होगी। बस मुझे क्या करवाना है आपको, मुझे करवाना सर भी जी आर्बिट्रेज, और तीन अलग अलग सिचुएशन में, अगर नो डिविडेंड पेइंग स्टॉक होगा, अगर डिविडेंड पेइंग स्टॉक होगा, अगर स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर होगा। ठीक, और स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर नहीं भी होगा तो भी चल जाए। तो क्या बात कर रहे हैं हम, आर्बिट्रेज। और आर्बिट्रेज क्या मैं यहाँ समझाऊँ एग्जांपल से? नहीं, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन पे आऊँगा, बस मुझे आपका साथ चाहिए। पहले क्वेश्चन में दिक्कत है, बाकी प्रॉब्लम नहीं चाहिए। एक बार देखते हैं क्या लिखा। The following data relate to Anand Limited share price. Current market price है 1800, 6 मंथ फ्यूचर प्राइस है 1950। Assuming it is possible to borrow money in the market, uh, कितने परसेंट पे बोरो कर सकते हैं? 12%। You are required to theoretical minimum F निकालना है। F is equal to 1800, 1.06, dividend तो है ही नहीं, डिविडेंड नहीं तो बात खत्म। तो सर ये कितना आ गया, रुपीस 1908। अब सुनना बेटे, स्टॉक एक्सचेंज कितने में बोल रहा है एक्चुअल में? सर वन वन नाइन फाइव जीरो बोल रहा है। This is actual future price और ये थियोरेटिकल। क्या ये महंगा है? यस, ओवर प्राइस्ड, ओवर प्राइस्ड। और जो महंगा है उसको क्या हम खरीदेंगे? नहीं, तो इसको बोलते हैं सेल फ्यूचर। सर मतलब समझाओगे? हाँ बेटे मतलब समझा रहा हूँ। मतलब दो है इसके, दोनों ही बातें यहाँ समझा देता हूँ, टेंशन खत्म। सर सेल फ्यूचर का मतलब क्या है? एक तरीका, एक मतलब समझा रहा हूँ, आर्बिट्रेज की भी बात करो। आप स्टॉक एक्सचेंज से ये बात करो कि स्टॉक एक्सचेंज चलो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, 3 महीने बाद मैं आपको शेयर, शेयर 1950 रुपये में बेच दूंगा। ये हुआ तीन, तीन महीने बाद नहीं, हाँ 6 महीने बाद शेयर मैं आपको 1950 रुपये में बेच दूंगा, चलो कॉन्ट्रैक्ट करते, हो गया कॉन्ट्रैक्ट। ये भाई सेल फ्यूचर महंगा है ना, ओवर प्राइस है तो बेच देंगे। और एक काम कीजिए, आप आज शेयर खरीदिए, कितने रुपए का? 1800 का विथ इंटरेस्ट। आज शेयर खरीद के रख लीजिए, बैंक वाले से पैसे ले लीजिए, और जब छः माह होके तो शेयर तो आपके पास है, उसको आप बेच देना, और पैसा कितना मिलेगा हमें? 1950। कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, और वो जो पैसा मिलेगा उसको बैंक वाले को चुका देना। सर बैंक वाला ब्याज भी तो लेगा, दे देंगे ना भाई ब्याज, क्यों दिक्कत क्या है? अठारह सौ उन्नीस सौ आठ रुपये ब्याज दे देंगे, तो उस हिसाब से 1950 माइनस उन्नीस सौ आठ, बोलो हमारा आर्बिट्रेज कितना है? हमें 42 रुपये का प्रॉफिट है, और पक्का है 42 का प्रॉफिट होगा ही होगा। एक ये तरीका है आर्बिट्रेज निकालने का। मतलब सर आप ये कह रहे हो कि आपने स्टॉक एक्सचेंज से कॉन्ट्रैक्ट किया है कि हम तीन महीने छः महीने बाद बेच देंगे, आप एक्चुअल में शेयर आज खरीद के रखोगे है ना, और फिर सही में बेचोगे उसको। एक्चुअल में ऐसा होता है क्या? एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। उसका दूसरा मैंने आपको समझा रखा, एक्चुअल में होता है, सुनना मैं ध्यान से क्या बोल रहा हूँ, या तो 1950 आपने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, आपने सेल किया है, सेल का मतलब होता है शॉर्ट पोजीशन, सीधी सी बात है, शॉर्ट पोजीशन, और शॉर्ट पोजीशन को हम क्या बोलते हैं? Down side betting. इसका मतलब आप एक्चुअल में शेयर खरीदोगे, बैंक से भी पैसा उधार लोगे, स्टॉक एक्सचेंज के साथ आप शेयर बेचने वाले नहीं हो, आप क्या करने वाले हो? आप शॉर्ट पोजीशन लेने वाले हो, डाउन साइड बैटिंग, कि शेयर का प्राइस 1950 से कम हो गया, ठीक है। अब या तो शेयर का प्राइस यार 1500 हो सकता है, मन से लिखा हूं, या तो शेयर का प्राइस 2200 रुपये हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, आप अपने मन से कोई भी दो प्राइस लिख सकते हो। क्या होगा अगर 1900 हो गया तो? पहले बात करते शेयर की, शेयर तो बिकेगा ही बिकेगा जो आपने शेयर खरीदा है। It means अगर 1500 हुआ तो 1500 का बिकेगा शेयर, अगर 2200 हुआ तो 2200 का बिकेगा, कोई शक नहीं? बोलो नहीं। दूसरा, बैंक वाले को तो 1908 रुपये वापस करना ही पड़ेगा, minus one nine zero eight minus one nine zero eight, ये भी ठीक है। अब बात करते हैं, दो चीजें तो कंफर्म है, शेयर जो खरीदा उसको तो बेचोगे और बैंक वाले को तो पैसे वापस करना ही पड़ेगा। अब आप करते हैं स्टॉक एक्सचेंज के पास, और आपने स्टॉक एक्सचेंज से शर्त लगाया था, शॉर्ट पोजीशन है आपका, कि कम होगा तो मुझे फायदा। 1950 से 1500 हो गए, 1500 1500, तो सर 450 का फायदा, और अगर 2200 हो गया तो लॉस है सर, 250 का लॉस। अब निकाल लो भाई कि कितना पैसा बच जाएगा आपके पास। This is arbitrage. 1500 plus में है, minus one nine zero eight plus चार सौ पचास, तो 42 का प्रॉफिट। बाईस सौ minus one nine zero eight plus दो सौ पचास, तो ओहो Minus one nine zero eight minus two fifty, तो भी फोर्टी टू का प्रॉफिट। मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, काश आपको <coughs> थियोरेटिकल बड़ा अच्छा लग रहा है, शेयर खरीदेंगे और बेच देंगे, पर प्रैक्टिकल क्या हो सकता है? प्रैक्टिकल ये हो सकता है, शेयर खरीदना है, बैंक से लोन लेना है और आपको बैटिंग तो कर ही सकते हैं ना स्टॉक, ये तो प्रैक्टिकल ही है ना, बैटिंग तो कर ही सकते हैं। अब बैटिंग करना है, बैटिंग कर लिया, ये हो सकता। तो, तो ये जो है ना, ये, ये कब करना है, ये तभी करना है जो जब दो प्राइस दिया रहेगा क्वेश्चन आपको, क्वेश्चन वाला दो प्राइस दिया रहेगा कि यार अगर शेयर का प्राइस पंद्रह सौ हो गया तो क्या करेंगे, शेयर का प्राइस बाईस सौ हो गया तो क्या करेंगे। मेरा क्वेश्चन है अगर कुछ नहीं दिया क्वेश्चन में और आर्बिट्रेज निकालने के लिए कहा है, तो आर्बिट्रेज में बड़ा सिंपल सा काम करने वाले हैं, याद रखना। सिंपल सा काम क्या करने वाले हैं मुझे बताओ। ये कितना निकला था वन नाइन फाइव जीरो और ये कितना निकला था वन नाइन जीरो एट। क्या future is over price? Yes, जब फ्यूचर is over price है तो हम सेल कर देंगे फ्यूचर, फ्यूचर में सेल करेंगे और आज शेयर खरीदेंगे। कितने का आएगा? एटीन हंड्रेड का, विथ इंटरेस्ट उन्नीस सौ आठ रुपये हमें बैंक वाले को चुकाना है और जो शेयर खरीद के रखा था हम उन्नीस सौ पचास रुपये में बेच देंगे। उन्नीस सौ पचास आया, उन्नीस सौ आठ गया, तो फोर्टी टू का हमें प्रॉफिट है, वो यहाँ कर रखा। तो मैंने आपको क्या समझा है, मैंने आपको ये समझा कि दो तरीके से क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते हैं, लेकिन जो दो प्राइस दिया रहेगा तभी वो दूसरा तरीका चलेगा। ये वन नाइन जीरो एट, बाकी बातें वही लिखी हैं कि आप क्या करोगे। बोरो करेंगे बारह परसेंट पे कितना रुपए, अठारह सौ, और शेयर को बेच देंगे कितने में, उन्नीस सौ पचास में, और जो उन्नीस सौ पचास आया उससे लोन चुका देंगे उन्नीस सौ आठ, फोर्टी टू रुपये का आपको प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, मजा आया सर, आएगा ना बेटे, पक्का मजा आएगा। आगे बढ़े। The share of X limited is currently selling, कितने रुपए में बेच रहा है, थ्री हंड्रेड, और रिस्क फ्री रेट है पॉइंट एट परसेंट पर मंथ दिया है, पॉइंट एट परसेंट पर मंथ, और थ्री मंथ थ्री वन टू, तो ये फ्यूचर प्राइस दिया एक्चुअल में three one two. Arbitrage strategy adopt कर लेते हैं तो देखते हैं, point eight divided by hundred plus one, तो one point double zero eight, dividend तो है ही नहीं है इसमें, इंटू इक्वल टू। अब कुछ को लग रहा होगा कि यार पॉइंट एट है वन मंथ का, तो तीन महीने के लिए इंटू थ्री कर दो ना सर। जब भी ऐसा मंथली देगा तो आप मंथली कंपाउंडिंग ही लेकर चलोगे।
तो सर ये आ गया 307.26। क्या फ्यूचर इज ओवर प्राइस्ड? हाँ बोलो, यस ओवर प्राइस्ड। क्या करोगे? सेल। स्टॉक क्या करोगे? बाय। बाय करोगे स्टॉक 300, बैंक वाले का से लोन लेकर इतना चुकाओगे और इतना आएगा, तो माइनस तीन सौ बारह, आर्बिट्रेज आ गया 4.74। बस इसी स्ट्रेटजी से काम करना। इन्होंने प्रेजेंटेशन अलग है, आंसर पे आंसर आएगा 4.74। टेबल फॉर्म में प्रेजेंटेशन कर रखा है। क्वेश्चन नंबर 12, ये क्वेश्चन भी सीरियसली बोलूँ, अच्छा क्वेश्चन है। देखें, ऑन 31/8/2011 the value of stock index 2200। हालांकि इसका सॉल्यूशन किसी और तरीके से होना चाहिए था, पर चलो ठीक है। द रिस्क फ्री रेट कितना है? 8% पर एनम। डिविडेंड यील्ड ये दे रखा, मांग क्या रहा है? Assume that interest is continuously compounded daily, ठीक है। Find the future price of contract deliverable on 31/12/2011। अब सुनो बेटे, ये ऑलरेडी डिविडेंड पेड हुआ है पिछले साल, और ये सब के सब क्या है? पर एनम है। जनवरी में जब हमने कैलकुलेट किया था, पिछले साल की बात है, तो वहाँ डिविडेंड यील्ड दिख रहा था 3% पर एनम। जब फेब में कैलकुलेट किया तो हो सकता ऑन एन एवरेज डिविडेंड, बहुत डिविडेंड यील्ड मतलब बहुत सारी कंपनियों के डिविडेंड, वहाँ 4% पर एनम। डिविडेंड यील्ड का मतलब क्योंकि ये स्टॉक इंडेक्स है तो बहुत सारी कंपनियों के डिविडेंड। मार्च में dividend yield per annum change हो गया होगा, क्योंकि हो सकता है कि वहां किसी ने कम दिया होगा, तो एवरेज कर रहे हो ना आप, तो वो तो किसी मंथ में ज़्यादा डिविडेंड यील्ड, किसी मंथ में कम। मेरा क्वेश्चन है क्या मुझे डिविडेंड यील्ड चाहिए? यस, इट मीन्स मैं क्या निकालने की कोशिश कर रहा हूँ? मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूँ फ्यूचर प्राइस, तो S one plus R minus D, या फिर डिविडेंड यील्ड दी है तो हम क्या कर सकते हैं, S continuous R minus D, ऐसा ही मैंने करवाया हूँ आपको, तो मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं होने की, आपको भी नहीं होगी। आर माइनस डी ऐसा कर लो, ठीक है ना।
अब सवाल ये है कि डिविडेंड, मुझे ये सब पता, मुझे डिविडेंड यील्ड चाहिए और डिविडेंड ये, ये दे रखा है पर एनम, तो सर पूरे बारह माह का एवरेज कर लेते हैं। नहीं, क्योंकि आज कौन सी डेट है, इकतीस अगस्त, अगस्त जा चुका है, तो मुझे फ्यूचर के चार महीने का एवरेज करना, चार महीने का, तो चार महीने का यहाँ देखो अगस्त जा चुका है, तो इसका भर आप एवरेज कर लीजिए तो डिविडेंड यील्ड मिल जाएगा। क्योंकि मैं पूरे बारह माह का क्यों एवरेज करूं भाई, इस मंथ से तो मुझे लेना देना नहीं, आने वाले ये पिछले, पिछले साल का है पूरे बारह माह का, और मैं इस साल खड़ा हूँ यहाँ अगस्त जा चुका है, तो मुझे तो डिविडेंड यील्ड चाहिए, और मैं ये क्या सोचूंगा जो पिछला मिला है वही आगे भी मिलेगा, तो उस हिसाब से मैं ये चार मंथ का एवरेज कर रहा हूँ, तो ये आ जाएगा, ये चार महीने का नहीं होगा, ये आएगा average dividend yield per annum आएगा, वो यहाँ किया होगा, किधर गया क्वेश्चन, ये आ गया थ्री पॉइंट टू फाइव परसेंट। ठीक, अब ये तो ठीक है। अब बताओ स्टॉक इंडेक्स कितना है ट्वेंटी टू हंड्रेड और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आठ परसेंट, तो ट्वेंटी टू हंड्रेड आठ और three point two five into four by twelve कर लिया तो ये आ गया वन पॉइंट जीरो। ये जो है इसका कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग करोगे, point zero eight minus point zero three two five into four by twelve, तो E zero point zero one five eight. इसका फैक्टर दिया होगा तो बहुत अच्छा, और दिया है वन, ये दिया है, तो सीधा उठाकर इन्होंने मल्टीप्लाई कर दिया और ये आ गया आंसर। प्लीज़ ये मत बोलना कि सर ये समझाओ एट माइनस ये मैं करवाया हूँ, तो मेरे ख्याल से रिवीजन हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं एक एक चीज़ आपको समझाऊँ, इतना कुछ तो याद होगा ही यार आपको। ये क्वेश्चन वाकई अच्छा है, ये क्वेश्चन अच्छा, सीरियसली बोल रहा हूँ। चले पढ़े। The N S E fifty index future are traded with rupees value rupees hundred per index point, ठीक है। ऑन फिफ्टीन सितंबर इंडेक्स जो क्लोज हुआ है वो ग्यारह सौ पंचानवे पे हुआ है सितंबर, और दिसंबर फ्यूचर जो है वो बारह सौ पच्चीस पे, मतलब अक्टूबर नवंबर दिसंबर, ठीक है। इसका मतलब एस अभी कितना दिख रहा है वन वन नाइन फाइव, और एक्चुअल में फ्यूचर प्राइस कितना दिख रहा है one two two five. The historical, the historical dividend yield index three percent per annum और बोरिंग रेट कितना nine point five percent per annum. तो अब आपको क्या निकालना पड़ेगा, एफ। क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करेंगे, क्योंकि इंडेक्स दिया है, तो मैंने किसी ज़माने में बोला था कि यार कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज होना चाहिए, पर मेरे हिसाब से नहीं चलता आईसीआई भाई। कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग इंफॉर्मेशन दिया होगा तो हम यूज करेंगे, नहीं दिया होगा तो नॉर्मल यूज करेंगे, ठीक है। तो अब मैं एफ निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, एफ इज इक्वल टू, One one nine five into ये कितना है, साढ़े नौ, ये कितना है तीन, पहले साढ़े नौ में से तीन परसेंट माइनस कर दो, ये था one plus R minus D, ठीक है। तो आर का मतलब है नाइन पॉइंट फाइव इंटू टाइम से भी मल्टीप्लाई कर देना, यही टाइम रहेगा, ठीक है। तो नाइन पॉइंट फाइव, ये टाइम जो है वो टेबल के बाहर नहीं, ब्रैकेट के बाहर नहीं, ब्रैकेट के अंदर ही। Nine point five minus three into तीन महीने का three by twelve divided by hundred plus one, तो सर ये आ गया one point zero one six two five into one one nine five, तो बारह सौ चौदह। तो साहब थियोरेटिकल एफ आया बारह सौ चौदह। क्या ये ओवर प्राइस है? यस। तो क्या करोगे? सेल। पर यहाँ नीचे अगर दो प्राइस दिया है तो इसको क्या बोल सकते हैं? शॉर्ट पोजीशन डाउन साइड बैठे, ठीक है। देखते इसने कैसे किया। अच्छा, जो आया है उसको सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, तो ये आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। हम सौ से बाद में बारह सौ चौदह पॉइंट फोर थ्री ले लेता हूँ, ठीक है। सौ से मल्टीप्लाई करना है, कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। Since the current market price December is बारह सौ पचास, इसको बारह सौ पचास ले लो, बारह सौ पचास तो ओवर प्राइस है, ठीक है, ओवर प्राइस है, यहाँ तक बात समझ में आएगी। आगे क्या बोल रहा है, what arbitrage transaction is possible, बताओ क्या करें भाई, सेल करेंगे। इट मीन्स हम क्या करेंगे, सेल करेंगे फ्यूचर, बाय करेंगे स्टॉक, शॉर्ट पोजीशन लेंगे फ्यूचर में, वही उसने भी कर रखा होगा। Since the actual future is overpriced, the cash and carry arbitrage is possible, sell the future contract and borrow and buy the stock. यहाँ तक ठीक है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है बताओ, ये आर्बिट्रेज गेन या लॉस क्या होगा। याद रखना यहाँ दो प्राइस दिया हुआ है, तो यहाँ क्वेश्चन बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग रहेगा। सर जीरो पीरियड में, जीरो पीरियड में कोई दिक्कत की बात नहीं, जीरो पीरियड में आप ग्यारह सौ पंचानवे उधार लोगे बैंक से, कितने परसेंट के हिसाब से, साढ़े नौ परसेंट के हिसाब से। ग्यारह सौ पंचानवे इंटू सौ कर दो, और जो आपने उधार लिया था उससे क्या खरीद लेंगे हम, शेयर खरीद लेंगे। इसके अलावा आप सेल करोगे बारह सौ पच्चीस में, एक मतलब शॉर्ट पोजीशन ले रहे हो बारह सौ पच्चीस में। अब क्या हो सकता है, अब दो प्राइस हो सकता है, या तो बारह सौ साठ हो या तो 1175 हो। अब ध्यान से समझना मेरी बात को, अगर 1260 है तो क्या होगा, सोचते हैं। 1260 हुआ तो वन बाई वन करें। सर सबसे पहले क्या आपने शेयर खरीदा था? यस, उसको बेचो, 1260 के हिसाब से बिक जाएगा। किधर कहाँ बेचा भाई? ये बेचा, 1260 इंटू सौ कर लो, ठीक, बेच दिया, बहुत अच्छी बात है, बेच दिया। इसके बाद क्या होगा सर? इसके बाद हमको बैंक वाले को पैसे चुकाना पड़ेगा। ग्यारह सौ पंचानवे उधार लिया था, नौ परसेंट के नाइन पॉइंट ग्यारह है, तो ये, ये बैंक वाले को पैसा भी गया, बैंक वाले को पैसे भी दे दिए, शेयर को बेच दिए। सर शेयर से डिविडेंड भी तो मिला होगा, यस, डिविडेंड ग्यारह सौ पंचानवे into three percent per annum है तो नाइन्टी वन डेज का, आप थ्री मंथ का भी कर सकते हैं, ये डिविडेंड की इनकम है। इसके अलावा सर आपने बैटिंग कर रखा था 1225 से कम होगा और यहाँ 1260 हो गया, तो सर ये बढ़ गया और आपको लॉस है। 1260, 1260 माइनस 1225 और इन जो भी आए इंटू हंड्रेड कर दे, सर ये लॉस है कितने का, 3500 का, तो आपको अल्टीमेटली 1063 का प्रॉफिट होगा। अगर दो प्राइस नहीं दिया होता ना तो मैं नॉर्मल करता। सर अगर 1175 प्राइस हुआ तो चलो सोचते हैं, शेयर तो बेचना पड़ेगा 1175 के हिसाब से, ये बेच दिए 1175 के हिसाब, और बैंक वाले को पैसा जो उधार लिए थे वो भी वापस करना पड़ेगा, वो भी वापस कर दिया। इसके अलावा डिविडेंड की इनकम होगी, चलो वो भी हो गई। इसके अलावा अब सोचो आपका क्या था, 1225 से कम होगा तो फ़ायदा 1175 हो गया, तो 1225 माइनस 1175 ये प्रॉफिट है इंटू हंड्रेड, तो पाँच हज़ार का प्रॉफिट है, अल्टीमेटली यही आंसर आएगा। ये क्वेश्चन लॉजिकली मुझे सबसे अच्छा क्वेश्चन लगता है, इसमें है भी कुछ बात। और एक क्वेश्चन ले ले सर, यस ये भी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14 पढ़े। Suppose current price of index है 13,800, मतलब स्पॉट हो गया है sir, and yield on index, dividend yield 4.8% per annum. 6 month future contract on index is trading 14,300, ये एक्चुअल फ्यूचर प्राइस है।
चौदह हज़ार तीन सौ चालीस। Assuming the risk free rate of interest है ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। So mister X, so mister X can earn abnormal rate of return irrespective of outcome after six month. और यहाँ भी उन्होंने दो प्राइस दे रखा है। तो सबसे पहले मुझे क्या, अच्छा और एक बात लिखा है, मतलब fifty percent of stock included in index shall pay dividend in next six month, also calculate implied risk free rate. ये दिक्कत की बात, फिफ्टी परसेंट यहाँ समझते थोड़ा सा, पहले एक काम करते हैं थियोरेटिकल एफ निकालते हैं। F is equal to thirteen thousand eight hundred, rate of interest है बारह परसेंट, क्योंकि छः महीने का पीरियड है तो वन पॉइंट जीरो सिक्स कर लूँ। अब बात आती है डिविडेंड की, डिविडेंड यील्ड, तो सर तेरह हज़ार आठ सौ का फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट ही ना, हाँ, क्योंकि फिफ्टी परसेंट ही तेरह हज़ार आठ सौ इंटू फिफ्टी परसेंट, तो छः हज़ार नौ सौ, क्योंकि फिफ्टी परसेंट स्टॉक ही तो डिविडेंड दे रहा है। लिखा फिफ्टी परसेंट स्टॉक ही जो इंडेक्स है ना, इसमें फिफ्टी परसेंट वाले ही डिविडेंड दे रहे हैं, तो छः हज़ार नौ सौ पे हमको डिविडेंड मिलेगा। कितना प्रतिशत यह है कि कहीं फोर पॉइंट एट परसेंट, और ये पर एनम है तो हमें सिक्स मंथ का चाहिए, तो छः हज़ार नौ सौ into four point eight percent into six by twelve, तो सर ये आ गया है one sixty five point six zero. तो thirteen thousand eight hundred into one point zero six minus one sixty five point six zero, तो ये आ गया one four four six two point four zero. और ये कितना है तेरह हज़ार चौदह हज़ार तीन सौ चालीस, तो फ्यूचर बाय होगा। बाय मतलब कौन सा पोजीशन, लॉन्ग अपसाइड बैठे। और यहाँ क्या करेंगे, सेल, सेल का मतलब क्या होगा, शॉर्ट सेल। अच्छा क्वेश्चन है भाई, ये तो अपोजिट चलेगा बिल्कुल, बेहतरीन क्वेश्चन भाई, इसको करना पड़ेगा, करना चाहिए आपको, शॉर्ट सेल होगा। देखिए सर, यस ये तो आ ही गया था, ये भी। अब आर्बिट्रेज प्रोसेस, अब सुनना ध्यान से, मुझे फ्यूचर बाय करना है, स्टॉक आज सोल्ड करना, शॉर्ट सोल्ड का मतलब शॉर्ट सेल, मतलब सर आपने शेयर किसी से लेकर बेच दिया मार्केट में, यस, और कितने में बेचा होगा मैंने, तेरह हज़ार आठ सौ में बेच दिया, उसको लौटाऊंगा छः महीने बाद, है ना, और वो तेरह हज़ार आठ सौ का इन्वेस्ट कर दिया छः महीने के लिए, ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। और साथ में आपने लॉन्ग पोजीशन ले लिया चौदह हज़ार तीन सौ चालीस का आज के दिन। अब प्राइस ऑन मैच्योरिटी दस हज़ार दो सौ भी हो सकता है, पंद्रह हज़ार छः सौ भी हो सकता है। आपका कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग, इस पर बढ़ने का बैटिंग, ठीक, वन बाई वन करें। जो आपने इन्वेस्टमेंट किया था तेरह हज़ार आठ सौ, उससे पैसा आएगा, पहले पैसे तो ले आओ, तो उससे पैसा आ गया, ठीक है। इसके अलावा शेयर जिससे शॉर्ट सेल किया था मार्केट से खरीद के वापस करना पड़ेगा, हाँ बोलो हाँ, तो दस हज़ार दो सौ पंद्रह ये पैसा जाएगा आपका, ठीक है। इसके अलावा अब आपका कौन सा पोजीशन था, यहाँ लॉन्ग, यहाँ कम हो गया तो यहाँ लॉस है, दस हज़ार दो सौ, चौदह हज़ार तीन सौ चालीस माइनस दस हज़ार दो सौ, और यहाँ क्या है प्रॉफिट। इसके अलावा डिविडेंड क्या क्या चक्कर है, क्योंकि आपने किसी से शॉर्ट सेल किया और बेच दिया, बीच में कंपनी ने डिविडेंड अनाउंसमेंट कर दिया, तो उस बंदे की क्या गलती है जिससे आपने शेयर लेकर बेचा था, तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको आपको कंपनसेट करना पड़ेगा डिविडेंड, और ये कंपनसेट किया आपने। तो किसी भी हालत में 122.4 ये रिस्क है कि रिस्क फ्री है? रिस्क फ्री, रिस्क फ्री है ना, ये कुछ भी शेयर का प्राइस कुछ भी क्यों ना हो, ये तो मिलेगा मिलेगा। तो बताओ आप ये रिस्क फ्री है तो कितने रुपए पे कमा रहा है? तेरह हजार आठ सौ पर हमने कमाया एक सौ बाईस रुपये चालीस पैसे छः महीने में, तो साल भर में कितना कमाया परसेंटेज में बोलो तो 1.77%। This is risk free rate, R F implied R F rate, risk free rate, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है और ये करना है, ये एक्चुअली उल्टा वाला। अभी तक क्या हो रहा था, हम बाई स्टॉक कर रहे थे, सेल फ्यूचर कर रहे थे, इस बार सेल स्टॉक हो गया और बाई फ्यूचर हो गया, ठीक है। और एक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी अच्छा है मेरी नज़रों में। इसके ये लास्ट क्वेश्चन होगा किसका, थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस वाला, कॉस्ट ऑफ कैरी मॉडल का। चलो जी पढ़ते क्या लिखा हुआ। ये क्वेश्चन भी अच्छा है, ये तीनों क्वेश्चन जो करवाए ना लास्ट में सब नए क्वेश्चन है, तो आपको करना तो पड़ेगा। Mister S G sold five five sold, मतलब सर शॉर्ट पोजीशन हो गया, फाइव मतलब पांच contract, four month Nifty future on first Feb two thousand twenty for rupees nine lakhs, ठीक, फर्स्ट फेब को मतलब आप यहाँ Feb. At the time of closing of trading on last Thursday of May, ये है मई क्लोजिंग, इंडेक्स कितना हो गया बोले ट्वेंटी वन हंड्रेड हो गए इंडेक्स, ठीक है। यहाँ एक्चुअल में ट्वेंटी वन हंड्रेड हो गया इंडेक्स, एक्चुअल इंडेक्स।
Contract multiplier is 75, 75 में आपने पैसा कितना लगाया था? सर हमने लगाया था 9 लाख रुपए। कितने कॉन्ट्रैक्ट थे सर? 5 कॉन्ट्रैक्ट है, 5। तो उसके हिसाब से 9 लाख डिवाइडेड बाय 5, तो टोटल 1,80,000 एक कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू। और एक कॉन्ट्रैक्ट में कितने शेयर्स है? 75, तो 2400। ये फ्यूचर प्राइस है। It means जब मैं फैब में खड़ा था, फैब में, तो मैं जब बैटिंग कर रहा था तो मैं ये बैटिंग कर रहा था कि जो 2400 है, 2400 के हिसाब से मैंने पोजीशन लिया था और क्या शॉर्ट पोजीशन, मैं ये कह रहा था कि 2400 से कम होगा। ये प्राइस कब का है? ये 2400 प्राइस कब का है? ये है मई का। आप कहाँ खड़े हो? आप खड़े हो फैब में। आप कह रहे हो कि 2400 से कम हो जाएगा, और जब आप मई तक पहुंचे तो वाकई प्राइस कितना हो गया? 2100 हो गया। ये स्पॉट प्राइस नहीं है, फ्यूचर प्राइस है। मुझे मई के लिए बैटिंग करना है, उसके लिए आज क्या प्राइस अवेलेबल है? 2400। ठीक, ठीक है सर, आगे चले। The price of one future contract दिख रहा है 1,80,000, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए। 1,80,000 price of one future contract. हालांकि एक शेयर का प्राइस कितना है? 2400 फ्यूचर प्राइस। यहां तक ठीक है। अब ये वाला पॉइंट नंबर 2 इंपॉर्टेंट है, पढ़ना अच्छे से। Approximate Nifty Sensex on 1st Feb 2020. Nifty Sensex. If the price of future contract on the same date was theoretically correct, वो बोल रहा है आप जब यहाँ बैटिंग करने का सोच रहे थे तो आप कैसे निकालते थे? आप ऐसे निकालते थे ना, S one plus R minus D, और थियोरेटिकल एफ निकालते थे और फिर उसके हिसाब से डिसाइड करते थे कि हमें फ्यूचर में बाई करना है कि सेल करना है। हाँ बोलो। हाँ, तो वो आपसे ये कह रहा कि साहब हमने ये आपको दे दिया, ये जो 2400 है ना यही एक्चुअल भी है और यही थियोरेटिकल भी है, ठीक है। It means आपको ये पता है और ये तो पहले से ही पता है, तो बस आप एस निकाल के बता दो, ये बोल रहा है। Approximate Nifty Sensex on 1st Feb 2020 if the price of future contract on the same date was theoretically correct. On same day risk free rate दिया हुआ है, डिविडेंड यील्ड दिया हुआ है 9% 6% पर एनम रिस्पेक्ट। तो मुझे बस इतना बताओ, क्या आपको ये दिया है, ये दिया है, ये दिया, क्या ये निकाल सकते हैं? हाँ सर निकाल सकते, निकाला होगा उन्होंने, मैं क्यों मेहनत करूं।
चार महीने का है क्या, देखूं क्या, हाँ फोर मंथ का, फोर मंथ का, ठीक है। तो उन्होंने कहा इसको ले लिया एक्स, आप निकाल लोगे, आप उस फॉर्मूले में रखे एफ आपको पता है, ये पता है, ठीक। तो ये आ गया two three seven six point two four, two three seven six point two four spot, ठीक है, ठीक है sir. The maximum contango or backwardation, backwardation sir ये क्या चीज़ है बेटे, कुछ नहीं है, हम ये देखते हैं कि स्पॉट प्राइस ज़्यादा होना चाहिए कि फ्यूचर प्राइस ज़्यादा होना चाहिए। और जनरली स्पॉट प्राइस में कुछ इंटरेस्ट वगैरह जुड़ा रहता है, तो हमारा ये मानना रहता है कि फ्यूचर प्राइस जो है वो ज़्यादा रहना चाहिए, और सही भी है। अगर फ्यूचर प्राइस ज़्यादा है तो ऐसे मार्केट को हम कॉन्टेंगो मार्केट बोलते हैं, सीधा बदला। लेकिन कहीं उल्टा हो गया तो कि सर इसमें इंटरेस्ट विंटरेस्ट जोड़ भी दे तो भी फ्यूचर कम आ रहा है, डिविडेंड ज़्यादा हो गया, कुछ भी हो सकता है। तो ऐसे मार्केट को बोलते हैं बैकवर्डेशन, उल्टा बदला। It means future price हमेशा ज़्यादा होना चाहिए। और इन दोनों के बीच का डिफरेंस है बेसिस। हालांकि बेसिस का फॉर्मूला थोड़ा सा एस माइनस एफ है, एस माइनस एफ। तो क्या सर ये नेगेटिव ही आएगा? हाँ ना भाई, फ्यूचर प्राइस हमेशा ज़्यादा होना चाहिए। अगर ये नेगेटिव है तो भी हम कहेंगे कॉन्टेंगो है, सीधा बदला, सीधा बदला ही है। पर अगर ये पॉजिटिव आ गया तो इसको क्या बोलेंगे? एफ ज़्यादा होना चाहिए, पर एफ कम है बाई चांस, तो फिर दिक्कत की बात। तो वही पूछ रहा है क्या यहाँ एफ दिख रहा है, क्या ये ज़्यादा है? यस, इससे तो ज़्यादा है, तो इसको कौन सा बोलेंगे? कॉन्टेंगो। और कितना कॉन्टेंगो चेक चेक कर लो, ये मिसप्रिंट है, ये मिसप्रिंट है, यहाँ तेईस सौ छिहत्तर होना चाहिए और यहाँ चौबीस सौ होना चाहिए। ये फ्यूचर कॉन्टेंगो दिख रहा है और कितने का ये दिख रहा है, ठीक है। आगे मुझे कुछ समझाने की जरूरत नहीं, ये आपको समझ में आ जाएगा। लास्ट पॉइंट क्या मांग रहा है? पे ऑफ। पे ऑफ तो दिख रहा होगा भाई आपको, दिखा दूं। आपने कहा था चौबीस सौ से कम होना चाहिए और कितना हो गया साहब? इक्कीस सौ हो गया, तो प्रॉफिट हो गया सीधा चौबीस सौ माइनस इक्कीस सौ। कितने कॉन्ट्रैक्ट है? पचहत्तर। एक, एक कॉन्ट्रैक्ट में पचहत्तर, टोटल कितने कॉन्ट्रैक्ट है? पाँच। आंसर आ जाएगा चौबीस सौ माइनस माइनस इक्कीस सौ इंटू पचहत्तर इंटू पाँच, तो फाइनल आंसर आ गया एक लाख बारह हजार पाँच सौ। ठीक, दिखा दो।
एक लाख बारह हज़ार पाँच शॉर्ट पोजीशन था। तो ये कुछ अच्छे क्वेश्चंस थे, इसके अलावा भी और भी क्वेश्चंस है इसमें, पर टाइम इतना रिवीजन कैसे होगा फिर, ठीक है, चार पाँच घंटे से ज़्यादा डेरिवेटिव में हम दे ही नहीं सकते। तो टोटल मिलाकर मुझे ये काम करवाना था। और एक बचा हुआ है तीसरा पॉइंट, वो है Beta Management. बीटा क्या होता है, बीटा पे सर टाइम पास कर दो, तो बीटा में कुछ समझाने वाला नहीं हूँ। बीटा निकालना आपको आता है, बीटा का फॉर्मूले बहुत सारे, हमारे काम का formula change in market return, change in stock return divided by market में कितने का चेंज, मार्केट में अगर दस परसेंट का चेंज है और स्टॉक में बीस परसेंट का चेंज है तो वो क्या हो गया, डबल, टू टाइम्स, बीटा टू बोलेंगे, ठीक है। पोर्टफोलियो का बीटा कैसे निकालते हैं ये मुझे समझाएं। वेटेड एवरेज होता है, जैसे तीन लाख रुपए, दो लाख रुपए, पाँच लाख रुपए ये लगा है, इसका बीटा दिया है, तो पोर्टफोलियो का बीटा वेटेड एवरेज। आप ऐसे भी निकाल सकते हो, आप टेबल से भी निकाल सकते हो, ठीक है। सवाल ये है कि ये जो बीटा निकलता है वन पॉइंट फोर, क्योंकि हम पोर्टफोलियो मेंटेन कर रहे हैं, क्या इसको मैनेज किया जा सकता है? बीटा का मतलब अगर मार्केट बढ़ेगा तो आपका शेयर भी बढ़ेगा वन पॉइंट फोर, मार्केट गिरेगा तो आपका पोर्टफोलियो भी गिरेगा, कितने से, वन पॉइंट फोर टाइम्स। तो बताओ कि बीटा जो है, बीटा ये ज़्यादा रहना चाहिए कि कम रहना चाहिए? सर डिपेंड करता, मार्केट बढ़ रहा है तो बीटा ज़्यादा होना चाहिए और मार्केट गिरने की उम्मीद है तो बीटा कम होना चाहिए। It means आपको जो उम्मीद है उसके हिसाब से बीटा को मैनेज किया जा सकता है। और बीटा को मैनेजमेंट करने के तरीके क्या है? पहला, भाई जो ज़्यादा रिस्की स्टॉक है उसको हटा दो और उसकी जगह कोई और दूसरा स्टॉक ले आइए। और क्या हो सकता है सर, इसके अला-, इसके अलावा रिस्क फ्री में भी पैसा आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। पर इन सब के, ये सब हम पोर्टफोलियो में पढ़ने वाले हैं, लेकिन इसके अलावा भी और एक तरीका है था, और वो तरीका कौन सा है? स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर के थ्रू, स्टॉक मार्केट के थ्रू आप हैज कर सकते हो, सेंसेक्स के थ्रू आप हैज कर सकते हो रिस्क को। सर कैसे, सुनो ध्यान से, ध्यान से समझना। मेरा पोर्टफोलियो है पाँच लाख रुपए का और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो है टू। इसका मतलब समझा दो सर। इसका मतलब है मार्केट दस परसेंट से गिरेगा, हाँ, तो सर आपका जो पोर्टफोलियो है ना वो दस से नहीं बीस से गिरेगा।
और मेरे अभी तो ये मैंने मेंटेन कर लिया पोर्टफोलियो, अब मुझे डर है। और किस बात का डर है? मुझे डर है कि यार मार्केट क्रैश होने वाला, बर्बाद होने वाला। मार्केट देखो ना डाउन होगा, अगर मार्केट डाउन होगा तो सुनो सिर्फ एक आध स्टॉक नहीं, आप डाइवर्सिफिकेशन वगैरह सब रह जाता है एक तरफ, पूरा की पूरा पोर्टफोलियो डाउन होगा। मार्केट दस परसेंट से डाउन होगा तो मेरा पोर्टफोलियो तो बीस परसेंट से डाउन हो जाएगा। तो फिर क्या करूं? आने वाले तीन महीने में बहुत खतरनाक स्थिति आ रही है। सर एक काम करो ना, बेच दो और तीन महीने बाद खरीद लेना। ट्रांजेक्शन कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, ट्रांजेक्शन कॉस्ट उसका भी तो है। क्या करूं कि मैं बेचूं भी ना और रिस्क भी, मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू भी कम ना हो? क्या ऐसा हो सकता है? हो सकता। किस बात का डर है सर? बा-, इस बात का डर है कि मार्केट गिरने वाला है। जिस बात का डर है उसी में बैटिंग करते हैं। मार्केट का मतलब निफ्टी, निफ्टी सेंसेक्स गिरने वाला है ना, गिरने वाला, तो चलो ना क्या कर लेते हैं, शॉर्ट पोजीशन ले लेते हैं। शॉर्ट पोजीशन, अगर, अगर मार्केट गिरा तो मेरा पोर्टफोलियो भी गिरेगा, इधर लॉस होगा, हो जाने दो, पर मार्केट के गिरने से मुझे प्रॉफिट हो जाएगा, तो इधर जो लॉस होगा उसको मैं इधर से कवर कर लूंगा, बात खत्म। ये है, it means beta को मैंने मैनेज किया, हैज किया, हैज। अच्छा सर, सर कितना पैसा लगाऊं कि किसी भी हालत में मेरा नो प्रॉफिट नो लॉस हो जाए? अब ध्यान से समझना, मैं जो बोल रहा हूँ वो फॉर्मूले पे आ रहा हूँ, फॉर्मूला समझना जरूरी। कितना पैसा लगाऊं कि मेरा नो प्रॉफिट नो लॉस हो, मतलब मैं परफेक्ट हैज कर लूं, फुल हैज कर लूं। फिर मार्केट गिरेगा दस से तो पोर्टफोलियो गिरेगा बीस से, बीस परसेंट से। मार्केट गिरेगा दस परसेंट से तो पोर्टफोलियो गिरेगा बीस परसेंट से। तो सर मार्केट को भी ना उतने रुपए से उतना प्रॉफिट कमाना पड़ेगा, इधर दस परसेंट ही कमाएंगे, इधर बीस परसेंट का लॉस होगा। सोचो ना, इधर तो अगर ये गिरने से मुझे प्रॉफिट है मार्केट, तो मार्केट गिरेगा दस से तो दस परसेंट ही कमाएंगे, पर इधर तो बीस परसेंट का लॉस हो जाएगा ना सर, तो इसमें पैसा डबल लगाओ। यस, it mean sir इसमें निफ्टी में पैसा लगेगा पाँच लाख इंटू दो तो कितना हो जाएगा दस लाख। अब सर सोच के देखो, मार्केट गिरेगा दस से, मतलब एक लाख का लॉस और एक लाख का प्रॉफिट, शॉर्ट पोजीशन ले रहा हूँ एक लाख का, और ये गिरेगा बीस से, इधर एक लाख का लॉस, अब बराबर हो गया सर। हालांकि फॉर्मूला है value of portfolio into beta of portfolio, तो टोटल कितना लगाएंगे दस लाख, यहाँ तक हो गए दस लाख। मैंने कहा ठीक है दस लाख लगाने को तैयार हूँ। अब सुनो, उनका ये कहना है कि एक शेयर का प्राइस या एक निफ्टी का प्राइस, शेयर ही मान लो पाँच सौ रुपये, तो बता सकते हो नंबर ऑफ शेयर्स कितने खरीदोगे? सर दस लाख रुपए लगाना है डिवाइडेड बाय फाइव हंड्रेड, सर हमें दो हज़ार शेयर्स खरीदने पड़ेंगे।
2000 शेयर्स। अब मेरा ये कहना है कि एक जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें 400 शेयर्स खरीद सकते हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट में 400, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बता सकते हो, ठीक है, 2000 और 400 शेयर्स खरीद सकते हैं, तो 2000 डिवाइडेड बाय 400, तो सर पाँच कॉन्ट्रैक्ट, पाँच कॉन्ट्रैक्ट। फिर से मैं धीरे धीरे बात करूंगा। हमें पैसा कितना लगाना है, 10 लाख, एग्री। अब उन्होंने कहा कि यार जो शेयर की कीमत है वो 500 है, कितने शेयर्स खरीद लोगे? मैंने कहा बता दिया 2000 शेयर खरीद लेंगे। बोले 2001 कॉन्ट्रैक्ट में 400 शेयर है, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, मैंने कहा 5 कॉन्ट्रैक्ट। क्या आप इसको सीधा भी लिख सकते थे? यस। वो पूछता कितना नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, क्या सीधा भी काम किया जा सकता है? यस। वो कैसे कर सकते हैं? वैसे 5 लाख इंटू टू डिवाइडेड बाय 500 शेयर की कीमत, और फिर डिवाइड किससे करना, 400, तो इंटू 400 कर लो, क्या फर्क पड़ रहा। इट मीन्स क्या हो गया, फॉर्मूला बन सकता है कि ये 5 लाख क्या, ये मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू है, तो value of portfolio into beta of portfolio, share का price, future price F into 400 मतलब लॉट साइज मल्टीप्लायर बोल सकते हैं। तो यही मैं फॉर्मूला बनाने की, value of portfolio into beta of portfolio F into M, ठीक है। पर क्या होता है कभी कभी यहाँ टारगेट बीटा रखना, beta target minus beta of portfolio, target beta रखना होता है। अभी तो यहाँ जीरो रहेगा तो ये माइनस में आ जाएगा, माइनस का मतलब शॉर्ट में, लेकिन कभी कभी यहाँ टारगेट बीटा देगा क्वेश्चन में, इसलिए ये फॉर्मूला आपको करना पड़ेगा। बीटा फ्यूचर का यहाँ वन ही होता है, तो जरूरत ये ना भी लिखो तो भी चल जाएगा, इसकी जरूरत नहीं है। क्या ये फॉर्मूला मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया? बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन किया, तो इस मैटर पे मैं भी पूरी तरह से डेरिवेशन को लेकर बात नहीं करूंगा, बस हल्का सा आपको याद दिलाया कि ये होता है, ठीक है जी। टारगेट बीटा नहीं दिया तो क्या ले लेना है, जीरो, और बीटा फ्यूचर ना दिया तो क्या ले लेना, वन। ये लास्ट टॉपिक है Beta Management, और इसके अलावा भी एक कमोडिटी फ्यूचर, उसमें दो ही क्वेश्चन है। तो अब हम क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन बनाएंगे तो सारी चीज़ें याद आ जाएगी आपको, ठीक है जी, ठीक है। चलो जी, क्वेश्चंस बना रहे हैं हम लोग, और पहला क्वेश्चन, बात किस पे हो रही है? बात हो रही है Beta Management, ठीक है। क्वेश्चन के साथ साथ सारी चीज़ें याद आती जाएगी आपको, बिल्कुल निश्चिंत रहें। Which position on the index future gives a speculator a complete hedge?
मैंने पहले ही समझा चुका हूँ, अगर आपका लॉन्ग पोजीशन है तो आपको हेज करने के लिए अपोजिट मार्केट में या निफ्टी में या सेंसेक्स में कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा, शॉर्ट। ठीक है, तो share of Right Limited is going to rise. आपके पास राइट लिमिटेड के शेयर है और पोजीशन कौन सा है सर? पोजीशन है लॉन्ग पोजीशन। कितने रुपए का? 50 लाख का। तो साहब आपके पास राइट और आपका पोजीशन कौन सा है? लॉन्ग। कितने का? 50 लाख का। तो इसका बीटा कितना है? 1.25। मेरी बात समझना, 50 लाख और आपको मार्केट में लगाना है तो बीटा से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और बीटा है 1.25, तो बासठ लाख सिक्सटी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का आपको कौन सा पोजीशन, क्योंकि ये लॉन्ग है तो अपोजिट कौन सा लेना पड़ेगा? Short position for complete hedge. ठीक है, ऐसी रॉन्ग लिमिटेड के शेयर है डेप्रिशिएट होने वाले, तो इसका पोजीशन कैश मार्केट में शॉर्ट पोजीशन है, कितने रुपए का है? 20 लाख, और बीटा कितना है? 0.9। तो सुनो, इसका कौन सा पोजीशन है सर? शॉर्ट पोजीशन है 25 लाख का, बीटा है 0.9, तो दिस इंटू बीटा, तो ये शॉर्ट है तो इसको क्या करना पड़ेगा? लॉन्ग करना पड़ेगा, जस्ट अपोजिट। ठीक है, फेयर लिमिटेड के साथ क्या सिचुएशन है? गोइंग टू बोले ये तो इस्टेब्लिश रहेगा, लेकिन शॉर्ट पोजीशन ले रखा कैश मार्केट में 20 लाख का, तो कैश मार्केट में 20 लाख का कौन सा पोजीशन है? शॉर्ट, तो इसका क्या हो जाएगा? लॉन्ग। तो निफ्टी में आपको शॉर्ट भी करना है, लॉन्ग भी करना है, लॉन्ग भी करना है, तो इसका फाइनल आंसर क्या होगा? ये भी लॉन्ग, ये भी लॉन्ग, तो फाइनली शॉर्ट ज़्यादा है तो शॉर्ट, जो डिफरेंस है वो कर लेंगे। इट मीन्स हम मार्केट में या फिर निफ्टी में 25 लाख का शॉर्ट पोजीशन ले लेंगे, डाउन साइड बैटिंग। सर इससे कंप्लीट हैज हो जाएगा? हाँ बेटे कंप्लीट हैज हो जाएगा। जरा सुनना मेरे पास, सपोज यहाँ वैसे अब बस ये खत्म हो गया क्वेश्चन, पर आपको कुछ समझा रहा हूँ। सपोज जो मार्केट है वो 10% से डाउन हो जाता, मान लो 10% से डाउन हो जाता है, तो अब देखते हैं क्या क्या होगा। सबसे पहले राइट लिमिटेड, राइट लिमिटेड का 50 लाख है, अगर मार्केट डाउन होगा तो राइट लिमिटेड भी डाउन होगा, और इसका तो लॉन्ग पोजीशन है तो इसको क्या हो जाएगा सर? लॉस हो जाएगा। लॉस 50 लाख इंटू मार्केट कितने से गिरेगा? 10 से, तो ये कितने से गिरेगा? 12.5%, तो 50 लाख इंटू twelve point five percent, six lakh twenty five thousand का लॉस। ऐसी किसकी बात करते हैं, रॉन्ग लिमिटेड। इसका मार्केट डाउन और ऑलरेडी शॉर्ट पोजीशन है, तो 25 लाख इंटू नाइन परसेंट प्रॉफिट, दो लाख पच्चीस हजार का प्रॉफिट। ऐसे किसकी बात कर लेते हैं, फेयर लिमिटेड। पोजीशन क्या है, शॉर्ट, मार्केट डाउन तो ये भी डाउन, और ये कितने से, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट से, तो 20 लाख इंटू सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, तो एक लाख पचास हज़ार का प्रॉफिट। और जो मार्केट में आपने पैसा लगा रखा दस परसेंट गिन लो, प्रॉफिट है, शॉर्ट पोजीशन लिया ना पच्चीस लाख, दो लाख पचास हज़ार। अब इसका टोटल मारो कि ओवरऑल आपको प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस, तो पक्का पक्का आंसर जीरो आएगा। हालांकि ये आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ये फाइनल आंसर है। मैं बस इसको सब्सटैंशिएट करके बता रहा था कि देखो जी ऐसे होगा, ठीक है। जी सर, तो आपने जो रेगुलर क्लासेस है उसमें भी समझाया था? हाँ जी, उसमें भी मैंने ये बातें समझाया था। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, चलो पढ़े क्वेश्चन को। यस, राम खरीद रहा है दस हजार शेयर, खरीद रहा है मतलब कौन सा पोजीशन है, एक्स लिमिटेड का लॉन्ग पोजीशन, दस हजार इंटू बाईस, दो लाख बीस हजार। उस बीटा कितना है, वन पॉइंट फाइव। तो मार्केट में क्या करना पड़ेगा, शॉर्ट कितने से, तीन लाख तीस हजार से क्या करोगे आप, शॉर्ट। लॉन्ग है तो परफेक्ट हैज करना तो शॉर्ट। और सर परफेक्ट हैज का ही क्वेश्चन है, आपको पता है क्या, आप भी ना जाने कितने बार किए हैं, तो चलो रिवीजन है। इसके अलावा किस कंपनी के शेयर सर, इसके अलावा है ए लिमिटेड, सेल किया पाँच हज़ार शेयर्स, मतलब कौन सा पोजीशन है, शॉर्ट, पाँच हज़ार इंटू चालीस, दो लाख, और इसका बीटा कितना है टू, तो ये चार लाख। ये क्या है शॉर्ट, तो क्या हो जाएगा ये लॉन्ग। बोले कंप्लीट हैज करने के लिए निफ्टी फ्यूचर में पैसा लगाया एक हज़ार रुपये का एक, तो निफ्टी फ्यूचर मार्केट में कितना लगाना पड़ेगा सर, चार लाख से लॉन्ग करना है मार्केट में और तीन लाख तीस हज़ार से शॉर्ट, तो अल्टीमेटली सत्तर हज़ार से आपको लॉन्ग ही लेना पड़ेगा और एक हज़ार का एक, तो सत्तर कॉन्ट्रैक्ट आपको करना पड़ेगा। यहां तक पिछला क्वेश्चन यहीं तक था, लेकिन इसमें आगे और कहानी बताया। बोले उन्होंने अपनी पोजीशन क्लोज किया अगले दिन, एक्स लिमिटेड ड्रॉप हो गया दो परसेंट से। एक्स लिमिटेड का कौन सा पोजीशन था, लॉन्ग, गिर गया तो लॉस दो लाख बीस हजार इंटू दो परसेंट, चार हजार चार सौ का लॉस है किसके लिए, एक्स लिमिटेड। ठीक, ए लिमिटेड बढ़ गया, हद हो गई, ए लिमिटेड ने शॉर्ट ले रखा था वो बढ़ गया, दो लाख का तीन परसेंट, छः हज़ार का। सर यहाँ भी लॉस, यस। अब बस बात आती है निफ्टी की। निफ्टी गिरा 1.5% और निफ्टी में आपका लॉन्ग पोजीशन है इस बार, इसमें भी लॉस, सत्तर हज़ार इंटू वन पॉइंट फाइव परसेंट, एक हज़ार पचास का लॉस। तो ओवरऑल कितने का लॉस हो गया सर? चार हज़ार चार सौ प्लस छः हज़ार प्लस एक हज़ार पचास, टोटल लॉस हो गया ग्यारह हज़ार चार सौ पचास। वही कर रखा होगा इन्होंने। सत्तर कॉन्ट्रैक्ट, ये बिल्कुल सही है। इन्होंने कैश आउटफ्लो कैश इनफ्लो बताया है, हमें मतलब नहीं, हमें फाइनल आंसर से मतलब है ग्यारह हज़ार चार सौ पचास। सर हम चाहे तो प्रेजेंटेशन ऐसे कर सकते कि कर सकते हो, या फिर मैंने जैसे करवाया वैसे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। यस, अब थोड़े से बड़े क्वेश्चन हैं और Beta Management में बड़े क्वेश्चन तो होने ही होने हैं, ठीक। तो साहब एक अप्रैल 2015 को एक इन्वेस्टर है, पोर्टफोलियो में आठ सिक्योरिटीज है, A B C D E F G, market price, number of share, value, cost of capital twenty percent दे रखा है, मतलब आर दिया है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग है, मतलब ई का यूज करना पड़ेगा। The investor fear a fall in the price of the share, investor को लग रहा है कि मार्केट क्रैश हो सकता है, शेयर का प्राइस गिर सकता है। ही अप्रोचेज you तो एडवाइस द प्रोटेक्ट, बोले बताओ हमको हैच करवा दीजिए। अभी निफ्टी कितना चल रहा है? आठ हज़ार पाँच सौ S. Nifty future can be traded in twenty five, ठीक है, मल्टीप्लायर हो गया। Future for May are currently quoted. साहब आज क्या चल रहा, अभी क्या चल रहा है सर? ये एक अप्रैल, तो देखो बेटे ये अप्रैल मई, ये पूरा मंथ होगा अप्रैल, ये कौन सा होगा मई, और ये होगा जून। तो ये एंड की बात कर लेते हैं। यस, तो जो मई के लिए फ्यूचर चल रहा है वो कितना चल रहा है? बोले वो चल रहा है साहब अभी आठ हज़ार पाँच सौ, मतलब सर टू मंथ। यस, और सर जून के लिए फ्यूचर, जून के लिए फ्यूचर चल रहा आठ हज़ार पाँच सौ नहीं, आठ हज़ार सात सौ, सॉरी। और जून की ट्रेडिंग के लिए फ्यूचर क्या चल रहा है? जून के लिए चल रहा है आठ हज़ार आठ सौ पचास। It means कि आपको बैटिंग करना ना कर लो, जो भी डाउन साइड अप साइड को, लेकिन आप अप्रैल में खड़े हो, आपसे पूछा जा रहा कि मई में बैटिंग करना है तो क्या रेट चल रहा है, बोले आठ हज़ार सात सौ, और बोले जून में बैटिंग करना है तो, तो आठ हज़ार आठ सौ पचास। ये क्या है? ये एक्चुअल फ्यूचर प्राइस है। कब अवेलेबल है? अप्रैल में अवेलेबल है। बीटा ऑफ his portfolio, तो ये तो बच्चों वाला काम हो गया। पोर्टफोलियो बीटा में कुछ करना नहीं है, पहले तो इनको मल्टीप्लाई कर दो, वैल्यू वेटेड एवरेज बीटा निकालना वो आपको आता है, उस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करूँगा। मल्टीप्लाई किया, ये वैल्यू आ गया, बीटा से मल्टीप्लाई किया और this divided by this is beta of portfolio. इसमें कोई समस्या होनी है क्या? नहीं। आगे क्या पूछा, बहुत ही बड़ा क्वेश्चन नहीं हो गया। थियोरेटिकल वैल्यू ऑफ फ्यूचर, बोले ये एक्चुअल फ्यूचर प्राइस से मतलब नहीं है, आप निकाले थियोरेटिकल, जो एफ निकालते थे ना कॉस्ट ऑफ कैरी मॉडल से, वो कब के लिए? मई के लिए और जून के लिए। और अभी स्पॉट प्राइस कितना? आठ हज़ार पाँच सौ, निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। चलो जी आठ हज़ार पाँच सौ ठीक है, ये लेना पड़ेगा, कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग है, ट्वेंटी परसेंट है, दो माह का, तो और डिविडेंड तो है ही नहीं है, तो point two into two by twelve मई के लिए point zero three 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 आ गया, आठ हज़ार पाँच सौ E power point zero three three three. Sir हम कैलकुलेटर से यूज करके फोर जीरो नाइन सिक्स के, के साथ कर सकते हैं कि बिल्कुल। और आंसर सर क्या इतना ही आएगा? एक्चुअल में बताना, आंसर क्या इतना ही आएगा? आंसर इतना ही आएगा, लेकिन क्योंकि आपको टेबल दे रखा है, टेबल किधर गया, ये दे रखा है, तीन परसेंट पे इतना, चार परसेंट पे इतना, पाँच, क्योंकि ये टेबल दिया है इसलिए आपको इंटरपोलेट करना पड़ेगा। बात समझने की कोशिश करना। क्या मैं कैलकुलेटर चलाकर भी काम कर सकता था? यस, पर यहाँ मैं कैलकुलेटर चलाऊंगा क्या? नहीं, मुझे क्योंकि ये टेबल दिया है तो मुझे इंटरपोलेट करना पड़ेगा, वो आपको आता है इंटरपोलेशन। जीरो पॉइंट जीरो थ्री पर वैल्यू है one point three zero four five, one point zero three zero four five, और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर पे है one point zero four zero eight one. It means हम जब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का चेंज करते तो यहाँ हो जाता है zero point zero one zero three six का चेंज हो जाता, पर मुझे चाहिए वैल्यू zero point zero three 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 पे वैल्यू। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? Point double zero three three. बस इसके हिसाब से फिर क्या आप आराम से काम कर सकते हो। मैं यहाँ इंटरपोलेट नहीं करवा सकता, इंटरपोलेशन कैसे करना होता है ये मैं नहीं करवा सकता। तो फाइनली आंसर आ गया ये। इट मीन्स आठ हज़ार पाँच सौ को इससे मल्टीप्लाई किया जाए तो एट सेवन एट एट आ गया। This is theoretical future value. कब के लिए? मई के लिए। ऐसे किसके लिए निकालेंगे? जून के लिए। जून के लिए ई पावर जीरो पॉइंट जीरो फाइव और उसकी वैल्यू दिया है, इंटरपोलेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आंसर eight nine three five point eight zero.
क्यों मांगा था मुझे नहीं मालूम, पर उसने कहा ठीक है निकालो, तो हमने निकाल दिया। Point number three, last, number of contracts that he would have to sell, sell का मतलब शॉर्ट करना है, if he desire to hedge until June each of the following cases. अगर आपको टोटल पोर्टफोलियो को हैज करना है या फिफ्टी परसेंट को हैज करना है या वन ट्वेंटी परसेंट को हैज करना है, तो सर ये तो फॉर्मूला लगाकर हो जाएगा। यस, और फॉर्मूला है हमारे पास। हम कैसे फॉर्मूला लगा, हम लिखते थे value of portfolio nine nine four four five zero into zero minus beta of portfolio कितना है one point one zero two divided by F कौन सा वाला लेना है, कब के लिए हैज करना है, जून के लिए। तो जून का एफ कौन सा लेना, ये थ्योरेटिकल वाला लेना कि एक्चुअल? एक्चुअल। अगर एक्चुअल वाला नहीं दिया होता तो फिर मैं एज्यूम कर लेता कि ये जो थ्योरेटिकल है इसी को हम एक्चुअल मान के काम कर रहे हैं। तो एक्चुअल कितना है, F eight five eight eight five zero, eight eight five zero into twenty five into one, इस तरह से हम निकालते थे। सर हम डायरेक्ट भी तो, इसने तो डायरेक्ट किया, आप भी डायरेक्ट कर सकते हो। It means यहाँ जीरो नहीं लगाना है तो चल जाएगा कि चल जाएगा, यहाँ वन नहीं लगाना तो चल जाएगा कि चल जाएगा। तो this into beta divided by ये, फिर यहाँ फिफ्टी परसेंट हैज करना, तो बस यहाँ वैल्यू पूरी ना लिखकर यहाँ क्या लिखना पड़ेगा, फिफ्टी परसेंट लिखना पड़ेगा, और वन ट्वेंटी परसेंट तो जो वैल्यू है उसको एक सौ बीस परसेंट बढ़ा के लिखना पड़ेगा। दिस इज बस नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकालना। तो इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी वैसे? इस क्वेश्चन में बस मुझे तो कुछ लगा ही नहीं, आसान क्वेश्चन था यार। चलो जी, ओहो, इस क्वेश्चन में बच्चों को समस्याएँ है, सारे स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन है, बच्चों को समस्याएँ इसीलिए है क्योंकि ये क्वेश्चन आईसीएआई ने गलत एजम्पशन लेके सॉल्व कर रखा है, और विशेष बात यह है कि आपको भी वही एजम्पशन लेना होगा। अच्छा क्या है सर, जरा देखते हैं। बोले इन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है इक्विटी शेयर्स में नब्बे करोड़, और इनके पास कैश वैश रखा है दस करोड़, तो टोटल मिलाकर कितना हो गया hundred crore. Beta of the portfolio गलत लिखा है, यहां लिखना था beta of the share portfolio, तो बात समझ में आती कि नब्बे करोड़ पे का बीटा है। यहां लिखा बीटा ऑफ द पोर्टफोलियो मतलब पूरे सौ करोड़ का बीटा है, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो यही होता है। द इंडेक्स फ्यूचर जो है एफ दिया है चार हजार तीन सौ। फंड मैनेजर को ये लगता है कि इंडेक्स जो है वो दस परसेंट से या तो बढ़ सकता है या तो गिर सकता है, गिर सकता है बोल रहा है, दस परसेंट से डाउन हो सकता है मार्केट जिसमें आपने पैसा लगाया है। अगर मार्केट डाउन होगा तो ये भी तो डाउन होगा। How many index future he should short for perfect hedge.
परफेक्ट हैश के लिए, मतलब कंप्लीट हैश। वन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट 50 यूनिट्स, मतलब मल्टीप्लायर दिया है 50, ठीक है। और substantiate your answer assuming that fund manager apprehensive will material. मैं जी एक बात बताऊं, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने का फॉर्मूला मैंने दिया था value of portfolio into target beta minus beta of portfolio divided by F into M into beta of future. यही फॉर्मूला जिसके, जिसके हिसाब से हम काम करते हैं। सवाल सिर्फ एक जगह आके खड़ा हो गया कि वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो में 90 करोड़ लेंगे कि 100 करोड़ लेंगे, और सवाल आंसर, आंसर जो है वो बड़ा सिंपल है, सर 100 करोड़ ही लेंगे, 100 करोड़ ही लेंगे, क्योंकि आने वाले क्वेश्चन जब मैं करवाने जाऊंगा उसमें भी मैंने ये लिया। इंस्टीट्यूट ने यहाँ गलती किया, उन्होंने कहा कैश हमारे पोर्टफोलियो का हिस्सा नहीं है, तो हमारा जो वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो है वो 90 करोड़ है, जो कि गलत एजम्पशन पे क्वेश्चन किया गया। Cash is not of part of portfolio, तो इन्होंने 90 करोड़ इंटू 1.1, क्योंकि बीटा 1.1 है, इस हिसाब से 4605 कॉन्ट्रैक्ट निकाला। It means कि इंडेक्स में जो पैसा लगा है वो 90 करोड़, 99 करोड़, 90 इंटू 1.1 कितना होता, 99 सीआर लगाया है किसमें, मार्केट में। अब मार्केट यार 10% से गिरा तो 99 इंटू 10% 9.9 सीआर का लॉस है, नहीं प्रॉफिट है, प्रॉफिट। और यहाँ नाइन मार्क, शेयर मार्केट में 9.9, क्योंकि 90 इंटू 11% 9.9 करोड़ का प्रॉफिट है। और ये इक्विटी, इसमें कोई समस्या नहीं है, तो आप वैसे भी कर लेते क्वेश्चन। भाई एक जगह गेन हो रहा है, किसमें गेन हो रहा है, इंडेक्स फ्यूचर में मार्केट के गिरने से 9.9 करोड़ का गेन हो रहा है और एक जगह लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है पोर्टफोलियो में। सवाल इस पे नहीं है, सवाल है कि आपने कैश को क्यों छोड़ दिया भाई, ये गलती है क्वेश्चन की। बस इतना ही क्वेश्चन था, ज़्यादा कोई। ये क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन किसी भी हालत में करके चले जाना। और सर हमारे पास तो वो नहीं है, मतलब डिटेल में समझना है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा भाई, लेकिन करके जाओगे, ठीक है। क्या है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। A trader is having in its portfolio share worth rupees 85 lakhs. Shares कितने का है, 85 लैक्स, और कैश भी है 15 लाख का।
तो टोटल कितने का है? 100 लाख, 85 लाख का शेयर, कैश 15 लाख का, 100 lakh. Beta of share portfolio, किसका बीटा? शेयर, देखो बेटे का बीटा ऑफ पोर्टफोलियो नहीं लिखा है, बीटा ऑफ शेयर पोर्टफोलियो, ये इंपॉर्टेंट है शेयर। और पिछले क्वेश्चन में भी ये लिखा होना चाहिए था, पर वही है गलती है। तो बीटा ऑफ शेयर पोर्टफोलियो है 1.6, आफ्टर 3 मंथ प्राइस ऑफ शेयर जो है तीन, थ्री पॉइंट टू परसेंट से गिर जाएगा बोल रहा है। और पोर्टफोलियो बीटा निकालना, अब निकाल सकते हैं पोर्टफोलियो बीटा, वेटेड एवरेज। और पोर्टफोलियो बीटा कैसे निकलेगा? 85 इंटू वन पॉइंट सिक्स, और कैश का बीटा तो जीरो होता है, जीरो इंटू कितना कैश 15, 85 इंटू वन पॉइंट सिक्स कर लो तो thirteen, one point three six beta of portfolio divided by hundred कर देना, 1.36, this is beta of portfolio. मांगा था तो ये हो गया। सेकेंड लाइन इंपॉर्टेंट है, अब बस ये पॉइंट आपको ध्यान से करना। पोर्टफोलियो बीटा निकालना है साहब, लेकिन अभी का नहीं, 3 महीने बाद का। अगर जो ट्रेडर है वो भाई साहब उन्होंने लॉन्ग पोजीशन और ले रखा है 100 लाख का निफ्टी पर। अब समझने की बात है, इनके पास 85 लाख के तो शेयर्स थे और साथ में 15 लाख कैश था, शेयर्स कैश, और साथ में इन्होंने अलग से एक बैटिंग कर रखी थी। कौन सा पोजीशन लिया था? लॉन्ग पोजीशन ले रखा था, किसमें? मार्केट में या निफ्टी पे। कितने रुपए? 100 लाख अलग लगा रखा। ये तो पोर्टफोलियो है, अलग से 100 लाख रुपए और लगा रखा है इन्होंने, ठीक है। हुआ क्या ये बताओ, हुआ ये कि जो शेयर्स है वो ड्रॉप्ड हो गए 3.2% से। अब सुनना, पोर्टफोलियो बीटा कितना है? पोर्टफोलियो बीटा पे मैं ये beta of share, share portfolio, ये समझना सर, ये 1.6 का मतलब समझा दो बस। मार्केट गिरेगा 10 से 1% की बात करते हैं ना, मार्केट गिरेगा 1% से तो शेयर है ना, शेयर वो गिरेगा 1.6% से। काश आपको समझ में आ जाए मैं जो बोलने जा रहा हूँ। मार्केट गिरेगा 1% से तो शेयर गिरेगा 1.6% से। अच्छा दूसरा, मार्केट गिरेगा 2% से तो शेयर गिरेगा 1.6 का डबल, 1.6 का डबल 3.2% से। इट मीन्स मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं ये कहना चाहता हूं कि यार जो मैंने मार्केट में पैसा लगाया है ना 100 लाख, कि ये डाउन हो रहा कि अप। पहले क्या होता था, मार्केट गिरता था उसके हिसाब से देखते थे कि शेयर में कितना फ्लक्चुएशन हो रहा है। इस बार भाई साहब इन्होंने शेयर की बात पहले बता दिया, बोले शेयर ड्रॉप हो रहा है। हम क्या करते थे, पहले बताता था मार्केट ड्रॉप हो रहा है तो हम निकालते थे शेयर कितने से ड्रॉप हो रहा है। इस बार वो क्या कर रहा है, वो बोल रहा है कि नहीं शेयर ड्रॉप हो रहा है, तो अब आपको निकालना पड़ेगा कि मार्केट कितने से ड्रॉप हो रहा है। सर बीटा का फॉर्मूला क्या है? बीटा का फॉर्मूला है सर, बीटा बीटा एक है change in share price divided by change in market price, change in Nifty. क्या बीटा हमको मालूम है? हाँ सर बीटा मालूम है 1.6, हमें बीटा मालूम है 1.6, चेंज इन मार्केट हमें निकाल सकते हैं, और शेयर का प्राइस कितने परसेंट से डाउन हो रहा है, 3.2, तो 3.2 डिवाइडेड बाय 1.6 तो कितना, 2%। तो मार्केट भी डाउन होगा, कितने परसेंट से डाउन होगा, 2% से। बस यही एक मात्र चीज थी जो समझने वाली, बाकी और कुछ नहीं। तो सर 100 लाख का 2% कितना होता है, 2 लाख। 2 लाख का लॉस हो गया सर। यस, आपने जो बैटिंग किया है ना, लॉन्ग पोजीशन लिया, आपने गलत लिया, शॉर्ट पोजीशन लेना चाहिए था। लॉन्ग पोजीशन में आपको 2 लाख रुपए का नुकसान हो गया, और वो लॉस कैसे भरोगे पता है, अपने कैश में से 2 लाख चला जाएगा। It means यहां से गया 2 लाख तो कितना बचा, 13 लाख। और ये तो गिर ही गया, 85 लाख का कितने परसेंट से, 3.2% से गिरा कर देखते, 85 माइनस 3.2%, तो इसका वैल्यू कितना बचा, 82.28 लाख प्लस 13, तो पोर्टफोलियो का वैल्यू कितना बचा, 95.28। परसेंटेज में बोलो आपको लॉस हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। आपका पोर्टफोलियो गिरा। पहले पोर्टफोलियो कितने का था आपका, 100 लाख का, अब कितने का बचा, 95 का। तो देखो कितने परसेंटेज से डाउन हो गए। 100 माइनस 95.28 divided by 100 into 100, sir 4.72% का लॉस हो रहा है। और मार्केट जो है वो कितने परसेंट से डाउन हुआ है, 2% से, तो बीटा निकल सकता है। हाँ सर, 4.72% डिवाइडेड बाय 2%, तो बीटा आ गया सर 2.36। ये घुमाकर है, घुमाकर क्वेश्चन, लेकिन है बहुत अच्छा, इसलिए तो मैंने बोला प्लीज़ इसको करके जाना। और सर हमें इतनी स्पीड से समझ में नहीं आया तो चिंता की कोई बात नहीं है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, चेक कीजिए डिटेल में। कुछ लोग होते हैं ना धीरे धीरे से समझना चाहते हैं, तो मुझसे ज़्यादा धीरे कोई पढ़ा नहीं सकता, ठीक है। आराम से आप जाओगे ना तो आपको विश्वास नहीं होगा सर इतने धीरे पढ़ाया आपने। हाँ जी, बहुत स्लो करवाया हमको, बस वही किया है इन्होंने, बाकी आप देख लेना। ये फॉर्मूले वॉर्मूले वही है। फाइनली आंसर पोर्टफोलियो बीटा आ रहा है 2.36। ये भी मेरा फेवरेट क्वेश्चन, मेरे ख्याल से लास्ट ही क्वेश्चन होगा, उसके बाद कमोडिटी फ्यूचर होगा। हाँ कमोडिटी फ्यूचर बस खत्म होने वाला है जी डेरिवेटिव। क्वेश्चन नंबर 21 देखें, क्वेश्चन ना या रिवीजन तो ऐसा हो, पढ़ाई ऐसी हो कि क्वेश्चन देखते ही आपको कहे कि सर आप चुप हो जाओ, हम बनाते हैं, तब मजा। बीएसई दे रखा फाइव थाउजेंड, ठीक है। Value of portfolio in rupees है दस लाख दस हज़ार, आर दिया नौ परसेंट, डिविडेंड यील्ड दिया है छः परसेंट, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो दिया one point five. We assume that future contract on the BSE index with four month maturity is used to hedge the value of portfolio over next three months. ये इंपॉर्टेंट है, ये लाइन की वजह से ये क्वेश्चन करवा रहा हूं, बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं है। क्वेश्चन ऐसा है, आज क्या चल रहा है five thousand, this is spot price. अब फ्यूचर सुनना ध्यान से, एक्चुअली मुझे फोर मंथ के लिए हैच करना है, बैटिंग करना है फोर मंथ के लिए। It means मेरा जो टारगेट है, नहीं फोर मंथ के लिए नहीं, मेरा जो टारगेट है वो है थ्री मंथ। मुझे सौदा काटना है, मैं बैटिंग करना चाहता हूँ, अपसाइड या डाउन साइड जो भी बैटिंग है मैं करना चाहता हूँ थ्री मंथ के लिए, ठीक। अब जब मैं स्टॉक एक्सचेंज के पास पहुँचता हूँ कि स्टॉक एक्सचेंज मुझे ना बैटिंग करना है, तो किस में करना, बोले मैंने कहा मुझे सेंसेक्स में करना है बैटिंग, कि वो शॉर्ट होगा गिरेगा करके, मैंने कहा हो जाए बैटिंग, ठीक है। फ्यूचर में बैटिंग करना है, गिरेगा, तो बोले ठीक है डाउन साइड बैटिंग करनी है, मैंने कहा हाँ। तो बोले ठीक है ना, बोले आप कर सकते हो, कितने मंथ के लिए, मैंने कहा मैं थ्री मंथ वाला करना चाहता हूँ। बोले या फोर मंथ वाला, मैंने कहा मैं थ्री मंथ में, मैं थ्री मंथ में अपना टाइम खत्म कर दूंगा, सौदा काट दूंगा, मैच्योरिटी थ्री मंथ है। तो बोले ठीक है आपके पास वन मंथ वाला है, सॉरी थ्री मंथ वाला है, फोर मंथ वाला, आप फोर मंथ वाला भी यूज कर सकते हो। मैंने कहा भाई it means मैं बैटिंग करूं फोर मंथ के लिए, हाँ कि चार महीने बाद शेयर का प्राइस ये हो जाएगा। तो भाई बात यह है कि सर मुझे तो तीन महीने के ही लिए चाहिए ना, मुझे बैटिंग मुझे तीन महीने में ख़त्म कर दूंगा मैं सौदा, पैसा वैसा देकर सेटलमेंट करना, मुझे करना तीन महीने में सेटलमेंट। वो, वो बोल रहे हैं होगा तीन महीने में ही सेटलमेंट, लेकिन आप बैटिंग फोर मंथ वाला यूज कर सकते हो। आप आज अभी तीन माह बाकी है, आज आप फोर मंथ वाले में बैटिंग करो, जब एक महीना होगा, दो महीना होगा, तीसरे महीने आएगा तो आप सेटलमेंट कर लेना। अच्छा मैंने कहा कर सकते, बोले कर सकते। मैंने कहा किस रेट पे, बोले वो मैं बताऊंगा ना सोच कर। मैंने कहा ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ये क्या लिखा है, बोल रहा है we assume that future contract on BSE index with four month maturity used, four month maturity वाला फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट यूज कर रहे हैं, पर सेटलमेंट हैज कब करेगा, सेटलमेंट किसके लिए कर रहा है, बोले सेटलमेंट होगा थ्री मंथ। अच्छी बात है। वन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में पचास टाइम्स द इंडेक्स, तो भाई क्या मांग रहा, बोले प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। सबसे पहले तो प्राइस निकालो, तो बोलो दस लाख दस हजार है, अच्छा, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस पूछ रहा है, तो सबसे पहले वन फ्यूचर का वो निकाल लेते हैं, थ्योरेटिकल प्राइस। यहाँ तो कुछ और नहीं है, थ्योरेटिकल प्राइस ही पूछ रहा है। एक बार थ्योरेटिकल प्राइस निकला उसके बाद काम हो जाएगा। चलो theoretical price F is equal to S, क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज कर रहे नहीं, इनटू सीधा सीधा इनटू क्या कर, spot price one plus R minus D करो ना यार, डी तो है नहीं, वन प्लस आर डी है तो R minus D into T यहीं कर लेते और ये ब्रैकेट खत्म हो जाएगा। ठीक, स्पॉट प्राइस कितना है फाइव थाउजेंड, नौ में से छः माइनस कर दो, चार माह का यूज करना है, nine minus six into four by twelve divided by hundred plus one, one point zero one, one point zero one, तो आंसर कितना आएगा फाइव जीरो फाइव जीरो। ये किसका प्राइस है? ये फ्यूचर का प्राइस है, फोर मंथ फ्यूचर फाइव जीरो फाइव जीरो। ठीक, और एक कॉन्ट्रैक्ट बोले पचास है और फाइव जीरो, तो एक कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू है two lakh fifty two five hundred. Sir पचास क्वांटिटी है, ये कहाँ लिखा है? ये लिखा फिफ्टी टाइम्स। ठीक है, तो एक कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू आ गई fifty into five zero five zero, तो ये आ गई two lakh fifty two thousand five hundred. और टोटल आपके पास पोर्टफोलियो कितना सर? दस लाख दस हज़ार। तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालना तो निकल सकता है क्या? यस, दस लाख दस हज़ार इंटू बीटा हैच करना ना आपको, हैच पता है ना, value of portfolio into target beta minus beta of portfolio divided by this this this. तो वैसा करोगे चाहे तो सीधा कर लो। तो कितने कॉन्ट्रैक्ट? छः कॉन्ट्रैक्ट्स। यहाँ तो कोई दिक्कत, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे पिक्चर है, बेहतरीन पिक्चर, अब सुनना ध्यान। The gain or short short gain on short position of index turn out to be चार हज़ार पाँच सौ इन थ्री मंथ। ये समझने की बात है। यही आपने बैटिंग कर लिया कितने में, फाइव जीरो फाइव जीरो से नीचे जाएगा, शॉर्ट पोजीशन ले रखा, फाइव जीरो फाइव जीरो से नीचे जाएगा। और कौन सा है ये? फोर मंथ वाला है, फोर मंथ, फोर मंथ्स, ठीक है। और आप चले चार महीने का इंतजार कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हो, तीन महीने आ गए, थर्ड मंथ, अभी एक महीना बाकी है और आप कह रहे हो फाइव जीरो फाइव जीरो से नीचे जाएगा। कौन सा वाला कॉन्ट्रैक्ट है ये? फोर मंथ वाला कॉन्ट्रैक्ट है। और जैसे ही तीन माह हुआ तो आप कहते हैं अब तो मुझको सौदा काटना है क्योंकि मैंने बात ही किया था तीन महीने वाली। और हमने कहा क्या प्राइस है? बोले तीन महीने वाला जो है वो चार हज़ार पाँच सौ है यहाँ का प्राइस। मैंने कहा मुझे सौदा काटना है, चलो काट देते। मैंने कहा ये पाँच हज़ार फाइव जीरो फाइव जीरो से कम होना चाहिए, कम हो गया। मैंने कहा नहीं ऐसे नहीं होगा, दोनों रेट एक ही डेट के होने चाहिए। मतलब बोले मतलब आपने जो लॉन्ग पोजीशन लिया है फाइव जीरो फाइव, शॉर्ट पोजीशन लिया फाइव जीरो फाइव जीरो, इसको काटना है, ये रेट कब का है? फोर मंथ का, तो दूसरा रेट भी फोर मंथ का होना चाहिए। भले ही आप यहाँ काटिए समस्या नहीं है, पर रेट यहाँ का होना चाहिए। मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है? बोले होता है, रेट यहाँ के लिए आपको देखना पड़ेगा वन मंथ फ्यूचर प्राइस। अभी वन मंथ बाकी है ना, फॉरेक्स याद है कैंसिलेशन करते थे हम लोग, कैंसिलेशन ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट वैसे ही होता था। मैंने कहा यहाँ, हाँ बोले यहाँ के लिए, जब यहाँ थे शुरू में तो देखते थे फोर मंथ, जब तीन माह हो चुका यहाँ तो अभी कितना बचा, एक माह, तो वन मंथ वाला रेट बताओ। मैंने कहा वो तो निकालना पड़ेगा, बोले निकाल लीजिए। तो अब मैं यहाँ का, यहाँ का रेट निकाल रहा हूँ, यहाँ का फ्यूचर प्राइस निकालने की कोशिश करूँगा थियोरेटिकल, और वो निकल जाएगा। ये निकला चार हज़ार पाँच सौ, ये वन मंथ का, तो four five one one point two five. It means आप कह रहे थे पाँच हज़ार पचास से नीचे जाएगा और हो गया four five one one point two five, तो क्या आपको गेन हो गया? यस, जितने का गेन हुआ इंटू एक कॉन्ट्रैक्ट में पचास निफ्टी होता है और टोटल नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट सिक्स होते हैं, तो टोटल मिलाकर इतने रुपए का आपको गेन हो गया। इसमें लिखा है कि अल्टरनेटिव आप कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग को यूज कर सकते हो, हम नहीं करेंगे, हम नहीं करेंगे, ठीक है, ठीक है सर। सर इसको भी थोड़ा सा डिटेल में समझने का था क्योंकि क्वेश्चन अच्छा है, कोई बात नहीं, इसका भी कोई, इस क्वेश्चन का भी लिंक मैं आपको दे दूंगा। It mean जो जो भी मुश्किल क्वेश्चन है आपको लग रहा है कि यार बहुत जल्दी हो गया, बहुत आराम से समझाए हो, अगर आपके पास टाइम है, आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, चेक कीजिए, आपको मिलेगा, पक्का मिलेगा। हो गया जी? हाँ जी सर हो गया। चलो जी अब बात करते हैं लास्ट टॉपिक, कमोडिटी फ्यूचर। जैसे शेयर्स का था वैसे ही कमोडिटी का है। एक इसमें मार्जिन था जो कि ऑलरेडी कवर्ड है, चाहे आप शेयर बोलो चाहे आप, एक तो हमें कुछ ये सीखना है थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस और एक क्या सीखना है beta management. Sir theoretical future price इसमें भी होगा क्या? यस। और इसमें क्या होते हैं, दो ही क्वेश्चन है दोनों, इसका एक क्वेश्चन इसका एक क्वेश्चन, आने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं पर करना जरूरी है, आ गए तो। और ऐसा नहीं है स्टडी मटेरियल में नहीं है, मैं ये भी नहीं बोल रहा स्टडी मटेरियल में भी है, तो सर करना तो पड़ेगा ही आपको। तैयार हो? हाँ बोलो। हाँ चलो तो सोचते हैं थोड़ा सा, आ, स्टील की बात करते हैं। मुझे एक साल में स्टील की रिक्वायरमेंट है बहुत ज़्यादा, स्टील की रिक्वायरमेंट। अभी स्टील का भाव क्या चल रहा है सर? पाँच लाख रुपए टन, पाँच लाख रुपए टन। ज़रूरत कब है? एक साल बाद। और मुझे डर है कहीं एक साल बाद जो है एक साल बाद मैं बेचूंगा, सीधी सी बात है, डर की बात है। मैं हैज करने की कोशिश कर रहा था पर हैजिंग की बात ही छोड़ दो। मेरा क्वेश्चन है अभी खरीद, मैं एक साल बाद बेचूंगा, जहां भी बेचना है मुझे एक साल बाद बेचना है, ठीक है। तो अब मेरा क्वेश्चन है कि यार इसको स्टॉक में भर के रख ले, अभी खरीद ले पाँच लाख का, या फिर एक साल बाद खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर ले किसी और के साथ, किसी और के साथ कर रहे कर रहे तो बोल रहा है भाई पाँच लाख तीस हज़ार में बेचूंगा। सवाल बस इतना सा, आज खरीदे एक टन स्टील पाँच लाख रुपए में मिलेगा, या फिर किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर ले कि भैया एक साल बाद मुझे जो स्टील है वो पाँच लाख तीस हज़ार रुपए का दे दोगे। सवाल बस इतना। ये कौन सा प्राइस है सर? ये फ्यूचर प्राइस है। और ये कौन सा स्पॉट प्राइस है? अब मैं सोच रहा हूँ मैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूँ वैसे तो, तो उससे मेरा क्या फ़ायदा क्या है? एक तो ये पैसा बचेगा, अभी नहीं लगेगा, हाँ। दूसरा दूसरा स्टोरेज कॉस्ट, अभी खरीदोगे तो रखोगे ना यार, कहाँ रखोगे? गोडाउन, उस पर खर्चा भी तो आएगा। स्टोरेज कॉस्ट, स्टोरेज कॉस्ट कब होने वाला? फ्यूचर में होने वाला, उसका प्रेजेंट वैल्यू कर लो। मेरे पास अभी कितना कॉस्ट पड़ रहा मैं, it means अगर मैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूं तो मेरा क्या फायदा है? Spot price plus saving in present value of storage cost, present value of storage cost, मैं प्रेजेंट वैल्यू में आज की बात कर रहा हूं, ठीक है। फिर मैं उसको फ्यूचर में ले जाऊंगा ना आराम से। मैं क्या करता था पहले, एस वन प्लस आर, मैं कह रहा हूं कि अभी वन प्लस आर बाद में सबकी पहले प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं और फिर बाद में सबको फ्यूचर में फ्यूचर में ले जा लेंगे, ठीक है। ठीक है सर, स्टोरेज कॉस्ट का आपको फायदा है, ठीक है, मानते हैं। एक समस्या है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में जाता हूं तो एक फायदा पर एक प्रॉब्लम भी है, डिविडेंड, डिविडेंड थोड़ी ना होगा। फायदा क्या है? फायदा ये है, अगर लॉस है, लॉस अगर मैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करता हूं कि बाई चांस कोई कस्टमर बीच में आता है और कहता मुझे स्टील चाहिए, अगर आप खरीद के रख लेते तो आपके गोडाउन में होता, आप तुरंत दे देते, लेकिन आपने खरीदा नहीं है, आपको स्टील की ज़रूरत पड़ गई बीच में, तो फिर आपको उस स्टील का अरेंजमेंट करने के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, उतना कन्वीनियंस नहीं हो पाएगा जितना आप अपने गोडाउन में रहते तो ज़्यादा कन्वीनियंस होता। तो इससे एक नुकसान भी है, लॉस भी है, और आपको क्या लगेगा, minus present value of convenience yield, ये आपका लॉस है, कन्वीनियंस इसकी वजह से। और ये कब का है सब की सब, ये आज का है, इसको क्या कर दो, फ्यूचर का कर दो, वन प्लस आर बस। और ये क्या बन गया, फ्यूचर प्राइस। तो फ्यूचर प्राइस में क्या होगा, एक spot price, present value of storage cost minus present value of convenience yield, और इन सब का फ्यूचर में पहुंचा दे, और फिर देखना, फिर कंपैरिजन करेंगे कि हमारे लिए क्या ज़्यादा अच्छा। एक क्वेश्चन है वो देख लेते हैं।
फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन, और आपको मालूम है क्या आएगा, कुछ नहीं आता भाई इससे, या तो ये मिसिंग कर देगा, या तो ये मिसिंग कर देगा, फ्यूचर प्राइस बता देगा, ये भी बता देगा, ये भी बता देगा, एक चीज़ मिसिंग कर देगा, वो मिसिंग वैल्यू निकालना पड़ेगा आपको, और कुछ नहीं। स्पॉट प्राइस है दस हज़ार टन, फ्यूचर प्राइस दे रखा दस हज़ार आठ सौ, इंटरेस्ट दे रखा है twelve percent, present value of storage cost दे रखा पाँच सौ रुपये पर ईयर, प्रेजेंट वैल्यू निकाल कर दे दिया, और आपको निकालना present value of convenience yield. तो सर दस हज़ार प्लस स्टोरेज कॉस्ट कितना पाँच सौ minus present value of convenience yield, और इसको कर दो वन पॉइंट, एक साल का है ना, one two is equal to कितना दस हज़ार आठ सौ, तो सर निकल जाएगा बिल्कुल आराम से, इतना आएगा आंसर eight fifty seven point one four. आने के चांसेस बहुत कम है, तो इस पे भी आप ज़्यादा फोकस नहीं करोगे तो भी चल जाएगा। एक और कॉन्सेप्ट होता है इसमें हेजिंग। आपको सुनना ध्यान से, स्टील चाहिए तीन महीने बाद, या ये समझ लो आपने बहुत सारा स्टील खरीद के रख लिया है, ठीक है सर रख लिया है, आपको किस बात का डर, कहीं प्राइस <coughs> स्टॉक में जमाने भर का रख लिया, किस बात का, कहीं प्राइस कम ना हो जाए, प्राइस कम ना हो जाए तो उसको हेज भी तो करना पड़ेगा। किस बात का डर है, कहीं फ्यूचर, पता है आपको फ्यूचर जो होता है ना स्टॉक एक्सचेंज, उसमें बैटिंग चलती है, और बैटिंग सिर्फ शेयर की नहीं चलती, गोल्ड की भी चलती है। अभी गोल्ड का, गोल्ड की बात करो, गोल्ड आपने खरीद के रखा, डर किस बात का, कहीं गिर ना जाए रेट, गिर ना जाए तो चलो बैटिंग कर लेते स्टॉक एक्सचेंज में कि गोल्ड के गिरने का। आप इस तरह से भी कर सकते हो। इट मीन्स क्या वही सारी चीज़ें हैं, यस। अभी यहाँ आपका लॉन्ग पोजीशन है, लॉन्ग मतलब खरीद के रख लिया है, कितना, दस मैट्रिक टन कॉपर चार सौ चौहत्तर रुपये पर केजी के हिसाब से, ठीक है। दस मैट्रिक टन में कितना केजी होता है ये आपको देखना पड़ेगा, है ना। And intend to remain for ensuing quarter. इस बार उसने बीटा नहीं दिया है, बोले इसका कोई बीटा नहीं होता है, इन्होंने स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा स्पॉट और फ्यूचर, और कोरिलेशन कितना है पॉइंट सेवन फाइव। क्या बीटा निकाल सकते हो? क्या होता था बीटा का formula sir? Standard deviation of security, standard deviation of market into correlation security and market. Portfolio याद है सर? मार्केट यहाँ सिक्योरिटी की जगह, सिक्योरिटी की जगह कुछ और रख दोगे, स्पॉट प्राइस रख देना, क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बीटा निकालना पड़ेगा, और बीटा को ये क्या बोलते हैं, हेज रेशियो। तो मार्केट की जगह उन्होंने फ्यूचर प्राइस रखा, बोले देखो छः परसेंट का चेंज है फ्यूचर में, चार परसेंट का चेंज है, तो ये बीटा निकाला पॉइंट फाइव, ठीक है। और फिर उसके बाद इन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा यार हमारा कितना पैसा लगा, बोले दस मैट्रिक टन इंटू पॉइंट फाइव, यहाँ यहाँ कर लेते हैं दस हज़ार इंटू फोर सेवन फोर, दस हज़ार इंटू फोर सेवन फोर, तो forty seven lakh forty thousand का आपका कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग, बीटा है पॉइंट फाइव, तो twenty three lakh seventy thousand का आपको कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा, शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा। शॉर्ट पोजीशन किसमें, कॉपर फ्यूचर में, कॉपर की बात हो रही है, किसके लिए, परफेक्ट है इसके लिए, ठीक है जी, ठीक है सर। और कुछ बचा क्या? मेरे ख्याल से बात ख़त्म हो चुकी है। तेईस लाख सत्तर हज़ार, यस। अभी अभी सुनो क्या करना है भाई, मैं करवा तो दिया रिवीजन, मुझे नहीं मालूम अगर जिसने पहले कर रखा होगा तो उसको तो आसानी से समझ में आ गया होगा, जिन्होंने नहीं कर रखा उनको दिक्कत है। अब उनके लिए क्या किया है मैंने, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे लेक्चर्स डाल रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में ज़रूर जाओगी क्योंकि नोट्स भी मिलेगा और लेक्चर भी। कोशिश करना कि इसको ख़त्म करें जल्दी से। अगला जो चैप्टर आएगा इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का, उसमें एक क्वेश्चन पेपर रहेगा डेरिवेटिव पे। आपकी पूरी तैयारी रहेगी ना तो उस डेरिवेटिव का पेपर देने में आपको मज़ा आएगा। मेरी क्या कोशिश रहेगी, मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं आपको आपकी स्टडी मटेरियल बुक का एज इट इज़ क्वेश्चन ना दूँ, या तो फिगर चेंज कर दूँ या तो कुछ कॉन्सेप्ट चेंज कर दूँ, ठीक है। देखते हैं, मज़ा आएगा। तो इसको कोशिश करना ख़त्म करने की, कुछ समझ में ना आए तो डिस्क्रिप्शन में देखना, और कुछ समझ में ना आए तो फिर आप मुझे मैसेज करना, जैसे भी, पर ख़त्म करना है इसको। तो अब हम कब मिलेंगे, शायद हम 22 को मिलेंगे, है ना, देख लेंगे जब भी मिलेंगे उस दिन आपका पेपर रहेगा डेरिवेटिव का, तो आप तैयार रहें, इसको कंप्लीट करें। Thank you so much, bye bye.